पहचान निराली है सिर मुकुट सोहे सोडा हत बंसरी प्यारी है जदो बंसरी बजती है सुरताल बड़ा सोडा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोडा है एथे दर्शन होने है दीदार बड़ा सोडा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोडा है आनंद के प्रदाता एस नेग शक्ति दाता अव्यक्त बाप दादा साधर पधारिये मन्जुल मधुर निमंत्रन अंतर करण से कणकन प्रभु आप को बुलाता साधर पधारिये साधर पधारिये बिच्डे हैं कल्प भरके प्यासे मिलन के कब से बच्चे बुला रहे हैं मिल जाओ आज हम से दृष्टी से स्रिष्टी रच दो मुर्मी से रंग भर दो वर्दानों के हे दातों साधर पधारिये साधर पधारिये कोमल सिभावनाएं निर्मल रहत कहना संगम युग में बाबा संग आपके ही रहना धरती भी नग में गाती अंबर भी गुन गुनाता संसार सार गाता साधर पधारिये साधर पधारिये तेरे प्यार को संजोए नैनों को हैं भी गोए यादों के मोतियों को सांसों में हैं पिरोए वो सद गुनों के साधर भरने हरे पिजागर परहियत भी बुलाता साधर पधारिये साधर पधारिये आनंद के प्रडाता के स्तेख शक्त की गाता हव्यक्त बाप गाता साधर पधारिये साधर पधारिये साधर पधारिये बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं रभू मिलन के खेल निराले देखते हैं नसीबों वाले प्रभू मिलन के खेल निराले देखते हैं नसीबों वाले एक बुन्द के प्यासों पर वो सागर लुटाते हैं सागर लुटाते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों में संकल्ब जो आएं वर्दाता ही भागे आएं बच्चों में संकल्ब जो आएं वर्दाता ही भागे आएं हर आसाएं पूरी करके वादा निभाते हैं वादा निभाते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं प्यार की डोर का खेल निराला बंध कर आता है दिलवाला प्यार की डोर का खेल निराला बंध कर आता है दिलवाला बिन मांगे वो सुरनिम युग का भाग दिलाते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के गुलावे पर भगवान आते हैं मांगवान आते हैं मांगवान आते हैं मांगवान आते हैं आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भर की जाते सब यहां से जोली तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की बच्चों के उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां अजयत कहां कोई ना अंतर खाया है तुम से पाई ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने शिव निराकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज बाबा पालना साकार की साधना और शिक्षा वही है मधुबन की हर रीथ वही सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारे प्रेत वही तुमसे ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशियां सारे संसार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की सीवा में सैदां साथ का अनुभग सबको कराते रहते हो अफ्यक्त रूप से भी बाबा परतान देते रहते हो बस उंधरा पे गूंज रही गूंज रही गूंज रही मही मा तेरे उपकार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की भर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की हम बाच्चों से मिलन माना आए प्यारे बाबा हमारे बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेम की अनपम खुशी चा रही है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है मेरी लगन तुझी से लगी मन में बसे बाबा एक तुमे बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेम की अनपम खुशी चा रही है जोती बिंदू का जो ध्यान धरूं मुरली सुनू तेरा सुमिरन करूं तेरे बताए ही पथ पे चलूं शांती स्वरूप तुमे ही हूं करन करा मैंने हार है तूं मेरा वजुद विसंसार तूं जान की वर्सा मरस रही है रूह रूहाने मिलन आ गई है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेम की अनपम खुशी चा रही है पर्म पिता तू ही आधार है नया तू ही तू ही पतवार है तू ही मेरा खेवनहार है तू ही समय तू निरंकार है यादों में तेरे ही खुया रहूं बैठों जो तुछ संग बाते करूं संगम युग में वो पीता रही है हर्षत जीवन है गीत का रही है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेंग की अनुपंख शीचा रही है मेरे लगं तुछ से लगी मन में वसे वाव एक तू मही है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेंग की अनुपंख शीचा रही है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेंग की अनुपंख शीचा रही है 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 आप द्रिष्टी यूही दे तेरा हो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही दे तेरा हो बाबा हो गए अपनी हाल ये नैना बबाब की रुहानी नजरों से पालिया है मुझे था जो पाना ये आवाज निकले अंतर से आप शक्तियों ही भरते रहो बाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाओं आप द्रिष्टी यूही दे दे रहो बाबा शुक्रिया आपका लाख बाबा आपने हमको दिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब मुझ गई है अपनी नजरों में हमको बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो बाबा आप आके यूही मिलते रहो बाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाओं आप दिष्टी यूही दे दे रहो बाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे रीत की डोरे ऐसी है बांधी आप से दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं स्मीह के मूती से भर जाओं मैं स्मीह के मूती से भर जाओं आप दिष्टी यूही दे रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल की ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं तुमको निहारनी को दिल ये चाहता है प्रभो तुमको निहारनी को दिल ये चाहता है मन में उतरनी को दिल ये चाहता है तुम सामने हमारे तुम साथ में हमारे तुम सामने हमारे तुम सामने हमारे तुभी तुकारनी को दिल ये चाहता है तुमको निहारनी को दिल ये चाहता है मन में उतरनी को दिल ये चाहता है ये जोती बिंदो प्यारा प्या रूप है तुम्हारा किर्णों ने रूपा रूप है सवारा रूप है सवारा पिसमत सवारनी को दिल ये चाहता है मन में उतरनी को दिल ये चाहता है तुम सामने हमारी तुम साथ में हमारे तो भी पुकारनी को दिल ये चाहता है तुमको निहारनी को दिल ये चाहता है पलको ना बन्दो ना ये पल नुए वोना जाने देंगे, पल को ना बन्दो ना, ये पल न जाने देंगे, मिले कल्प बाद हरां को, अब हम जो दान होंगे, संग युग गुजारने को, दिल ने चाहता है, तुम को निहारने को, दिल ने चाहता है, पर्मानों की ये बस्ती, ये बूंद को तरस्ती, घरदानों की ये बार्श, हर घड़ी बरस्ती, सर्वस्व पारने को, दिल ने चाहता है, तुम को निहारने को, दिल ने चाहता है, तुम सामने हमारे, तुम साथ में हमारे, तो भी पुकारने को, दिल ने चाहता है, तुम सामने हमारे, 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 तुम सामने हमा बाबाबाबाबा बाबाबाबाबाबने कमाल कर दिया हमारा सारा जीवन आपने खुशहाल कर दिया हाँ खुशहाल कर दिया हमारे बाबा आपने कमाल कर दिया हम तो थे उल्जन में मार्ग बताया आपने हम तो थे उल्जन में मार्ग बताया आपने हम तो थे गफलत में आके जगाया आपने हम तो थे गफलत में आके जगाया आपने आप की मेठी द्रिश्च ने हमको निहाल कर दिया हां ने हाल कर दिया ओ बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा ओ प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हम तो थे अंधेरे में दिया प्रकाश आपने हम तो थे अधेरे में दिया प्रकाश आपने पिंजरे के पंची को दिया आकाश आपने आपकी शुब्याश ने हमको माला माल कर दिया हमाला माल कर दिया हो बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा उमीठे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा काया कल्प किया अनोखे राज योग ने हमें बिलकुल ही बदल दिया योग के नित्य प्रयोग ने आपकी शुब्शिक्षा ने हमको बेमिसाल कर दिया बेमिसाल कर दिया हो बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा ओ प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा सारा जीवन आपने खुशहाल कर दिया हाँ खुशहाल कर दिया प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा आपने कमाल कर दिया योगी बनो ज्यानी बनो योगी जिवन है प्यारा काम क्रोध मदलो भूमुह वश आज है सब मोहता योग लगाकर पाप मिटा ले स्वर्ग सजा ले तु आज काम क्रोध मदलो भूमुह वश आज है सब मोहताज योग लगाकर पाप मिटा ले स्वर्ग सजा ले तु आज जर्म जर्म के प्यास गुठा ले पावन भन कर पाप जो भी बनो जानी बनो जो भी जिवन है तारा संगम युग में परम पिताशिं कहते है यह राज संगम युग में परम पिताशिं कहते है यह राज तु है एक अविनाशिया तुमा सुन लो मेरी आवाज सुख शांती और पावन ताथे जोले भर लो आज योगी बनो जानी बनो योगी जिवन है त्यारा परमधां से आए है शिव ब्रह्मातन वाधार मुक्ति और दीवन मुक्ति का जनम सिथ अधिकार परमधां से आए है शिव ब्रह्मातन वाधार मुक्ति और दीवन मुक्ति का जनम सिथ अधिकार चलना है घर वापस अब तो यही ग्यान का साथ योगी बनो जानी बनो योगी जिवन है त्यारा योगी जिवन है त्यारा योगी जिवन है त्यारा योगी जिवन है योगी अधिकार बाह पसारे बाबा खड़े बतन से वो पुखारे होकर के सब्बंद आजाओ मेरे राज दुलारे बाबा से मिले ननाने आजाओ मिलो संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे राज बाबा से मिले ननाने आजाओ मेरे राज संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे राज आजाओ मेरे राज आजाओ अब वतन में मीलन होता आखा राज आजाओ मेरे राज निभाने को आजाओ मेरे नार आजाओ मेरे नार बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरे नार संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे नार आजाओ मेरे नाथ पिता जमी पे आए कभी कभी बच्चों को बुलाएं इस रूहानी मीलन से रूहें द्रिप्टी पाएं सुख से भरने जोली आजाओ मेरे नाथ मापासे मिलन मनाने आजाओ मेरे नाथ संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे नाथ आजाओ मेरे नाथ बच्चों वतन में आना घर पाबापा सजाना एधिव्यसी मनियो तुम आकर जग मगाना बच्चों वतन में आना घर पाबापा सजाना एधिव्यसी मनियो तुम आकर जग मगाना रूहानी मैं फिल को सजाने आजाओ मेरे लाल बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरे लाल संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरे लाल बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरे लाल बाबा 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 कितने निरहंकारी बचों को नमस्ते करते हैं सारा जग जिन को याद करें वे याद प्यार हुए देते हैं बचों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी बाबा मेरे सबसे महान संसार आप के हाथों में पर आपने खुद को सौप दियाए हम बच्चों के हाथों में मुझसे आगे हो तुम बच्चों केह करके उमंगे भरते हैं बच्चों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी बेहद सेवा अब भी करतें बाबा है आपकी बलिहारी कहते हैं आप मैं बच्चों का आग्याकारी सेवा धारी सब काम आप खुद करते हैं और मान हमारा रखते हैं बच्चों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी है आप दया संधू बाबा दिल में जो हमें समा लेते शिक्षा देते शक्ती देते गुणक्यान खजाने बर देते निशकाम आपकी सेवाएं निशकाम आपकी सेवाएं उपहार सर्ग हमें देते हैं बच्चों को नमस्ते करते हैं बबा कितने निरहंकारी आप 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 तनवा से तुम्हें बच्चे बुलाते हैं कहते सारे बाबा प्यारे याद आते हैं बाबा याद आते हैं मिल रही है पालन अव्यक्त की दे रहे हो प्यार तुम तो आज भी फिर भी सारे दिन क्यों याद आते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं वो फरिष्टो जैसा चलना मुस्कुराना बैठना वो फिलना मुरली सुनाना वो फरिष्टो जैसा चलना मुस्कुराना बैठना वो फिलना मुरली सुनाना जो भी हो बाते नहीं हम भूल पाते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं वेचर इत्रा वाल दिन है जो सभी नाट कर आएंगे क्या ना वो कभी साथ तेरे पीते दिन मन को लगाते हैं बाबा याद आते हैं जो उती लोगाते हैं ने 7s सवेंगे प्रिसे तार किते एंगे साथ प्रच्वए भू रारण वेगान वो मेरा बाबा है ग्यान की राही दिखलाता आत्म दीपों को है चलाता पावन वो बनाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है दूर वतन का रहने वाला मीठे बच्चे कहने वाला करुणा पीम दया का सागर दिल में अपने बसाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है पल को पर हम सब को पाले जीवन नई आगो है सभाले पल को पर हम सब को पाले जीवन नई आगो है सभाले लेपतवार हाथों में बाबा मंज तक ले जाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है मेरा बाबा खुशियों के हमें रंग है देता जीन का हमें रंग वो देता मानव से वो देव बना कर मानव से वो देव बनान भरती पर सुर्ग सजाता है वो मेरा बाबा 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 है मेरा बाबा बाबा मन में इसी धुन का है बसे रा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में इसी धुन का है बसे रा मैं बाबा का बाबा मेरा सुख शांती का मरम सुनह रा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में इसी धुन का है बसे रा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में लिशी धुन का है पसे रा मर बाबा का बाबा मेरा जिसने जीवन दान दिया लाखों है एहसान किया रचता रचना के परिचय का हमको अनुपम ग्यान दिया जिसने जीवन दान दिया लाखों है एहसान किया प्रचता अचना के पर जयता हमको अनुपम ज्या दिया जोति बिन्दु ने किया सवेरा मैं बाबा था बाबा मेरा जोती भिंदु ने किया सवेरा मैं बाबा का बाबा मेरा उतर उतर कर स्वर्णि मुखिरने लगी है गम कातम हरने प्रेम का पर्मानंद लिये है लगी भुवन पावन करने उतर उतर कर स्वर्णि मुखिरने लगी है गम कातम हरने प्रेम का पर्मादंद लिये है जगी भुवन पावन करने गगन्य पत में फूल बिखेरा मैं बाबा का बाबा मेरा गगन्य पत में फूल बिखेरा मैं बाबा का बाबा मेरा याद का दिल में दिया जला हो गया जग उजला उजला याद का दिल में दिया जला हो गया जग उजला उजला नहीं अकेले संग में मेरे गाता है कारवा जला बंधा विजय का है सहरा मैं बाबा का बाबा मेरा सुक शांती का मर्म सुनहरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में इसी धुन का है बसेरा मैं बाबा का बाबा मेरा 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 कर दो कर दो दिल से निकलते सब के लबों पे एक यही स्वरचा गया मेरा बाबा आ गया धरती बोली अंबर बोला सागर से रहना गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा गया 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 सबने पुकारा यही यही नभो में निहा बिल का सहारा यही यही अखियों का तारा यही यही सबसे न्यारा सबसे प्यारा सबसे न्यारा सबसे प्यारा मीत ये मन को भाग गया मेरा बाबा आ गया शीव अजनमा आते हैं अपना जनम दिन मनाते हैं जन्डा अपना फेराते हैं जग की जोत जगाते हैं देख समाए देख चांदनी देख समाए देख चांदनी चांद भी है शर्मा गया मेरा बाबा आ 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 गया मेरा आ गया आ गया आ गया आ गया मेरा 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 आ गया आजाओ लाड़ लोब आजब है इशारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ नाड़ लोब आव्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड़ लोब ये हंस मंदले पर इक ताज है निराना सबको बनाना संपन अम्रित का दे के प्याला आधार तुम धरा के सबके तुमी सहारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ नाड़नो अब पवित्र ता तुमारे संसार जग मगाएं परिष्टों की जलत से सब दिल में ग्यान पाएं सुक्ष्म बतन सजाओ धरती के तुम सितारे इंतजार कर रहे हैं बाबा बाहें पसारे आजाओ लाड़नो अब अन्तिम समझ घड़ियों तो हो पेह लेके आई बाबा खड़े बतन में तुम्हे देने को बदाई करते आभान तुम्हारा देवी कुल के देव सारे इंतजार कर रहे हैं बाबा बाहें पसारे आजाओ नाड़नो अब आप्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे हैं बाबा बाहें पसारे आजाओ नाड़नो अब आजाओ नाड़नो आजाओ नाड़नो आजाओ नाड़नो अब बाबा बुला रहे हैं बच्चो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ आजाओ नाड़नो आजाओ नाड़नो आजाओ दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भगों की पुकारे पड़ती नहीं तुनाई उनको दरश दिखाओ अब कुछ तरस तो खाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चो वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ अब मुझे को आओ जब जब मुझे बुलाओ तुम आओ तब तब में पास आया सर्वस्वपना देकर बादा हर इतनी वाया मेरे समान बलकर तुम भी वादा निभाओ आब बुला रहे हैं बच्चो वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ मेरे बुलाओ तुम आओ मेरे बुलाओ करता रहूंगा कब तक मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक इंतिजार मैं बतन में करता रहूंगा कब तक अब देर ना लगाओ आओ बतन सजाओ आओ बतन सजाओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं तेरी शिक्षाए और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं मधु बनके वो दिन राच बाबा पेरी याद दिलाते हैं तेरी शिक्षाए और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं बैठो कमरे में जाके मिलता तू बतन से आके ओ तेहे निहाल ये नेना बाबा तुझे सामने पागे तेरे मीठे मीठे में कौनों में आज भी आते हैं तेरी शिक्षाए और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं चल से फिर थे यहों लागे तू संग हो जैते हमारे बगिया में कभी कुटिया में करे तेरे अनुभव ज्यारे मधुबन के खण खण में तेरा ही नजारा पाते हैं तेरी शिक्षाए और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं तेरे कदमों के निशा हमें तेरी राह दिखाएं संसार में सब की सेवा करने का पाठ पढ़ाएं तोने जा दिखाई राह तोने जा दिखाई राह हम उस पे चलते जाते हैं तेरी शिक्षाए और प्याँ साथी बन साथ निभाते हैं मधबन के वो दिन राह बाबा तेरी याद दिलाते हैं तेरी शिक्षाए और प्याँ साथी बन साथी बन साथी बन साथी बाबा ओ बाबा मेरे प्यारे बाबा ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुण गाटा है प्यार के सागर की लहरों में दिल मेरा लहराता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे तुम ही मेरे सचे साथी तुम ही हो मनमीत मेरे जीवन के हो गीत मेरे गीतों के हो संगीत मेरे तुम ही मेरे सचे साथी तुम ही हो मनमीत मेरे जीवन के हो गीत मेरे गीतों के हो संगीत मेरे तेरे प्रित के गीत सुहाने गाकर मन हरशाता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के सागर की लहरों में दिल मेरा लहरा का है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मुरली तेरी सुन कर बाबा मेरे चित को चैन मिला मुरली तेरी सुन कर ओ बाबा मेरे चित को चैन मिला रूपों पे हस राहत आई कुशियों बरा दिन रैर मिला दिला राम तिर यादों में आनंद अलो पिक आता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के साजर की लहनों में दिल मीरा लहरा चाहे ओ बाबा ओ बाबा मेरे जीवन का सच्चा सुक मिलता हो बाबा तेरे बातों में मुझको मेरा संसार मिला रोहानी रिष्टे नातों में जीवन का सच्चा सुक मिलता बाबा तेरी बातों में मुझे को मेरा संसार मिना रूहानी रिष्टे ना तो में दुनिया से अलग मेरे दुनिया में एक तू ही नगर मुझे आता है दिक तू ही नगर मुझे आता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे दी बुनिया ता है प्यार के सागर की लहरों मेरे दिल मेरा लहरा ता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे ओ बाबा ओ बाबा मेरे ओ बाबा ओ बाबा मेरे मिला वतन का दुलाने मंत्रन चलो मनाने प्रभू मिलन मिला वतन का दुलाने मंत्रन चलो मनाने प्रभू मिलन बनके फरिष्टे गाते हसते हम तो चले हैं ओके मगन मिला वतन का दुलाने मंत्रन चलो मनाने प्रभू मिलन वहां न कोई समख सी माँ न दे है दुनिया का कोई बंधन बड़ी सलोनी मधुर शांती है ये संज जाने हमारा ही मन हजारों आए सभी समाएं रभू का दिल है बड़ा गगन मिला वतन का दुलाने मंत्रन चलो मनाने प्रभू मिलन वतन से करते प्रभू इशारे आओ मेरे लाड़ लो पुकारे बाहों मेरे मेरी प्रभू मिलन आक समाओ मेरे विच ऐसा स्वरूप धारों उनके ही संग में रूहानी रंग में रंग के चलेंगे लगी लगन मिला वतन का दुलाने मंत्रन चलो मनाने प्रभू मिलन मिलन की अनुभूती एक पल की देती है क्रेप्ती युगों युगों गी ये सुख का संसार ही अलग है परम पिता से परम सुखों की सभी शक्तियां अतिंद्रिय सुख मिले खजाने हमें सगन मिला वतन का दुलानी मंत्रन चलो मनाने प्रभू मिलन बनके फरिश्टे काते हसते हम तो चले हैं ओके मगन मिला वतन का खुलानी मंत्रन चलो मनाने प्रभू मिलन चलो मनाने प्रभू मिलन चलो मनाने प्रभू मिलन चलो मनाने प्रभू मिलन कि वुलाने चलो मिलन चलो मिलन ऑ्रभू मिलन प्रभु मिलन की मस्तियों में जुमता मन्गा रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में जुमता मन्गा रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में हो गया जब प्रभु ही अपना दोन कोई गैर है सारी दुनिया अपनी है अपनान किस से वेर है अपनान किस से वेर है ज्यान सागर्ड मन के गागर्ड में समाता जा रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में मस्ति मौलाई में है दौलत मिली प्रभु प्यार की अब रही किस काम की ये सलतनत संसार की ये सलतनत संसार की जिन्दगी जीने काम को है मजाब आ रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में ऐसा साथी किसका होगा रह सदा जो सात में भव से पार लगा दे नईया स्वर्ग दे सौगात में जो स्वर्ग दे सौगात में इक समंदर प्यार का है आँखों में लहरा रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में जोमता मनता रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा पाना था जो पालियाबु और क्या बाती रहा जी खारे तो जी खरता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए जो पिंजरे से उड़ कर तंची नील गगन में जाए पास तेरे उड़ आए जी खरता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए हास तेरे उड़ आए कोई शैना भाती है अब याद घर की आती है घरे इशारा के रने तुम्हारी जैसे हमें बुलाती है तेरी आद में समा के हम तो तुमसा ही बन जाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए मसल कुछ शपल की बात है मसल कुछ शपल की बात है फिर घर चलना साथ है हाथ में हाथ तुम्हारे बाबा प्यार की बरसात है संगम युग में संग में तेरे हर पल मिलन मनाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए अंबर से भी पार है मणियों का आगार है परम शांति विश्राम यहां पर जोती का भंडार है परमानंग सुधा नैनों से वस्धा पर छलकाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए तेरे बतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें प्यार में समा लिया है पास में बुला लिया है पास में बुला लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया चलते हैं जब जमीने पर लगता गगन में चल रहे हैं उमंग में है उड़ रहे तेरे रंग में है धल रहे दिल की बाते सुनते बाबा माहों में उठा लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया कहां ये आ गए है हम फरिष्टों के जहान में उजली उजली आशनी निराले आसमान में निराले आसमान में संसार से अलग ही ये संसार है बना दिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें तो ले लिया है अपने दिल में दिल आराम ने हमने भी रख लिया तुम्हें आखों के ही सामने जो दिखता वो छिपा लिया छिपा है जो दिखा दिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें प्यार में समा लिया है पास में बुला लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को बुला दिया तेरे वतन की याद लिया तार मंकी तुम्हें से जुड़ी ही रहे आत्म जोती सभी की जगी ही रहे आर्जू है यही की तेरी गोद में बाबा हस्ती हरिक जिन्दगी ही रहे तार मंकी तुम्हें से जुड़ी ही रहे आत्म जोती सभी की जगी ही रहे आर्जू है यही की तेरी गोद में बाबा हस्ती हरिक जिन्दगी ही रहे तार मंकी तुम्हें से जुड़ी ही रहे आर्जू है पोड़ी दै में नहीं बदल के भागना सब की हाथे सदा हो ये शुख कामना पोड़ी दै में नहीं बदल के भागना सब की हाथे सदा हो ये शुख कामना पुर में प्रभु पीत सब के बसे ही रहे पुर में प्रभु पीत सब के बसे ही रहे गाबा हस्ती हरिक जिन्दगी ही रहे तार मन की तुमी से जुड़ी ही रहे विश्व सारा हमादी और जा है विश्व सारा हमारा ये अपना ही घर, तब के हम, तब हमारे ही आए नजर हर नगर पूलों से यू सजी ही रहे, हर नगर पूलों से यू सजी ही रहे, बाबा हसती हर एक जिन्दगी ही रहे, तार मन की तुभी से जुडी ही रहे मथ रहे, अजर से वे।ब जर नगर पूलों से यूसित वब सारा है पूलों से यूली ही रहे बा पना है ुब हितť dá के शचने ही जो ओना ही नगरा है। बूले भटते उन्हें पास लाना हमें जो मिना है उन्हें भी दिलाना हमें बूले भटते उन्हें पास लाना हमें जो मिना है उन्हें भी दिलाना हमें ये लगन दिल में हर दम लगे रहें ये लगन दिल में हर दम लगे रहें बाबा हसती हर इकी जिन्दगे रहें तारमन की तुही से जुड़ी ही रहें आत्म दोती सभी की जगे ही रहें आरजू है यही की तेरी गोद में बाबा हसती हर इक जिन्दगे रहें तारमन की तुही से जुड़ी रहें की तारमन की तुही की तुही की तुभ है यहीक की तुही की तुहाएं कर दो कर दो तेरी पालना का बाबा रहसान चुकाई किस तरहा रहसान चुकाई किस तरहा तुने प्यार से जो पाला शब्दों में गाई किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा पालना का बाबा तेरा सदा सर पे अपने पाया ममता भरी नजर से निर्मर हमें बनाया गुनों से तुने सजाया उसको बताय किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा संकल्प सास तुमने बच्चों पे हैं लुटा उपमा तुम्हारी बाबा हम तो कहीं न पाए हमें खुद साहे बनाया हमें खुद साहे बनाया उसको भूलाए किस तरह तेरी पालना का बाबा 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 निश्काम तेरी सेवा सबकी जुबां पे आए आभार तेरा बाबा दिलवार बाग गाए तुझसे जो हमने पाया उसको सुनाएं किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा एहसान चुकाएं किस तरह तुने प्यार से जो पाला तुने प्यार से जो पाला शंतों में गाएं किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा बतन में बेचकर बाबा इशारों से बुलाते हो वतन में बैठ कर बाबा इशारों से बुलाते हो हमेरा ब्यक्त बनना ब्यक्त में आकर सिखाते हो वतन में बैठ कर बाबा अभी पर्धर में आकारी अभी पर्धर में निराकारी अलोकिक खेल संजम का यहीं हम से कराते हो वतन में बैठ कर बाबा जगत कर्यान भी करना जग से उपराम भी रहना सदा ही संत दन रखना हमें बाबा बताते वो वतन में बैठ कर बाबा भले गुणगान करें कितना हमें गुणवान भी बनना परिश्टा बन कि तुम बाबा हमें खुद सा बनाते हो वतन में बैठ कर बाबा इशारों से बुलाते हो हमें ब्रक्त बनना प्रक्त में आकर सिखाते हो बतन में बैठ कर बाबा बतन में खबाबा बतन में बनना जारों प्रक्त बाबा प्रक्त में बनना वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बलिहार जाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बली खार जाने के वो दिन आए प्यारे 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 प्रभु से मिलन मनाने के बहारों ने बनाई है मुहबत से मेरी सूरत सितारों ने सजाई है मेरी तकदीर की सूरत समा कर प्रभु की यादों में जहां को भूल जाने के वो दिन आए प्यारे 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 प्रभु से मिलन मनाने के रही आश की मन में रहीना वो अधोरी है रभु को पान की प्यास रभुने की वो पूरी है वो वो खसमे और वादे सब वो खसमे और वादे सब अभी ही है निमाने के वो दिन आए प्यारे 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 प्रभु से मिलन मनाने के वो वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के मिली जैसे ख़बर याबू में अब दिन आए प्यारे प्यारे आए प्यारे प्यारे सब्सक्रादी आए बाजान आए है बुरुहों के खुदारवर खुशी बेहद लटाए है हमें क्या रोक पाए फिर हमें क्या रोक पाए है कोई तुफां जमाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन बनाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन बनाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बली हार जाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के मुण आए प्यारे एके भी खूरह सागा प्रभूत तुम्हारा प्यान खूरह सागा गा रहा है दिल गा रहा संसार खूरह सागा प्रभूत तुम्हारा प्यान जन जन की प्यास पुझे जन जन की प्यास पुझे ज्यान अमृत पीकर तन मन पावन हो गए याद में तेरी जीकर का रहा है दिल गा रहा संसार खूरह सागा प्रभूत तुम्हारा प्यान सांरी चार के लाद में सारी सृष्टी के हो बाबा तुम ही सिरजनहार भाग बिठाता तुम हो बाबा तुम ही तारनहार तुम ही का रनहार का रहा है दिल का रहा संसार हो रहा साथार प्रभू तुमारा प्यार मधूर मधूर मुष्कानों का मधूर मधूर मुष्कानों का वर्दान दिया है तुमने शुभ संकल्पों के पालन का ज्यान दिया है तुमने का रहा है दिल का रहा संसार हो रहा साथार प्रभू तुम्हारा प्यार हो रहा साथार प्रभू तुम्हारा प्यार हो रहा साथार प्रभू तुम्हारा प्यार इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुर बात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुर बात की है मिली है खुशी हमको प्रभू से मिलन की मिली है खुशी हमको प्रभू से मिलन की बरदानों की हम पे बरसात की है बरदानों की हम पे बरसात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधुर बात की है धरती सी है धीरता हमने पाई मन को गगन सी मिली है उचाई धरती सी है धीरता हमने पाई मन को गगन सी मिली है उचाई सागर सी गहराई आई हिदय में सागर सी गहराई आई हिदय में संतुष्टता जिन्दगी में समाई सुंदर खयालों की सौगात दी है मन भावनी सी मधुर बात की है भरदानों की हम पे बरसात की है भरदानों की हम पे बरसात की है किसे को नजर वो आए नाए किसे को नजर वो आए नाए नजरों से मेरी नहीं दूर जाए कैसे कहे हम ये अनुभाव की बाते कैसे कहे हम ये अनुभाव की बाते शक्तों में वरणन किया कैसे जाए खुशियों की वरशा दिन रात की है मन भावनी से मधरबात की है भरदानों की हम पे बरसात की है पिश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधरबात की है पिश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधरबात की है मिली है खुशी हमको प्रभु से मिलन की मिली है खुशी हमको प्रभु से मिलन की बरदानों की हम पे बरसात की है बर्दानों की हम पे बरसात की है बर्दानों की हम पे बरसात की है बर्दानों की हम पे बरसात की है पूलों की माला बनाई ओ मीठे बाबा ओ प्यारे बाबा फूलों की माला बनाई चुन चुन के जग के काते पूलों की माला बनाई बीच भवर में डूबती नईया तूने पार लगाई चुन चुन के जग के काते तूने चुन की माला बनाई ज्यान चंद्रवा तूने कर दि धरती पेरिम्जिम्सितारों की बीरानों में लाई तूने खुश्भू स्वर्ग बहारों की पत्थर से बने तीरे मोती तेरी श्रीमत पाई चुन चुन के जग के काटे उनों की माना बनाई सूखे थे पाधे मुर्जाई कलियां रस तूने भर डाला ज्यान की गंगा बहा कर तूने अमरित दिया निराला इन पाधू के हर एक फल ने तेरी आद दिलाई चुन चुन के जग के काटे उनों की माना बनाई जिरे हों को पुठा कर तूने चलना हम को सिखाया पंक लगा कर ग्यान के तूने उड़ना हम को सिखाया अंधियारों में थे जो मानव शिव से लगन लगाई चुन चुन के जग के काटे फूलों की माला बनाई बीच भवर में दूबती नईया तूने फार लगाई चुन चुन के जग के काटे फूलों की माला बनाई उनों की माला बनाई ओ मीठे बाबा ओ फ्यारे बाबा उनों की माला बनाई उनों की माला बनाई उनों की माला बनाई उनों की माला बनाई बनाई आपके हम कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए दिल का नाता जुडा जब से बनके बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनके बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए मुझे अबनाई डिल मुझे अपके हम कितने धन आपके हम कितने धन आपके हम कितने धनवान हुए सुख मिला शक्ती मिली मिली है लाखों खुशिया सुख मिला शक्ती मिली मिली है लाखों खुशिया जैसे हो तागुलों से गुर्शन योही सदी हमारी दुनिया नजरों से तेरी नजर मेरी तो हम कितने निहाल हूँ बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनी हसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए हाथों की बदली लखीरे आपसे हम मिलन मनाए तेरे रंग मेरंग कर बाबा हम कितने महान दूए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए देखाना का जुड़ा जब से हरवां से अनजार हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान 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 हुए आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी भगवान को भी बाबा आखे तेरी लुभाई परसा रही है इनसे अब रहे मते खुदाई पिसमत की जोलियों में देखा सितार भरते देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आँखों में बाबा तेरी आँखों में बाबा तेरी आँखों ही आँखों में तुम जादू चला रहे हो आँखों ही आँखों में तुम जादू चला रहे हो रभु से मिला रहे हो दुनिया बना रहे हो हम कुछ नहीं है करते करके भी यही है कहते देखा है हम में इंसे जगपों निहाल करते आँखों में बाबा तेरी आँखों में बाबा तेरी आँखों से तेरी छलका है प्यार का समंदर जाका तनिक भी जिसने मुकतर का वो सिकंदर दर तो अलम जहांके सारे इनी से हरते देखा है हम में इंसे जगपों निहाल करते आँखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे आँखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे आँखों में बाबा तेरी आँखों में बाबा तेरी अरे शिव की याद रहेगी तब आँखों में समाया वो होगा हम धन्य तभी बन पाएंगे जब ऐसा प्रिय जिवन होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा जहां होता है मानम का धन वही होता है उसका मन इसलिए परमात्मा ने बताया मुझसे लगा लो अपना मन हमसा नहीं कोई जमाने में रचना रचता का ग्यान जिसे पर ऐसा भी बनना होगा नहीं कभी अपिमान जिसे यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा यहोगा यह दुनिया तो माया भी है माया से भला कैसी आरी अपने तो दो ही ठिकाने है वैपुनक दुनिया निराकारी गुंदला सांधिया रा है दिपक से उजिया रा होगा यह आँख भी तन का दिपक है यह ज्यान जिवन दिपक होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा अरशिव की याद रहेगी तब आँखों में समाया वोगा हम धन्य तभी बन पाएंगे जब ले सांप्री जिवन होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा हुआ हमा हमारा तन होगा कई जब आँख बंदा आँखों में समाया जीवन के दाता सांसों के स्वामी ये नईया की पतवार तुम को है अरपन। जीवन के दाता सांसों के स्वामी ये नईया की पतवार तुम को है अरपन। प्राणों के प्यारे बावा हमारे। तुझे तेरा सब कुछ समरपन। जीवन के दाता सांसों के स्वामी ये नईया की पतवार तुम को है अरपन। जीवन के दाता सांसों के अरपन। सदा के साथी सचे सहारे तेरे थे तेरे हैं। तुम्हारी ही श्रीमत पे चलते रहेंगे। कहेंगे जो की हम वो करते रहेंगे। दिल के दिलाराम दिल से हम कहते। दिलों जांसे बाबा तुझ पेरे अरपन। प्राणों के प्यारे बाबा मारे तुझे तेरा सब कुछ। समरपन समरपन। जीवन के दादा सांसों के स्वामी। ये दैया की पतवार तुमको है अरपन। नहीं पास अपनी है देने के खाबल। दाता विधाता को प्या दे सकेंगे। कि ये तुने हम पर है एहसान इतने के जीवन भी देकर चुकाना सकेंगे। कि जीवन भी देकर चुकाना सकेंगे। ये मैपन ये रापन ये कखपन ये जीवन ये संकर्प हर वोन अरपन है धड़कन। कि ये जीवन भी आपन ये जीवन भी देकर चुकाना माइचना ये जीवन आपन ये जीवन भी देकर चुकाना सकेंगे। तू आश विश्वास बलहे बरोसा तू बाब संसार साकार सपना अगर तूटती सास कामाई ते अहो भाग जीवन बने धन्य अपना यही एक अर्मा है दिल में हमारे की हम में दिखे तू बने सादरपन प्राणों के प्यारे बाबा हमारे तुझे तेरा सब कुछ समरपन समरपन जीवन के दाता सांसों के स्वामी ये नईया की पतवार तुमको है अर्माण जीवन के दाता सांसों के स्वामी ये नईया की पतवार तुमको है अर्माण जीवन के ये थाता सांसों के पतवार तुमको है अर्माण तुही मुझे को नजर आए है मन में यही भगवन प्यारी सिया शाए मैं तुझे को नजर आए, तु ही मुझे को नजर आए है मन में यही वगवद, प्यारी सी आशान मैं तुझे को नजर आए मेरे लिए मेरे दाथा, तु सबसे मुल्लवान है मेरे लिए मेरे दाथा, तु सबसे मुल्लवान है नहीं चाहिए खुशिया जन्नत की खुशियों का तु ही जहान है, तुझे पाकर पूरी हुई मेरी सारी इच्छाए है मन में यही भगवद, प्यारी सी आशाए मैं तुझे को नजर आओ, तु ही मुझे को नजर आओ है मन में यही भगवद, प्यारी सी आशाए मैं तुझे को नजर आओ प्रहु दिल के आओ आओ एच्छाए आओ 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 मेरे हर उचाई का प्रभु दिल ने किया पहसास है तू बल तुही निश्चै मेरा तुही तो मिश्वास है देती जो मुझे ताकत है तेरी शिक्षाई है मन में यही भगवन प्यारी सी आशवाई मैं तुझ को नजर आँ तुही मुझे को नजर आए है मन में यही भगवन प्यारी सी आशवाई मैं तुझ को नजर आँ कि तुझ को नजर आँ कि तुझ को नजर आँ कि तुझ को नजर आँ इतना कहरा स्नेह है दिल तेरी महिवा लिखता है ने दों में बसे हो तुम ऐसे नहीं तेरे सिवा कोई दिखता है तु क्यान सूर मुझ पर तावन किरने बरसाए है मन में यहीं भगवनू प्यारी सी आशाए में तु ही मुझ को नचर्ड़ तु भी मुझ को नचर्ड़ है ज़िए यहीं भगवनू प्यारी सी आशाए प्यारी सी आशान, प्यारी सी आशान एक तुम ही हो जो मुझसे नहोते खफा प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा एक तुम ही हो जो मुझसे नहोते खफा प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा एक तुमने मुझको लगाया अगले जिन्दगी में तुमी मेरे संग संग चरे तुमने मुझको लगाया अगले जिन्दगी में तुमी मेरे संग संग करे तुमने मुझको लिकाला है उस दोर से जब लगी चोट दिल को बड़े जोर से हात थामा है तुमने हात थामा है तुमने मेरा हर दफा प्रभु क्यों ना करों साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा वक्त ये सी वक्त जैसे ही इंसां को आजमाता है आके तुही जमी पे उसको सलंजाता है वक्त जैसे ही इंसां को आजमाता है आके तुही जमी पे उसको सलंजाता है सबसे उचा तिरा ही किरदार है जिसने संझा तुझे वो समझदार है खुद को जोडा जो तुम से मिली है शफाः खुद को जोडा जो तुम से मिली है शफाः प्रभु क्यों ना करू शाथ तेरे वफाः साथ तेरे वफाः मुझे को मालूम है तुझ में ताकत बड़ी आज दुनिया ये तेरे ही दम पर खड़ी मुझे को मालूम है तुझ में ताकत बड़ी आज दुनिया ये तेरे ही दम पर खड़ी हासला तुमने मुझे में रजब भर दिया मेरे पेरों पे मुझे को खड़ा कर दिया तेरा बन के मुझे तो तेरा बन के मुझे तो हुआ है नफाः प्रभु क्यों ना करूँ साथ तेरे वफाः एक तुम्ही हो जो मुझे से न होते खफाः एक तुम्ही हो जो मुझे से न होते खफाः हुआ है हुआ हुआ है मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा जैसे गगन में चान चलता है उनकी किर्णों की छाया में दिल हर पल रहता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा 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 देखू में चकर की तरा नाच्चु में जिवमोर की तरा भोलू में कोयन की तरा गाउं में बुलबुल की तरा मेरा मन बेहलाते हैं बाबा जैसे सुरों में सरगम बजता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा सोचों में भवरों की तरा जोमों में लेहरों की तरा चंप में जुगनू की तरा मुसकाओं में फूलों की तरा मेरी यादों में रहते हैं बाबा मेरी यादों में रहते हैं बाबा जैसे सावन में नीर बरसता है बरसता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा मन की में हर एक बात कहूं एक पल भी ना में दूर रहूं दिन रात मैं तो यूँ घ्यान धरूं बाबा से ही में प्यार करूं मेरे अधरों पे मीठे बाबा मेरे अधरों पे मीठे बाबा जैसे अनहदना गुझता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा जैसे गगन में चांद चलता है उनकी किर्णों की छाया में दिल हर पल रहता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा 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 आज हम बच्चों के प्रत परमात्मा पिता का दिविवर्दान है बच्चे लोहे समानात्मा को पारस बनाने वाले मास्टर पारस नात्भव आप सब पारस नात बाप के बच्चे मास्टर पारस नात हो तो कैसे भी लोहे समानात्मा हो लेकिन आपके संग से लोहा भी पारस बन जाए ये लोहा है ऐसा कभी नहीं सोचना पारस का काम ही है लोहे को पारस बनाना यही लक्ष और लक्षन सदा इस्मृति में रख हर संकल्प हर कर्म करना तब अनुभो होगा कि मुझा आत्मा के लाइट के किरणे अनेक आत्मों को गोल्डन बनाने की सक्ति दे रही है पारस नात हम सब परमात्मा को कहते हैं और परमात्मा अपने बच्चों को मास्टर पारस नात बनाते हैं परमात्मा कहते हैं जैसे गायन है कि अगर पारस लोहे को टच हो जाए तो लोहा भी सोना बन जाता है ऐसे ही परमात्मा हम सब बच्चों को विशेश ये सेवा दे रहे हैं कि बच्चे लोहे समान कोई आत्मा हो उसको आप अपना ऐसा संग का रंग दे दो जो वो भी पारस बन जाए जैसे बहुत सुंदर एक मिसाल बताते हैं कि ब्रहमरी कीडे को एक मिट्टी के घर में रखती है और उस पर बार बार घुमते भूं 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 करती है तो उसमें पंक आ जाते हैं लेकिन ब्रहमरी उन ही कीडों को पंक दे सकती है जो उसके प्रजाती के हैं तो पर्मात्मा भी हम बच्चों को कहते हैं, अगर किसी भी लोहे सद्रस आत्मा को आप पारस बनाना चाहते हो, तो चेक करो, क्या वो हमारे देवतागराने की है, देवी देवतागराने की आत्माएं सहज ही इस जीवन को परिवर्तन कर लेंगे, लेकिन आप बेहद की आत्मा को अपने संग का रंग अवस्य लगाओ, जो परिवर्तन होने वाली आत्मा हैं, वो स्वयम को परिवर्तन कर लेंगी, आपनी रास उदास नहीं हो, अपनी भावनाओं का परिवर्तन नहीं करो, हर आत्मा के प्रत सुभ चिन तक व्रत्ति रखो, तो वो भी अपने जी प्रता का वरदान पाकर तिरी आद में वावा किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें चिन शब्दों में आपका धन्यवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें चिन शब्दों में आपका धन्यवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें चिन शब्दों में आपका धन्यवाद करें बेहज का प्यार आपने हमको है दिया हेरा हमें बनाकर श्रीमगार है किया श्रीमत से मन्चमन कर आवाद हम करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें खिचते हमारे प्यार में अब तक भी आ रहे हूं रत को समाल ते वे वादा निवा रहे हो ऐसे ही प्यार पर जा निजार हम करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें दिन रात की ये से आप हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें संगन युग में बाबा आपकर के मिलते रहे न हमने है सोचा आपसा बन करके ही है रहना दिल की यही है आरज प्रभ साथ हम रहें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें नमस्कार सूप्रभाद स्वागत आप सभी का सब्रंकारी क्रम में मित्रों कहते हैं कि फूलों की तरह मुस्कुराते रहें भौरों की तरह गुन-गुनाते रहें फूलों की तरह मुस्कुराते रहें और भौरों की तरह गुन-गुनाते रहें चुप रहने से रिष्टे भी उदास हो जाते हैं कुछ उनकी सुनिए, कुछ अपनी सुनाईए मित्रों आज बात हम रिष्टों की करेंगे क्योंकि रिष्टे अमारी जीवन के बहुत ही महत्वपून अंग है रिष्टे मधूर हैं तो जीवन मधूर है और यदि रिष्टों में कड़वाहट है, दूरियां है तो जीवन का आनन्द हम नहीं ले पाते इसलिए हमेश्वा मुस्कूराते रहना है, गुनगुनाते रहना है और साथ ही कुछ सुनाना है और कुछ उनकी भी सुनना है इससे सच मुछ जो दूरियां हैं कम हो जाती हैं रिष्टे बहुत ही खूपसूरत हो जाते हैं तो रिष्टे बनते हैं भगवान से मिलते हैं तो फरिष्टे बनते हैं कहते हैं कि रिष्टों को बनाने में एक पल लगते हैं लेकिन उस रिष्टे को निभाने में पूरे जीवन लग जाते हैं लोगों से बनाए गए रिष्टे हमें कमजोर कर देते हैं लेकिन भगवान से निभाय हुए रिष्टे हमें मजबूत बना देते हैं। हम जो चाहे वो संबंध ईश्वर से जोड सकते हैं और वह संबंध सदा के लिए कायम रहते हैं। और दुनिया के रिष्टों में यह बात है कि यदि हमारे व्यवहार दुसरों से मजबूत हैं तभी लोग हमें अपनाते हैं। लेकिन एक वास्तविक्ता यह भी है कि भले हमारा व्यवहार कैसा भी हो लेकिन एक ईश्वर ही है जो हमें अपना बनाते हैं और अपना जैसा बनाते हैं। मित्रों कहने को तो सभी रिष्टे अच्छे होते हैं लेकिन जो समय पर साथ दे वही रिष्टे सच्छे होते हैं सच में जब जब जौरत है समय पर किसी को हमारी आवश्यक्ता है उस समय हम उनकी मदद आवश्य करें क्योंकि वही तो समय होता है जबकि अपनत्व का रिष्टे का व्यक्ति एहसास करता है ओम शान्ती हम मिनोपॉजल ट्रांजिशन के बारे में जानेंगे भी इसके लक्षणों को पहचानेंगे और उसे कैसे मैनेज करें ये समझेंगे क्योंकि ये एक ऐसी प्रक्रितिक प्रक्रिया है जो 40 के पार या मध्ध 40 के बाद लगबग हर महिला के जिंदगी में आएगी किसी में 3-4 साल तक रह सकता है किसी में कुछ और कम समय के लिए रह सकता है लेकिन क्या है ये मिनोपॉजल ट्रांजिशन दो देखिए पेरी मिनोपॉज यानि मिनोपॉज के आसपास या प्री मिनोपॉज मिनोपॉज के जस्ट पहले आपकी लगबग उमर इस समय 40 के पार या मध्ध 40 में आप आचुकी होंगी जो इस्ट्रूजन हार्मोन है वो इस समय आपका इसका स्तर घटने लग जाता है तो इसलिए इसका जो प्रभाव है वो आपके शरीर के कई सारे अंग पर हो सकता है तो इसके लक्षन को हम समझते हैं सबसे पहले हम जानते हैं गर्म चमक, हाट फ्लेशिस आपको अनुभा हुआ होगा यदि आप 40 के पार हैं तो अचानक से शरीर में बहुत गर्माहट का महसूस होना स्पेशली फेस, नेक और चेस्ट के पास में और नाइट स्विट्स मधरात्री में आपकी नींद अचानक से खुल जाती होगी पूरे पसीने से अपतर हो जाती होगी यह ऐसा अनुभा हुआ होगा जिसकी वज़े से आपकी नींद अच्छी नहीं होगी आपको सुबह ठका ठका मैसूस होगा चिटड़ा पन हो सकता है अब साध हो सकता है तो यह सारी लक्षणों को हम पहचाने तो लेकिन हम आगे ऐसा क्या करें इन्हें हम मैनेज करें तो में आपको बताते हैं एक प्रॉपर डाइट लीजिए जो कि शागा हारी हो फाइवर युक्त हो थोड़ी थोड़ी देर पर जब आपको होट फ्लेशेज हो तो आप शीतल जल सिप्स में धीरे-धीरे पी सकती है एक्सरसाइज को करना अपनी डेली रूटीन में आड़ कीजिए समय पे सोई ये समय पे जागिए तनाव मुक्त रहने की कोशिच कीजिए जिसके लिए हम आपको राजयोग मेडिटेशन की सलाह देते हैं ओम शांती धन्यवाद बितनों रिष्टों को गलतियां उतना कमजोर नहीं करते हैं जितना के एक दूसरे के बीच उत्पन घलत फेहमियां वासतों में घलतियों को ठीक किया जा सकता है लेकिन यदि घलत फेहमिय पैदा हो गई है तो उसे ठीक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है और ये दिनों दिन बढ़ती ही चली जाते हैं कि इसने ऐसा किया होगा वैसा किया होगा इसके साथ वो किया होगा आदी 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 और जब गलत फहमियां पैदा हो जाती है तो ज़्यादा तर देखा गया है कि हम एक दूसरे से बात करने की बजाए एक दूसरे के बारे में बात करने लगते हैं वास्तों में यदि एक दूसरे के साथ बैठ कर बात कर लिया जाए एक दूसरे के बारे में किसी और से बात ना करके एक दूसरे के साथ बैठ कर बात कर ली जाए तो गलत फहमियाद दूर हो सकते हैं दिवार तूट सकता है और फिर से रिष्टेपुनह म बात करेंगे ना कि एक दूसरे के बारे में बात करेंगे आए इसी संदर संकल्व के साथ चलते हैं अपने अगले सेग्मेंट की ओर बित्रो मनोज खुश्णवा का आप सभी को परणाम और शान्ती जिन्दगी को खेल की तरे खेलने और निखारने का संदेश देती हुई प्रतुत है ये लगुकावे रचना जिन्दगी के खेल में जिन्दगी के खेल में न मुश्किलों से हारिये मुस्कुरा के जिन्दगी को मुल्यों से सवारिये हार जीत जैपराजिका जगत में खेल है दिलों को जीते प्रेम से तो मन से मन का मेल है हार जीत जैपराजिका जगत में खेल है, दिलों को जीते प्रेम से तो मन से मन का मेल है सदभावना से खेलते हर खेल को निखा रिये, मुस्कुरा के जिंदगी को मुल्यों से सवा रिये जाति भाशा रंग बेद में ये विश्व बट रहा, खेल भावना की रण से ये तमसे चट रहा मुस्कुरा के जिंदगी को मुल्यों से सवा रिये इस दरा पे आए जो भागे द्वार हैं खुले जगत के खेल के नियंता हैं प्रभू यहां मिले इस दरा पे आए जो भागे द्वार हैं खुले जगत के खेल के नियंता हैं प्रभू यहां मिले विजे है उसके साथ से बस प्यार से पुकारी है मुस्कुरा के जिन्दगी को मुल्यों से सवारी है जिन्दगी के खेल में न मुश्किलों से हारी है मुस्कुरा के जिन्दगी को मुल्यों से सवारी है मुल्यों से सवारी है दन्यवाद पर नाम ओम शन्दी वितनों एक रिष्टा तो वो है जो हम लोगों के साथ निभाते हैं लेकिन ये रिष्टा तभी बहुत परिपक्व हो सकता है द्रिड़ हो सकता है बहुत गहरी सी बात है जब हमारा खुद के साथ रिष्टा अच्छा हो जब खुद के साथ खुद का रिष्टा अच्छा होता है मैं अच्छा हूँ, मैं बेतर हूँ, मैं अच्छा महसुस कर रहा हूँ तो वही सुन्दर महसुसता, मैं अपने रिष्टों में भी बाढ़ता हूँ बहुत ही सुन्दर सी और गहरी सी बात है और साथ ही एक दूसरा रिष्टा मित्रों खुद का खुदा के साथ है परमात्मा के साथ रिष्टा यदि ये खुद के साथ और खुदा के साथ वाला रिष्टा हमारा बहुत ही प्रगाड है बहुत ही सुंदर है बहुत ही मधुर है तो ये देखा गया है कि हमारे बाकी के र करने की बहुत ज़रत है और आध्यात्म ही हमें ये रिष्टा जोड़ना सिखाता है ब्रह्मा कुमारियां वर्षियों से यही सुन्दर सेवा कर रही है कि कैसे आप खुद के साथ अच्छा रिष्टा बनाए खुदा के साथ अच्छा रिष्टा बनाए आए देखते हैं पीस कार्यक्रम का आयोजन किया गया जिसमें करीब 80 भाई बहने शामिल रहे हर मन दस्तक का उद्देश है हर घर में राज्योग मीडिया का संदेश पहुँचे कार्यक्रम में सकारात मक्ता पर कार्यशाला आध्यात्मिक्ता क्या है जैसे आधी विश्यों को सपष्ट किया गया इस मौके पर राजयोगा प्राक्टिशनर and Creative Content Writer नीतिमा बेहन, राजयोगा प्राक्टिशनर HR Head in US-based MNC, प्रभा बेहन, A1 Director of Palam Vihar, उर्मिल बेहन मुख्यवक्ता के रूप में उपस्थित रहे। कार्यक्रम की शुरुवात दीप प्रजवलन से की गई और सभी को संगठित रूप से राजयोग मेडिटेशन का अभियास भी कराया गया। मित्रों कहते हैं कि व्यक्ति यदि अपनी गलती पर वकील और दूसरे की गलती पर जजज बन जाए तो फैसले नहीं बलकि फासले होने लगते हैं। हम ऐसा कता ही ना करें मित्रों, दूसरों की गलतीयों को जज करते रहें किसने ऐसा किया, ऐसा किया, तो फासले ही भरते चले जाएंगे, बातीं सुल्जेंगे नहीं, कहा भी जाता है कि रिष्टे बनाने के लिए एक पल चाहिए, लेकिन उसे निभाने के लिए एक सुनदर स दिल चाहिए, हम सुन्दर दिल वाले बने, बड़ी दिल वाले बने, जहां गलतियां हो भी रही हों, तो उसे हम बहुत ही प्यार से सुलजाएं, बहुत ही अच्छी तरगे से हैंडल करें, ताकि रिष्टों में खरोच ना आए, दरार ना पड़े, और ये तब ही हो पाता है तो दिल की बहुत सारी शुपकामना है आज के इस सब्रंग से, कि आपके रिष्टे अपने साथ भी परमात्मा के साथ भी और सर्व के साथ भी बहुत ही सुन्दर हों, मधूर हों और आप अपने जीवन का संपून आनन्द लें, दिल की अनन्द दुआएं और शुपकामन शीव शीव बोने मन मोर को यलिया शीव शीव बोने मन मोर को यलिया पिया दिला राम जी सुना दो मोर यलिया पिया भूले नात जी सुना दो मोर यलिया शीव शीव बोने मन मोर को यलिया लुटेशना प्रण कर दोटो है शिव शिव बोले येरी बोले येरी बोले राज दिलों के खोले खोले येरी खोले प्राण पिया जी मोरी प्राण पिया जी मोरे ले गए दियरिया शिव शिव बोले मन मोरे को येरिया प्रभू मिलन की अगन लिये मन में पिजड़ा छोड़ तूड़ जाक अगन में देस पराया माया जाल बिछाया है खेल जगत का अंत न पाया है आजग गूल बुलई यान पायरी करिया शिव शिव बोने मन मोरे को ये लिया ज्यान योग करो धारन सेवा प्रभू प्यार का पाओ मेवा जीवन कमल सामान बनालो सत्य शिवं सुन्दर अपनालो इंद्र धनुष की बने चुनरिया शिव शिव बोने मन मोर को ये लिया या दिला राम जी सुना दो मुरलिया या भूले नात जी सुना दो मुरलिया शिव शिव बोने मन मोर को ये लिया एक ही चीज बच्चती है आज और वो है कला और साथक्रति क्यूं? क्यूंकि कला जो है वो हमारी सबकी भावनाओं के साथ जुड़ी होती है और मैंने आज तक अपने इंग साथ सालों में किसी को फरेंच में नहीं रोते देखा और जरमनी में हसते नहीं देखा मैंने उसे कभी उर्दू में नराज नहीं देखा और हिंदी में मैंने उसे मुस्कराते नहीं देखा भावनाएं जो है वो पूरे इनसान की आज पॉने आठ सो करोड आत्मी इस धर्ती पे बसा हुआ है हर कितना भी डिफरेंस हो और किसी भी चीज़ का डिफरेंस हो एक बाउंडरी बनती है देश की विभाजित हो जाता देश फिर भाशा से फरक हो जाता है फिर रंग से अलग हो जाता है फिर सोच से अलग हो जाता है फिर वो धर्म कई चीज़ों से अलग होता है लेकिन एक चीज़ जो परमात्मा ने सब के अंदर एक सिती है और वो है आपकी भावनाएं और आज मैं बहुत खुश हूँ कि ब्रह्म कुमारी ने इस पूरे संस्था ने आर्ट और कल्चर को आज इतनी बड़ी प्रॉमिनंस दे कर और एक नेशनल लेवल के उपरे कितना बड़ा समिनार करके फिर से उसी चीज़ को जागरत किया है जिसको शायद परमाक्मा खुद करना चाहता हो हम बिन वो ना रहते हैं उनके बिन हम ना रहते हैं हम बिन वो ना रहते हैं उनके बिन हम ना रहते हैं वो दिल में हमारे रहते हैं हम उनके दिल में रहते हैं ये नैना उन्हें न देख सकें पर इसकी क्या ज़रूरत है हम उनको देखा करते हैं वो हमको देखा करते हैं वो हमको देखा करते हैं प्यारे साथियों प्रेम के इसी अभिवक्ती का नाम है आपकी फर्माईश मैं ब्रह्मा कुमार सतेश आप सभी का आपकी फर्माईश में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इश्वरिय विश्विद्याले में प्रियुक्त होने वाले गीतों को जिनको प्राया इश्वरिय विश्विद्याले के सभी भाई बहने बाबा के गीत कहते हैं ऐसे गीतों को शामिल करते हैं, आपके फरमाईस की गीतों को आपको बताते हैं, आपको दिखाते हैं और बताते हैं इश्वरिये गीतों की गाता, ये गीत किसने बनाया है, कब बनाया है, और इस गीत के संगीतकार कौन है, इनको स्वर किसने दिया है, उसके पीछे एक भाव बताते हैं तो प्यारे साथियों एक बार मैं फिर से ब्रह्मा कुमार सतीश आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं तो प्यारे साथियों गेत और संगेत के इस स्वाहने सफर में प्रथम पड़ाव पर बीके अनुजी मेरट उत्तर प्रदेश से बहुत ही सुन्दर बड़े प्यारे से गेत की फरमाईश करते हैं और गेत के बोल हैं कैसे कहें बाबा मेरी मेरी तुम से कितनी प्रीत है तुही साज है संगेत है दिल का तु सच्चा मीत है बहुत ही प्यारा सा गीत है सुनिए कैसे कहें बाबा मेरी मेरी तुम से कितनी प्रीत है कैसे कहें बाबा मेरी मेरी तुम से कितनी प्रीत है तुही साज संगेत है दिल का तु सच्चा मीत है कैसे कहें बाबा मेरे मेरी तुम से कितनी प्रीत है प्रीत है साथी अमर मेरी भी अमर साथी अमर में भी अमर कितना सरल अपना सपर कितना सरल अपना सपर पतवार है करतार के हाथों में तो किसका है दर जिसकी तरफ बाबा अप गे उसकी हमेशा जीत है कैसे कहें बाबा मेरे मेरी तुम से कितनी प्रीत है प्रीत है दिल में दिया तेरे प्यार का ऐसा जला जो लगुज सका बरसात है उपकार को दिन राज जो कभी ना उप सका ये दिल मेरा एहसान का तेरे गुन गुनाता गीत दे कैसे कहें बाबा मेरे मेरी तुम से कितनी प्रीत है तु ही साथ संगीत है दिल का तु सक चौमित है कैसे कहें बाबा मेरे मेरी तुम से कितनी प्रीत है तु प्यारी साथियों सुना आपने बहुत ही सुन्दर बढ़ा सा प्यारव सा गीत मेरी साथियों मुझे ये याद नहीं है कि इस गीत को किस वर्ष में बनाया था लेकिन इतना आवश्य याद है ये मेरा पहला गीत था जब मैं बाबा की प्यार में बाबा की प्रीत का अनुभो करके तब लिखा था जब मुझे ये पता नहीं था कि आगे चल करके ऐसे गीतों की रिकॉर्डिंग होगी और इस गीत को गाएंगे स्वर्ष सामरागी लता जी के बहन आशा भोशले जी जिन्होंने तमाम फिल्म के गीत कौन नहीं जानता है वो किसी परिशे के मोहताज नहीं है आशा जी ने इस गीत को गाया और आशा जी के द्वारा गया हुए गीतों में ये प्रतम गीत है जब उनका जनम दिन देखा हमारे ओम व्याष जी ने और ओम व्याष जी गुल्दस्था लेकर जनम दिन की बहुत सुबकामनाय लेकरके उनके पास गए और उन्होंने कहा कि एक गीत है इस गीत को आपको गाना है उन्होंने पूछा ये गीत कहा का है वे आबू का गीत है ये आपका बनाया हुआ गीत है उसके बारे में पूछा और फिर उन्होंने सहर स्विकार किया और पहला गीत गाया जो हमारे इस क्रम में आया नहीं तो इस मैं कुछ दूसरी ही लहजे में अपनी तरह से गाया करता था और गेत के बोल थे कैसे कहें बाबा मेरे मेरी तुम से कितनी प्रीत है कैसे कहें बाबा मेरे मेरी तुम से कितनी प्रीत है इस तरह से स्व्वर में गया करता था लेकिन इसको आशाजू ने कहां से कहां पहुंचा दिया बहुत ही उम्दा गीत बन गया और आज ये गीत मेरे उन प्रात्मिक और प्रारंबिक गीतों में से एक ऐसा गीत जो जंजंजन की जुबान पे आगया कहां से कहां पहुँच गया ऐसे से गीत को सुनिये और बाबा से मन की तार जोड लीजिये ये प्रीत उसकी कमाल की है क्या से क्या करा देती है और उस प्रीत का वर्णन नहीं परमात्मा की प्यार को कोई कैसे वर्णन कर सकता है वो समझाया नहीं जाता वो कही बताया नहीं जाता, उस तो अनूभो की चीज है और जिस ने परमात्मा के प्यार का अनूभो कर लिया तो तो गुड जाने और गुड की गोथरी डादे तो प्यारी साथियों, ऐसे गीतों को सुनिये और आनंद लीजीये इस गीत को संगेत बढ़ किया हम सबके प्रिय संगेतकार ओम व्याशी ने और इस गीतों के पूरे पीछे इसकी प्रिष्ट भोमे में सबसे ज़्यादा जो काम किया वो हम सब की प्रिय दैवी बहन दिव्या बहन जी ने और उनकी पूरी टीम ने ऐसे से गीतों को सेलेक्ट करके उनको ठीक कराके उनको सही किस कौन गाएगा कैसे गाएगे धुन बनवा करके ऐसे गीतों को देकर ब्रम्हक मारी श्री विश्विद्याले के उन तमाम गीतों मे से विशेश गीत बना दिया जो जंजन की जुबान पर चला आता है जो गली-गली में भजने लगा है तो प्यारे साथियों चलते हैं गीत और संगीत के सुहाने सफर में अगले पड़ा उपर बिके दिलेव जी नोङडा उत्तरप्रदेश से बहुती सुंदर से गीत की फरमाईश करते हैं और गीत के बड़े प्यारे से बोल है राज योगी बन के सीखो फूलों जैसा मुष्कुराणा बहुती सुंदर सा गीत है और गीत को सुनिये और राज योगी जीवन जेने की प्रेड़ना लिजे और राज योगी जीवन की विशेष्टा क्या होती है उसको समझ करके आत्म साथ करके अपने जीवन को अमर बना देजे राज योगी बन के सीखो भूलो जैसा मुस्कुराना राज योगी बन के सीखो भूलो जैसा मुस्कुराना गुण प्रभू के गुन गुनाना सब पे खुशियां तुम लुटाना राज योगी बन के सीखो भूलो जैसा मुस्कुराना जै परा जै सुख दुख संसार सागर की लेहर है साथ ही है भगवान तेरा तुझ को फिर कैसी फिकर है हास्ते हास्ते दर्द पीना दीनों को दिल से लगाना राज योगी बन के सीखो भूलो जैसा मुस्कुराना लाल बिछुडे शिव पिता से पास लाके तू मिला दे भूले जो मन्जिल दिखा कर फासला उनका मिटा दे प्रीत भर दिल में प्रभू की फ्रेम की जोती जगाना राज योगी बन के सीखो भूलो जैसा मुस्कुराना ओस से कब प्यास बुझती प्यास है ये विश्व सारा दूबती कश्टी है जग की तिन के का कैसा सहारा बन के खेवन हार नहीं आ पार है तुमको लगाना राज योगी बन के सीखो भूलो जैसा मुस्कुराना गुण प्रभू के गुन गुनाना सब पे खुशियां तुम लुटाना राज योगी बन के सीखो भूलो जैसा मुस्कुराना प्यारी साथियों सुना आपने राज योगी बन के सीखो भूलों जैसा मुस्कुराना गुन प्रभू के गुन गुणवाना सब पे खुशियां तुम लुटाना बढ़ा प्यारा सागीत इस गेत के गायक हैं सुप्रसिद पार्ष्व गायक महेंद्र कपूर जी जी हाँ, महंद्र करपूर जी ने ईश्वरिय विश्विद्याले के अनेक गीतों को गाया है इसके पीछे कारण ये है कि पंडित भरत व्याश जी जब साथ में थे उन्हों के तमाम गीत जो ब्रह्मा कुमारी ईश्वरिय विश्विद्याले के लिए उन्होंने बनाया कहते हैं मेहंद्र जी जब भी मौका मिले जरूर गाना और वही कारण था कि मेहंद्र कपूर जी ने इश्वरी विश्विद्याले के अनेक गीतों को गया और मेरा सोभागी रहा कि मेरा उस कालखंड में जन्म हुआ कि जब पंडित भरत व्यार्षी से मुलाकात हुई और हमा इस सवर को हम बच्पन से सुनते आए यह कभी नहीं सोचा था कि उन्परू भी मिलेंगे उनते सुनेंग उनकी बात को सुनेंगे और हमसे पराय कहा करते थे शाटिष जी गीत के पीषे क्या भाव है और बताते थे और मिलते थे तो कितने गीत अमर होगे ऐसे से गीतों के गायक अमर गायक मेंद कपूर जी ने इसको स्वर्पदान किया और इसको संगीत बद्ध किया है ओम व्याशी ने और राजयोगी जीवन का क्या लक्ष होता है और राजयोगी जीवन के लक्षन क्या होते हैं वो इस पकीत में वड़न किया जिसमे है जय पराजय सुख दख संसार सागर की लह रहे तो इसमें सब कुछ जीवन में जो भी स्थितियां आती है, परिस्थितियां आती हैं उनमें राजयोगी कैसे रहता है उन सब लक्षणों को वड़न किया गया है ऐसे से गीतों को सुनिये और राजयोगी बन करके अपने जीवन को योगी बना करके परमात्मा से संबन्द जोड़ करके संसार्थ सागर में रहते हुए भी कमलवत रहिए आनंद पूर्ण जीवन बिताईए और आपका जीवन भी राज योगी बनकर फूलों जैसा मुस्कुराता रहे यही मन की शुक्काम नहीं तो साथ्यों आईए अगले क्रम में बीके अभिजीर जी सिर्सा हर्याना से बहुत ही सुन्दर बड़े ही उंदा गीत की फरमाईश करते हैं और गीत के बड़े प्यारे से बोल हैं मन की आँखों नह देखा पास आकर आपके जिन्दगी का रंग सुनहरा हो गया है आपसे मन की आँखों नह देखा पास आकर आपके बहुत सुन्दर सा गीत है पहले सुनिए फिर आप कहिएगा कि वाह क्या गीत हैं ऐसे से गीत जो जिन्दगी के रंग को सुनहरा बना दे सच मुझ सुनिये देखिये और मुष्क लाते रहें मन की आँखों ने देखा पास आकर आपके मन की आँखों ने देखा पास आकर आपके जिन्दगी का रंद सुनहरा हो गया है आपसे मन की आँखों ने देखा पास आकर आपके सारती शिव साथ में सत्र की कत पर आपके का रहें सांत सुर में स्टेहते सांसों के सरगम का रहें पाओं धरती पर कहां आचल में है आकाश के मन की आँखों ने देखा पास आकर आपके कुछ में आपके बहरे अपनी दिन्दी आपके जीने का क्या अंदाज है अब हमारे भाग्य पर भगवान को भी नाज दे हम सितारे जग्रम गाते संग रुखानी चांद के मन की आखों ने हैं देखा पास आखर आपके प्यार ने बाबा तेरे जाने है क्या जादू किया जोती बिंदू रूप में दिखता हमें वहु रूपिया खेलते हम आपते जूले में जैसे हाथ के मन की आखों ने हैं देखा पास आकर आपके मन की आखों ने हैं देखा पास आकर आपके मन की आखों ने हैं देखा पास आकर आपके मन की आखों ने हैं देखा पास आकर आपके तो सुना प्यारे साथियों बहुत है सुन्दर सा गीत इस गीत को गाया है सुप्रसिद्ध पारशुगाई का आशा भोशली जी ने जी हाँ आशा भोशली जी ने हमारी सुर्य विश्विद्याले के कही गीत गाये हैं और उन गीतों को गवाने का उनसे मिलने का और उनको इस गाने के लिए प्रेजित करने का जो काम किया है जो सेवा की है हम सब के प्रिय भ्राता संगीत कार गायक और अध्भुत व्यक्तित के धनी भ्राता ओम व्यास जी ने जी ओम व्याश जी के लिए बार-बार ये कहता हूं कि सभी लोग जानते नहीं हैं लेकिन ओम व्याश जी भ्राता पंडित भरत व्याश जी के भतिजी हैं और उन्होंने राजस्थान के भजनों में राजस्थानी गीतों में बहुत अच्छी महारत हासिल की है और उन्होंने ब्रम्हकुमारी इश्वरिव विश्विद्यालय के सैकडों गेतों को संगीत बद्ध किया है गाया है और कुछ गेतों के रचना भी की है और अध्भुत व्रक्तित को धनी जो मस्ती परमात्म मिलन की और राज योगी बनने के बाद हुई और बाबा का बनने के बाद और आदरनी हम सब की पूर्व मुख्य प्रशाशी का विश्विद्याले की दादी प्रकाश मनीजी के संपर्क में आये और जो उनका प्यार मिला जो सनेह मिला उससे गदगद होकर उससे पुलकित होकर के उन्होंने अनेक गीतों की रचना कराई अनेक गीतों को तयार किया कई अल्बम है जो घ्राताओं व्याशी ने तयार किया उनमें से एक चुनिंदा ये गीत कि मन की आँखों नेह देखा पा मात्मा की आद्म बैठते हैं, मेडिटेशन करते हैं, ऐसे गीतों को बजा दीजिए और ऐसे गीतों से आपकी मन की तार स्वता ही परमात्मा से जुड़ जाएगी और जिन्दगी का रंग सुनहरा हो जाएगा. तो प्यारे साथियों, चलते चलते, गीत और संगीत का ये सुहना सफर अंतिम पड़ाव पर, बीके हंसराज जी, मंडी हिमाचल प्रदेश से, बहुत ही सुन्दर बड़े प्यारे से गीत की फरमाईश करते हैं, और गीत के बड़े प्यारे से बूल है, मधुबन में बाबा, तेरी याद आए, मन के गगन में, सब के नैन में, तुम ही तुम हो चाए, तुम ही हो समाए, मधुबन में बाबा, तेरी याद आए, तेरी याद आए. बहुत प्यारा साइगीत किस तरह से इसको संगीत में गीत में डूब करके गाया गया है और इसको सुनिये और आनन्द लीजिये और फिर इसके पीछी की कहानी आपको बताता हूँ मदूबन में बाबा तेरी याद आए मन के गगन में सब के नयन में मन के गगन में सब के नयन में तुमी तुम हो चाए तुमी हो समाए मदूबन में बाबा तेरी याद आए मदूबन में बाबा तेरी याद आए सब के लबों पर तेरा नाम आता हर मन मगन हो तेरे गुण है गाता जाने क्या है जादू तुम हो लगाए मदूबन में बाबा तेरी याद आए सुना जैसे बाबा आबू में आए प्रभू से मिले नविन रहा कैसे जाए मेरे पच्च कहकर गले से लगाएं मदूबन में बाबा तेरी याद आएं आखों में सबते हैं आशा की जोती मन में छलकते हैं खुशियों के मोती अलोकिक नजारा सुनाया न जाएं मदूबन में बाबा तेरी याद आएं मन के गगन में सब के नयन में मन के गगन में सब के नयन में तुमी तुम हो चाएं तुमी हो समाएं मदूबन में बाबा तेरी याद आएं मदूबन में बाबा तेरी याद आएं तु सुनाएं बहुत ही प्यारत सा उंदा सगीत मदूबन में बाबा तेरी याद आएं मन के गगन में सब के नैन में तुम ही तुम हो चाय तुम ही हो समय इस गीत को संगीत दिया है हम सब की प्रिय संगीत कार ब्राता ओम व्याश्जी ने और इसको स्वर्भी दिया है ब्राता ओम व्याश्जी ने और पूरे एपिसोड में जो भी आपने गाने सुने इन सब गान और उनके पूरे समोह को पूरे सेवा केंद्र के भाई बेहनों को जो राद दिन मिल करके ऐसे गीतों को चैन किया इन गीतों को कौन गायेगा उनको दिया गया पूरी मेहनत की गई और ये तैयार हो करके इश्वरिय विश्विद्याले के तमाम उन गीतों में बड़ी बहुत बहुत हिर्दे से धन्यवाद देते हैं जिन्होंने अमर गीतों की रचना करा करके हम सबको भी अमर बना दिया तो प्यारी साथियों गीत और संगीत के सुन्दर स्वर लहरियों के साथ ज्यान वर्धक, मनोरंजक, आनंद दायक ऐसे गीतों के सुन्दर सुहने सफर का यहीं पटाक्षेप करते हैं फिर मिलते हैं अगले अपिसोड में तब तक आप अपने चुनिंदा गीतों को हम तक पह कोन है रचनाकार, कौन है गीतकार, कौन है संगीतकार और कौन है भावनों से जोड़ करके हम सब की मन की तार को परमात्मा से जूड़ने वाले तो प्यारे साथियों सुनते रहिए देखते रहिए अपना मन पसंदीदा शो आपके फर्माईश मन तीव्र गती वाले वाहन के समान है परिस्थितिया, समस्याएं, बाधाएं, रुकावटे, मार्ग में गती रोधक, ब्रेकर के समान है विश्वास, आशाएं, उमीदे, इंधन के समान है धैर्यता, अनुभव है ड्रामा, नियती, पावर ब्रेक के समान है ग्यान, हेडलाइट के समान है यूग, क्लीन मिरर के समान है मूड, एसी और म्यूजिक सिस्टम के समान है उदास होना, अपसट होना, समस्या नहीं आदत है और आदत पदली जा सकती है समान अभ्यास है भगवान के साथ का अनुभव करो अपने पर गर्ब करो और मन रुपी सूपर वाहन को खुशी से मालिक आत्मा ड्राइवर बनकर ड्राइव करो आप निर्धारित समय पर मंजिल पर निश्चे ही पहुँच जाएंगे अपने आत्मा ड्राइवर वाहन को संगम युग में प्यारे बागा संगम युग में प्यारे बाबा हमें आक से बेहद प्यार मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला संगम युग में प्यारे बाबा संगम युग में प्यारे बाबा हमें आक से बेहद प्यार मिला मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला हमें आप मिली अब क्या चाहिए हमें आक से सब संसार मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला कभी मद में ठाना चित में ठाना भगवान हमें मिल जाएंगे वे वान बड़े बुधी मान बड़े सब ढूडते ही रहे जाएंगे हम धोले भाले बच्चों को हम धोले धाले बच्चों को शिव बोले नाक करतार मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला मिला हमें आक से बेहद प्यार मिला ँट डाले बाले प्यार मिला अपहार मिला स्वर्गिते सुखता हम जीने का आधार मिला आनंद किसी मा कहार भी खुशियों से भरा संसार मिला इस कुन प्यार के खिया से हम प्यार का सिंध अपार मिला हम आप से बेहद प्यार मिला संगम युग में प्यार बाबा हम आप से बेहद प्यार मिला हम आप मिले अब क्या चाहिए हम आप मिले अब क्या चाहिए हम आप से सब संसार मिला हम आप से बेहद प्यार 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 मिला आध्यात्म का महा आकाश है ये तरपंड है हर मन के विवाद का द्रिश्य है आत्मा और परमात्मा के समबाद का मानवता का होता है जिससे उद्धा यही रै सची गीता सार अंध्रकार से प्रकाश की ओर नमस्कार अंध्रकार से प्रकाश की ओर सची गीता सार इसकार करम में आप सभी का स्वागत है पर्मात्मा की खोज में मनुश्यों ने बहुत सारी आत्राएं की हर एक ने अपने अपने विचार से ये समझने का प्रयास किया कि पर्मात्मा कौन है, वो कैसे हैं, उनकी विशेष्टाएं क्या है मगर हम सब की ये जो अंदाजें हैं, वो अंदाजें ही रहे कि परमात्मा के बारे में हम सभी एक मत एक राय नहीं हो सके हम सब की अलग-अलग सोच और अलग-अलग विचारधारों के चलते आज परमात्मा का भी बटवारा हो गया है ऐसा लगता है क्या ऐसे में ये जानना जरूरी नहीं है कि अगर परमात्मा है तो उसकी सत्य पहचान, उसकी सही पहचान हम सब को मिले आज इस एपिसोड में हम इसी विशे पर बातशीत करेंगे हमारे साथ स्टूडियो में प्रमा कुमार प्रिश मोहन भाई है भाई सब आपका स्वागत है ओम शान्ति आज परमात्मा के बारे में जानकारी रखने के बारे में बात की जाती है तो लोग कहते हैं कि हर एक के अपने अलग-अलग भगवान है अगर ये सभी मानते हैं कि भगवान एक है तो ये बात बताने वाला एक बहुत ही सुन्दर गीत है तो उससे हम कारेक्रम के शुरू आपके हैं सिताराम सिताराम भज प्यारे तू सिताराम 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 भज प्यारे तू सिताराम इश्वर अल्ला तेरे नाम सब को सल्मत दे भगवान इश्वर अल्ला तेरे नाम सब को सल्मत दे भगवान रगुपति रागव राजाराम पतित पावन चीताराम हम सभी ऐसा मानते आए हैं कि परमात्मा पतित पावन है भग्त जन्य भी गाते हैं कि वो गती सदगती दाता है मगर ये गाते हुए भी शायद हम ये नहीं जानते कि वो एक परमात्मा आखिर कब आते हैं कब आकर गती सदगती करते हैं कब पतितों को पावन बनाते हैं और शायद ये बात नहीं समझने के कारण ही हमने पानी की नदियों को भी पतित पावनी कहा पर तो एक गंगा की बात होती थी अब तो लोग हर एक नदियों में स्नान करते हैं, समझते हैं कि हमारे पाप थूल जाएंगे फिर मंदिर में जाकर सीताराम की मूथती के आगे पतितपावन सीताराम भी कहते हैं तो प्रशन उठता है कि वास्तविक्ता में फिर पतितपावन है कौन कौन प्रमात्मा है वो का बाते हैं क्या इसकी पहचान हमें है यदि हम इस गीत को ही ले ले गांदी जी को ये गीत बहुत प्यारा था पहली लाइन में कह रहे हैं रगुपति रागव राजा राम अब हम जानते हैं कि प्रमात्मा राज नहीं करता वो तो राज भोग इत्यादी हर चीश से नहारा है तो ये किसी उस राजा राम की बाद की गई है जिसको प्रमात्मा ने पावन बना कर श्री राम राजा राम राज्य के राजा बनाया था अर्थात वो राजा राम पतेद पावन नहीं है लेकिन पतेद पावन कोई और है जिसने राजा राम को इस पावन राजगदी के मालिक बनाया था अगर इस गीत के एंड में देखें तो क्या कह रहा है इश्वर अल्ला तेरे नाम इसमें उसमें अन्य धर्मों को भी जोड़ लिया है सब को सम्मति दे भगवान अब यह नहीं कहा है कि सब को सम्मति दे राम तो भगवान कोई और हो गया इसलिए आप इसी में देखेंगे एक पतितों से पावन करने वाला एक पावन बनने वाला और जो बनाने वाला उसका परिशे ना तो वो राम है ना वो राम है बलकि भगवान कह दिया गया परिश्वर अल्ला कह दिया गया जिसके हमें एक नाम है आप कोई अन्य धर्म बाले जो मुसलिम धरम बाले हैं या स Ahí धरम बाले हैं वो तो किसी भी राम को प्रमात्मानी मनेंगे बहुवारनी मनेंगे इसलिए सच मुझज़ ए ये कन्फीजन है कि आखिर पतित पावं कौन है मुनों से समयते हैं कि हम पतित हैं हमें पावंझ बनना चाहिए prayer करते हैं आर्थी करते हैं इसलिए वो फिर सीथा राम को भी पतित पावन जाकर कहते हैं अब देखा जाए तो सिरी सीथा और सिरी राम के राम राज में जिसमें कहा गया है राम राजा, राम प्रजा उसमें कोई पतित होता ही नि उनकी मूर्थियों के आगे जाके कहते हैं पतित पावन, वो तो पतित पावन नहीं है, क्योंकि उनकी तो दुनिया ही पावन दुनिया है, फिर वो क्या करते हैं, पतित पावनी नदिया, गंगा कह दिया है, क्योंकि वो समझते हैं, बर्मात्मा ने ग्यान सुना करके पावन बनाया था तो ग्यान को अमरित कहा गया है तो इसलिए वो कहते गंगा तेरा जल अमरित इसलिए उन्होंने पहले गंगा को पतित पावने कहा था उसके लिए तो कहानी है बकाइदा कि शिव से गंगा निकली थी तो यो तो याद गया और फिर उसके बाद जैसे आपने कहा सा ये नदियां तो सत्यूग में भी वहती थे, उस समय तो कोई पते ताय नहीं, इनको पावन करने की दूरत पड़े, और जब आवी देश चातरा में जाते हैं, अन्ने देशों में भी उन्होंने नदियों को सरोबर पना लिये, महरेशस में जाएंगे, उसको पतित पावनी न कादी आदी, इसलिए उनको कंश्यूजन है, तो पहले सीता राम को कहते हैं, लादे शाम को किर नहीं कहते हैं, फिर उसके बाद वो नदियों को कहते हैं, फिर गुरू गसाईयों को भी पतित पावन मानते हैं, पीपल के पेड को, आउले को, तुलसी की भी पूजा करते है पतित पावन होंगे तो बहुत बड़ा confusion इस बारे में है कि परमात्मा कौन है और इन पतितों को कैसे पावन करता है ये बात तो सपष्ट है कि हम भटक रहे हैं ये कहते हुए कि पानी की नदियों के पास मंदिरों में जाकर तीर्थ यात्राओं हर एक से ये उम्मीद लगाकर हम चल रहे हैं कि हमारे पाप दूल जाएं हम पावन बन जाएं मगर अग नहीं हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि इन सभी चीजों से नहीं हुआ है अब तक तो कहिना कुछ ब्लेसिक फ्लॉव है और करने वाला भगवान को हम पतित पावन कह रहे हैं तो फिर वो कैसे करता है वो भी तो समझना पड़ेगा अब देखिए प्रमात्मा कही भारत में लेलो अनेक नाम है इश्वर है भगवान है प्रबू है हरी है अनेक नाम है तो प्रमात्मा तो एक है अगर नाम अनेक भी है लेकिन किसके नाम है उसके बाद हम कहते हैं अल्ला इसका मतलब यह हुआ कि उस एक को हम जानते नहीं अब अलग अलग तरीके से कहने से अलग अलग अमोशन व्यक्ति के अंदर पैदा होते हैं जैसे हम कहते है हरी, हरी का मतलब होता है दुख हरने वाला और सच मिल परमात्मा को ही दुख हरता सुख करता कहते हैं, सद्गती दाता कहते हैं, तो दुरूर सद्गती नहीं है, कुछ दुर्गती है तभी तो सद्गती दाता पकारते हैं, अच्छा कहा जाता है सादू, साद करते हैं सिद्धी के लिए सद्गति के लिए तो सौत अगना कर रहे हैं तो रिक टो है इसलिए पर्गवान कहता है कि आखिर कार एक धंग से आप देखेंगे सब उस्पिता को ही याद करते हैं परमात्मा को परमपिता सब करते हैं इसाय लोग सुप्रीम सोल कहते हैं मुसलमान लोग रुहानी रू कहते हैं रूहों का बाप मालिक तो परम पिता ही है जिसको सब लोग दुख में याद करते हैं सद्गती के लिए याद करते हैं मुक्ती के लिए याद करते हैं वो परमात्मा ही पतितों को पावन अवश कभी उन्होंने बनाया है कभी मुक्ति दी है तो वही आकर के अपना परिच्च बता सकते हैं क्योंकि सब मानते हैं आप देखेंगे जिशी मुनियों ने बहुत तपस्या की बहुत रिसर्च किया आखिर क्या कहा कि मुनुष आत्मा अपने आप कोई भी हो परमात्मा को नहीं जान सकती क्योंकि वो अलपग्य है परमात्मा सरवग्य है एक अलपग्य सरवग्य को कैसे जान सकता है यहां तक उन्होंने दिलील दिया कि मुनुष आत्मा तो अपने पिछले और अगले जर्मों को भी नहीं जानती, तो परमात्मा और उसके भेद को कैसे जानती, यनि सारे विश्व के सभी दुखों को हरने वाला परमात्मा ही हो सकता है, तो कि परमात्मा ही विश्व का रिचेता है, ने विश्व का रिचेता है, विश्व परिवर्तक है, द करता, उसकी सद्गती हो जाती है, ऐसा नहीं है, क्योंकि परमात्मा की करतब इसके लिए है, जैसे संसारिक पिता अपने परिवार का इसुख देखता है, लेकिन एक सिटी फादर जिसको मेर कहते हैं, उस सारे शहर की बात देखता है, इसी परकार से हम फादर आपदी नेशन कहते हैं, वो सारे देश का देखता है, अगर कोई पेगंबर या धरम सापक है, वो अपने सारे धरम वालों का देखता है, लेकिन सब का दुख ठरने वाला एक परम पिता, जो कहा जाता है, पिताओं का भी पिता है, गुरूं का भी गुरू है, दिवों का भी तेवा है, व परमात्मा को जब हम जानते हैं कि वही आकर दुख को हरता है और सुख दाता है। मगर हम परमात्मा को ये भी जानते हैं कि परमात्मा निराकार है। तो वो किस माध्यम से कैसे आकर इस दुख की दुनिया को बदल कर सुख की दुनिया करते हैं। कैसे दुख धर कर सुख देते हैं, किसके माध्यम से देते हैं, कौन उनका साकार माध्यम है? यही मुख्य बात है, जो जानने की है, जिसको जानने से, व्यक्ति जब धर्ती पर पर मातमा आते हैं, उनको पहचान लेता है, और ना जानने से, उनको सामने होते भी नहीं पेचानता फर्क यह है हम सब जानते हैं कि सभी आत्मा है चाहिए वो देवताओं की आत्मा हो गुरुओं की हो, सधारन हो विग्यानिकों की हो वो धरती पर आकर अपना श्रीर धारन करके पाड़ बजाती है लेकिन परमात्मा अपना श्रीर धारन नहीं करते है क्योंकि परमात्मा भी अगर जनम मरन में आजाए दुख सुख में आजाए तो फिर जनम मरन के चकर से दुख से चुड़ाने वाला कौन हो सकता तो स्वेमी चकर में आजाए तो धारन के तोर पर पैगंबर जिसको हम कहते हैं, मेसेंजर आते हैं, धरमस्ताफन करते हैं, तो वो भी इस गति सद्गते नहीं करतें क्योंकि अपना श्रील-धारन कर लेते हैं, वो भी यहां आकर कर्मों के हिसाब में आ जाते हैं हरा आत्मा ऐसे तो पर्म धाम से तो नहीं और शुद्धी आती है उपतित होती है लेकिन क्योंके जनम मरन में आते हैं करम के हिसाब में आ जाते हैं तो फिर वो यहीं रह जाते हैं तो पर्मात्मा अपना श्रीर धारन नहीं करते हैं और हर जगा लिख जिसमें भगवानों वाच कहा गया और किसी गरंथ में तो ये कहा है नहीं भगवान ने कि मैंने आके ये सुनाया रिशियों मुनियों के गरंथ कहे जाते हैं तो उसमें भगवान कहते हैं कि मैं सधारन मनुश्यों की तरह जनम नहीं लेता हूं मैं एक दिव और अलोकिक रिती से जनम लेता हूँ मैं परकिर्थी को अधीन करके आता हूँ मैं परकाय परवेश करता हूँ शौट में कहें जो आम दुनिया समझती है तो मैं अवतार लेता हूँ अन्य सभी जनम लेते हैं परमात्मा अवतार लेते हैं अरवतार कार्थ क्या होता है कि परमात्मा अपना श्रीद धारन ना करके क्योंकि जो अपना श्रीद धारन करेगा माता से जनम लेगा फिर शिश्यू के तोर पे माता पिता से पालना लेगा उसका तो असाब जुड़ गएगा अब परमात्मा को बच्चे के रूप में आने की ना तो अवशकता है ना वो आ सकते है अब बच्चे के रूप में परमात्मा आ जे तो हम क्या बाल कृशन तो कह सकते हैं उसको परम पिता या बाबा तो नहीं कह सकते ना बच्चे को फिटी नहीं बैटेगा इसलिए परमात् पर्वेश करता हूं अर्थाथ अन्य किसी आतमा के शरीर जो होता है सिरीर रूपी रत में पर्वेश करके मैं ग्दान सुनाता हूं सा उसका जया अब प्रशन उड़ता है कि परमातमा का वास्तवित परिचे का है तो जो परसित्ध पर्म्परा चली आती है वो लोग कह देते हैं ये तो मानते हैं कि शिव परमात्मा है नाम के तौर पर सारे भारत में शिव को ही परमात्मा मानते है और कहते हैं शिव परमात्माने नमे या ओम नमे शवाय या सत्यम शिवम सुंद्रम परमात्मा ही सत्य है लेकिन उस शीव का सुरूप क्या है तो जो निराकार है अब वो धर्ती पर आये तो कोई आकारी या साकारी रूप धारन किया आम तोर पे दो तीन बाते कहते हैं एक तो वो यह कहते हैं कि शंकर और शीव यानि शंकर को शिव मान लेते हैं तो कि शिव निराकार के मंदिर होत तो जोती लिंग मठ कहा जाता है. मुर्ती चाहे पत्थर की हो, चाहे बरफ की बनी हुई हो, मार्बल की हो, या सोने की हो, हीरे की हो, सोमनात में, हीरे काशिव होता था, परकाश्ट तस रूप को परकड करने के लिए, लेकिन निराखार है, इसलिए वो शिव शंकर भोले नाथ कहा देते है यह शिव को शंकर जी से मिला देते हैं लेकिन शंकर परमात्मा तो उसको कोई नहीं कहते है शंकर को तो महा देव कहा जाता है यह देवताओं में सुक्षम महान देवता है इसलिए शंकर भी शिव नहीं है फिर दूसरी तो सर्वगुन संपन है, सज्यू के विष्व महाराज कुमार है, और उनको दिखाया भी जाता है, कि सागर के अंदर परले के बाद, जब नया विष्व रुपी वरिक्ष उत्पन होता है, तो पीपल के पत्ते पर वो अंगूठा चूचते हुए आ रहे है, दिखाया जाता ह और वो विष्व के महाराज कुमार है, जो महाराजन बनते हैं, तो परमात्मा तो जैसे हमने पहले कहा, राजा बनते ही नहीं है, अब श्री राम भी नहीं है, जैसे हमने वर्नन किया, तो ना परमात्मा शंकर है, ना स्री कृष्ण है, ना स्री राम है, जो पॉपुलरली म बाओना सgewाड़ को dunno, तो हमने स्रीक्रिशन, के नौप में ऊकर यग कर जाता हूँ, इसरीक्रिशन के रूप में आकर यग रचा है। साफ साफ लिखा हुआ है कि ब्रह्मा जी ने या गिरचा जिस से ब्रह्मन और देवता उत्वन हुए और उन्नती को पाए विर्दी को पाए अब वो ब्रह्मा कौन है क्या ब्रह्मा परमात्मा है नहीं ब्रह्मा एक सधारन बेखती है और ब्रह्मा जी को आप देखेंगे दिखाया गया है अन्य किसी देवता को आप देखेंगे कि किसी को बज़रक के रूप में ओल्ड एजिट परसन ने दिखाया गया रिशी मुनियों को दिखाया गया लेकिन रिशी मुनि जो दौपर में हुए इसलिए भगवान कहते हैं कि मैं ब्रह्मा नहीं है। ऐसे नहीं कि ब्रह्मा के मुख से गया निकला कुना ब्रह्मा निकले ऐसा नहीं है जो मैं нашा्ता कि striking कि रौभाई गया की देवता क्याम सुनाता है। अर्थास परमात्मा सुनाने वाला परमात्मा है लेकिन सुनने वाले जो हैं वो सधारन आत्मा हैं जिनको भगवान ब्रहमा के मुख से ब्रह्मन कहते हैं हम सब जानते हैं ब्रह्मन लोग मानते हैं हम ब्रहमा के मुख से निकले थे लेकर मुख द्वारा आग्यान सुनाकर परमात्मा ने मुनिश्यों को आसुरी संसकार से ईश्वरी संसकार वाले बनाया। यह नहीं जाएंत रहा है। यह बात तो एक तरफ है कि इस बहारे में हमें पूरा ग्यान नहीं है, पर्मात्मा कौन है, उसके करतव यह क्या है, वह क्या बात है। आज importantes dalam foreign और भी ऐसे भी लोग हैं जो अपने आपको गुरू, गुरू कहलाने वाली लोग हैं। तू एसे में उन के लिए क्या कहा जाए ? अगर वै होता तो सत यूभ और तो कलए Yugg है एक कली यूग के लिए क्या कहा जाता है ? जूटी माया, जूटी काया, जूटा सब संसार, आज सचमुच ऐसे लोग हैं, जोसे हम को शिवाहम कहते हैं, भगत लोग कह रहे हैं, ओम नमेश वाय, जो मैं शिव के आगे नमन करता हूं, शिव परमात्माए नमेश, शिवाय नमेश, और एक दूसरा वेक्ति कह रहा है, श आखिर कार उसको भी कोई उल्टा ग्यान होगा, अब आप देखिए कि मनुष्यों ने जब परमात्मा को नहीं जाना, तो कहना शुरू कर दिया आत्मा ही परमात्मा, क्योंकि परमात्मा ने कहा कि मैंने मनुष्य आत्मा को अपनी च्वी में रचा था, यानि देवताओं क ने रूप में रचा था, wam ने देवता की दुनिया बनाई, और देवताओं को हम लोग भगोती बगवान कहते हैं, अगर बगवान का साकार रूप देखना हो, तो देवता ही डेखते हैं, आत्मा को तो जानते ने, आज भी मंδर में देवताओं को जा कर जा कि बगव आत्मा का अंश है, अब क्योंके आत्मा ये परमात्मा का अंश है, आत्मा भी शुद्ध होगी, परमात्मा के समानी होगी, तो आत्मा ही परमात्मा है, जब ये मानना शुरू किया, तो मनुश्ता ने कहना शुरू कर दे शिवो हम, अच्छा गुरू भी बन गए, क्योंके प जैसे हमने कहा, ना शंकर जी परमात्मा हैं, ना राम जी परमात्मा हैं, ना क्रिशन जी परमात्मा हैं, तो जो व्यक्ति शिव कह रहा है, कह तो रहा है, क्या सब, वो कह सकता है, कि मैं सभी आत्माओं का सारी सुष्ट्री के आत्माओं का परंपिता हूँ, नहीं, तो शिव मुसल्मान लोग तो ऐसे व्यक्ति को काफर कहते हैं, इसलिए लिमिटेशन है, उसने जनम लिया हुआ है, प्रित्यू को भी प्राप्त होगा, आज की दुनिया का दुख सुख भी सहन करता है, मान लिजे शिवो हम कहने वाले के देश महरत को एक आ जाए, या करोना फैस ज्यानता के कारण लोग ऐसा कहते हैं, इस बात्चीत से यह तो स्पष्ट हो रहा है कि हम परमात्मा के वास्तविक सत्यस्वरूप को नहीं पहचानते, परमात्मा अकेले दुख हरता सुख हरता है, वही सभी मनुश्यात्माओं के पिता हैं, परम पिता हैं, कोई भी जो हमने की सुना, आकिल में क्या कह रहे हैं, कि सब को सन्मती दे भगवान, सन्मती अर्थाद श्रीमत, तो कहा जाता है, परमात्मा ने श्रीमत गीता सुनाई थी, तो खुद ही कह रहे हैं, कि परमात्मा आकर तुम ही सब को सन्मती देते हैं, बिल्कुल परमात्मा को कहते ही है कि सनमत ही दो तो वो देने के लिए आते भी हैं बाचीत के लिए और भी सवाल है मगर आज समय इतनी ही इजाज़त देता है तो यहां विराम लेंगे अगले एपिसोद में कुछ और विश्यों पर आपके साथ चार्चा जारी रखेंगे आज आप आए समय निकाला इसके हम परमात्मा को बुलाते हैं कि सब को संमत ही दे घगवान तो वो संमत ही देने के लिए आते हैं जब तक परमात्मा आकर अपना परीचे नो दे तब अव्यक्त शिक्षाओं का अन्मूल ये खजाना हर दिल पे लिख दिया है हर दिल पे लिख दिया है जिन्दगी का अफसाना अमूल ये रतन अमूल ये रतन ये श्रंखला सर्व आत्माओं के पेता परमात्मा शिव के द्वारा उचारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है आउम शांती गॉर्लिवर्ट स्चूडियो द्वारा प्रस्तत अमूल नेरतन में आप सभी का हारदिक स्वागत है पढ़ाई हो या जीवन परिक्षाएं हर एक के सामने आती है और इन परिक्षाओं में पास होने की विधी वह हमारी आंतरिक स्थिती के आधार पर ही हमें माक्स मिलते है इश्वरिये पढ़ाई में फुल पास होने की सहज विधी क्या है आज हम इश्वरिये महावाक्यों द्वारा जानेंगे और इन महावाक्यों के इस पश्टी करण के लिए हमारे मध्ये है प्रजापिता ब्रमा कुमारिस इश्वरिये विश्विद्याले के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदर्निये राजुभाई सहब फैस अब आपका आज के एपिसोड में बहुत वस्वागत है फैसर वाज हम बात करेंगे दो माई 1982 के महावाक्यों पर इसका टॉपिक है विशेश जीवन कहानी बनाने का आधार सदा चड़ती कला प्रमात्मा कहते हैं जैसे बहुत काल की चड़ती कला का बहुत काल ऐसी शक्तिशाली स्थिती का अनुभव करते हैं ऐसे चड़ती कला के बाद फिर उतरती कला होने से स्वतह्य और सहज यह अनुभव नहीं होते लिकिन विशेश अटेंशन विशेश महनत करने के बाद यह सब अनुभव करते हैं सदा चड़ती कला अर्थात सदा सर्व प्राप्ति को पाई हूई मोर्थी और चड़ने के बाद उतरने और फिर चड़ने वाले गवाई हुई वस्तु को फिर पाने वाले ऐसे उतरने चड़ने वाली आत्माई अनुभव करती है कि पाया था लेकिन खो गया बैस बैसा सबके साथ होता है कि अक्सर इंसान एक बहुती उची सिदी को प्राप्त कर लेता है, फिर किसी कारण वश उतरती कला में आ जाता है उसको फिर महनत का अनुभो होता है, बार बार कोई चढ़ाई चढ़े और फिर उतर जाए, फिर नीचे आ जाए, तो उसको चढ़ने में भार बार थकान होगी, अनुभो महनत का अनुभो होगा, परमात्मा कहता है उसको लगेगा, कि मैंने बहुत कुछ पाया था, लेकिन ग इसा वार हुआ, पिछलना हिसाब किताब सामने आया, चठती कहला से एकटम नीचे अगर अगर गया, और फिर से चछपना सुरो किया, तो नimiento है, वो याद तो आएगा कि मैं कितनी उच्छी इस्थिति थी, हमाई कहां एक नीचे आ गया अगर झाल फिर से एक एक इक शपना अगर यह बार बार चलता है तो बहुत थकावट और महिनत कान बहुता है परमात्मा चाहते हैं कि मेरे बच्चे जब उचे ही पर आगे जब उची स्थिति बना ली तो बार बार नीचे की और देखें भी ने और गिरें भी ने उसके लिए attention रखना पड़ेगा अगर attention रहता है तो फिर चठती कला इस्था ही रह सकती है और चठती कला पिर उटती कला में बदल जाएगी नहीं तो फिर गिरती कला की ओर हम चले जाएगी प्रमात्मा कहते हैं कि पाने के अनुभवी होने के कारण फिर से उसी अवस्था को पाने के बिना रह भी नहीं सकते इसलिए विशेश अटेंशन देने से फिर से अनुभव को पा लेते हैं लेकिन सदाकाल और सहज की लिस्ट के बजाए दूसरे नंबर के लिस्ट में आ जाते हैं, पास विद आउनर नहीं लेकिन पास होने वालों के लिस्ट में आ जाते हैं। तो पहली लिस्ट से निकल गया, पास विद आउनर की जो पहली लिस्ट है, उसकी बजाए वो पहले चड़ करके फिर नीचे आया और फिर चड़ा, भले वहीं तक फिर पहुंच जाए, लेकिन वो पास विद आउनर की लिस्ट से सेकेंड नंबर की लिस्ट में चला जाएगा पास हो जाएगा पास हो सकता है महिनत करे अटेंशन रखे तो लेकिन एक बार चड़ करके अगर गिर करके फिर चड़ेगा तो पहली लिष्ट से दूसरी लिष्ट में चला जाएगा प्रमात्मा कहते हैं कि अपनी जीवन कहानी को सदा उन्नती की और बढ़ने वाली सर्व विशेष्टाउं संपन सदा प्राप्ती स्वरूप ऐसा श्रेष्ट बनाओ अभी अभी उपर अभी अभी नीचे वा कुछ समय उपर कुछ समय नीचे ऐसे उतरने चड़ने के खेल में सदा का अधिकार छोड नहीं देना तो कि इसके लिए फुल अटेंसन रखना पड़ेगा माया बीच बीच में चांस लेती है इसमें उसको भीट से होती है कि यह बहुत आगे बढ़ गया है कहीं न कहीं से किसी न किसी रूप में पीचे रखेलने की कोसिस करेगी परमात्मा कहते हैं अगर आपका रहेगा तो आप सदा काल के लिए उस एक रस इस्तिती में चड़ती कला में रह सकेंगे अगर बार बार नीचे आए फिर उपर चड़े फिर नीचे आए तो कमजोर पड़ जाएंगे सक्ती हीन हो जाएंगे परमात्मा तो चाहते हैं जो मेरे बच्चे एक बार पुर्शार्थ करके अच्छे से अच्छी उंची इस्तिती बना लिया वो बार बार नीचे उपर ना है सदा उसी इस्तिती में इस्तित रहें तो पूरा अधिकार मिल जाएगा वो चड़ते कला का अच्छा अनुभो करते रहेंगे तो सब परमात्मा कहते हैं कि उतरने की परिस्थितियां परिक्षाएं तो सब के सामने आती हैं बिना परिक्षा के तो कोई भी पास नहीं हो सकता लेकिन एक परिक्षा में साक्षी और साथी पन की स्मिती स्वरुप द्वारा फुल पास होना वा पास होना वा मजबूरी से पास होना इसमें अंतर हो जाता है इस ग्यानमार्क के अंदर परिक्षाएं आना तो स्वभावी कर आनी भी है वैसे भी पढ़ाई की परिक्षा नहो तो मैंने कहां तक पढ़ाई की है, कितने नंबर में मैं पास हो सकता हूँ, बिना परिक्षा के उसका क्लास भी आगे नहीं बढ़ता, उसको अपनी पढ़ाई का पता भी नहीं चलता है, तो परमात्मा कहते हैं, इस ग्यान मार्क के अं वो परिक्षाएं आई लेकिन परिक्षाओं के उसने परवाह नहीं की, डिस्टर्ब नहीं हुआ, बात आई और पूरी हो गई, क्योंकि बाबा का साथ और इस्थिति साक्षी है, तो हिसाब किताब जैसे कोई भी आए, वो सहज रिती से पूरा किया और फिर अपनी इस्थित में इस्थित हो गया, तो वो नीचे उपर किस्थिति नहीं है, वो उची इस्थिति है, तो बाबा कह रहे हैं कि सब के आगे, हर ब्रामानात्मा के आगे परिक्षाओं आती हैं, तिन वो परिक्षाओं कितना किसको हिलाती हैं, कितना समय लेती हैं, वो नंबर बार बन जात तीसरा कोई छोटी सी बात को ज्यादा सिम्रण, बर्णन और वातावरण में फैलाए, इससे भी छोटे को बढ़ा कर देते हैं, और कोई फिर बड़ी बात को भी चेक किया, और साथ साथ चेंज किया, और सदा के लिए कमजोर बात को फुल स्टॉप लगा देते हैं। यही अंतर पढ़ जाता है कि कोई कोई हैं इनके पास बखुत बड़ी बड़ी बाते आते हैं, लेन बाबा के साथ से उसको एकदम छोटा बना देते हैं, उसको परवा नहीं करते हैं, और कोई हैं उस छोटी सी बात को सोच करके, इधर उधर वानन करके वातावरण में फैला और खतम हो गई जा उनके मार्स नंबर वन में चले गए लेकिन अगर कोई ने चोटी सी बात को बड़ा बना दिया इधर वानन किया उधर वानन किया उधर वायू मंदल में बात पहला दी तो उनको महनत भी लगती है और के मार्स भी कम हो जाते हैं इसले परमात्मा हम सब क कोई भी बड़ा पेपर भी आए उस बड़े पेपर को अधिक नहीं सोचो उसको हल करके छोटा बना दो कुछ नहीं है पार हो जाएंगे तो जिसने इस तरह से इस बिधी से परिक्षाओं को पास किया उनकी सदा एक रस अवस्ता और चड़ती कला की अवस्ता रहती है और इसने सोचा बढ़ा किया चोचो उसके छोटी सी बात को भी बढ़ा दिया वो पीछे के नंबर में चला जाता है बिलकुल परमाताम से कहते हैं कि फुल स्टॉप लगाना अर्थात फिर से भविश्य के लिए फुल स्टॉप जमा करना आगे के लिए फुल पास के अधिकारी बनना तो ऐसे बहुत काल की चड़ती कला के तकदीरवान बन जाते हैं यह प्राक्टिस करना जाहिए कोई भी बात हो गई मानलो बीत गई हो गई तो बार उसे अस्टॉप लगाना ही प्रमात्मा कहरें तो पुल स्टॉप जमा करना हमारे पास सर्प सक्तिं आप जमा हो जाएंगे लेकिन अगर हम उस बीति को बार बार चिंतन मेलाते हैं तो जो किताब के कारण किसी भी तरह से हो गई उसको बार बार सुमिरण न करें चिंतन मेलाएं पुलिष्टाप और जब फुलिष्टाप लग गया कि आगे के लिए संकल्प नहीं होगा फिर से नहीं होने देंगे अटेंशन रखेंगे तो फुलिष्टाप फिर से जमा हो परमातना कहते हैं कि जसे कोई की जीवन कहानी विशेश प्रेरणा दिलाती है उच्छ सहा बढ़ाती है हिम्मत बढ़ाती है जीवन के रास्ते को सपष्ट अनुभव कराती है ऐसे आप हर विशेश आत्मा की जीवन कहानी अर्थात जीवन का हर कर्म अनेक आत्माओं को ऐस सब के मुक से मन से यही आवाज निकले कि जब निमित आत्मा यह कर सकती है तो हम भी करें, हम भी आगे बढ़ेंगे, हम भी सभी को आगे बढ़ाएंगे, ऐसी प्रेरणा योग के विशेश जीवन कहानी सदा बनाओ. कई ऐसी महानात्मा हुई हैं, जिनकी जीवन कहानी पढ़ करके लोग बहुत कुछ प्रेनाय लेते हैं, बहुत कुछ आगे बढ़ते हैं. परमात्मा कहते हैं, उनकी जीवन कहानी से लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलता है. हम सब भी अपनी जीवन की ऐसी कहानी बनाएं, जो हमारी कहानी को, हमारे जीवन को देख करके लोगों को उमंग आए, आगे बढ़ने की प्रेणा मिले को सीखें, तो परमात्मा कहते हैं, आज भी कई बड़ी निमित जो हमारी दादियां हैं, बड़े हैं, उन्होंने ऐसे कर्म किये हैं, ऐसी पेपर्स को सहज पार किया है, जो उनको देख करके लोगों में शक्ती आजाती है, कि जब हमारे बड़े भी, हाज कोई बीमारी का पेपर आया, कोई आर्थिक पेपर आया, हर एक के सामने पेपर आये हैं, तो उस पेपर में उन्होंने कैसी एक्तम निश्चिन्त हो करके उस पेपर को पार किया, कभी में नहीं आई, हुआ है उसको बड़ी सहेज रिती से, योग युक्त हो करके इसे सूली को भी काटा बना करके एकदम पार कर लिया, तो परमात्मा कहता है, जो उन्होंने अपनी जीवन कहानी बनाई, उसको देख करके कई आत्मों को प्रेणाय मिल रही हैं, तो आप बच् अस्तव में ब्रम्हा कुमार और ब्रम्हा कुमारी कहलाते तो सब हैं, लेकिन अंदर में वह स्वयम महसूस करते हैं, कि हम प्रत्यक्ष फल खाने वाले नहीं हैं, महनत का फल खाने वाले हैं, यह भी अंतर है ना, कोई प्रत्यक्ष फल खाने वाले हैं, और कोई महनत का फल खाने वाले हैं बहुत महनत की आवश्यक्ता नहीं है सिर्फ द्रण संकल्प और श्रीमत इसी आधार पर हर संकल्प और कर्म करते चलें तो महनत की कोई बात ही नहीं इन दोनों ही आधार पर न चलने के कारण जैसे गाड़ी पटरी से उतर जाती है फिर बहुत मुश्किल होता है कोई जरा भी अच्छा काम कर लो तो तुरंत दुआयं मिलती हैं खुसी कानभव होता हलकेपन कानभव होता सहज योग लग जाता बढ़ा आनंद में जीवन हो जाता लेकिन कई हैं जो पृत्यक्षफल खाने की वज़ाएं महनत करते हैं परमात्मा कहते हैं इस संगम यूगी जीवन में ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारियों को कोई भी परकार की महनत का अनुभव क्यों महनत नहीं करने क्योंग बाबा आपको मिला हुआ है सुयम भगवान मिला है और भगवान मिलने के बाद भी अगर कोई बच्चे महनत करें तो कारण क्या ये दो कारण अंडरलाइन करें कोई न कोई संकल्प में कमजोरी है एक तरफ हमारे संकल्प अगर सकती साली हैं द्रण हैं तो महनत नहीं होगी संकल्पों में द्रंटा लाएं और स्रीमत की पटरी इपर चलते चलें जो स्रीमत की पटरी से नीचे उतर जाता है अपनी मनमत या परमत के परभाव में आ जाता है उस आत्मा को कहीं न कहीं मेहनत करनी पड़ती फिर से चढ़ना पड़ता है इसलिए परमात्मा कहते हैं ये दो बाते हैं अगर ध्यान पर रहती हैं तो इस ब्राम्भन जीवन में किसी भी प्रकार की मेहनत नहीं है परमात्मा हम से कहते हैं कि तीन धर्म साथ साथ स्थापन हो रहे हैं ना ब्राम्भन, देवता और शत्रिये तो तीनों ही प्रकार के दिखाई देंगे ना। कईयों का तो जन्व ही बहुत महनत से हुआ है और कईयों ने बच्पन से ही महनत करना आरंभ किया है। यह भी भिन भिन तकदीर की लकीरे हैं। कोई से पूछेंगे तो कहेंगे हमने शुरू से कोई महनत नहीं की। श्रीमत पर चलना, योगी बनना है, यह स्वतह लक्ष स्वरूप हो गया, ऐसे नहीं अलबेले होंगे, लेकिन स्वतह स्वरूप बन करके चलते हैं। श्रीमत पररीयादा श्रीमत पालन कर थीता शवरू हो, दिर नहीं थीता हुभान थीता है। उस पर नहीं चलते हैं, कहीं न कहें, अपनी बुद्धी की मत या कोई व्यक्ती की मत के प्रभाव में आकर के चलते हैं, इसलिए उनको महनत का अनुबह होता है, जो आत्में बहुत सहेज रिती से, नेचुरल स्री मत का पालन करती रहती हैं, उनको कोई महनत नहीं लगती है, ऐसे सहेज योगी जीवन है, कोई महनत है ही नहीं, लेकिन जहां पर स्री मत का उलंगन हुआ, जहां पर कहीं भी अपनी बुद्धी की मत मन मत को एड़ कर लिया, वहां पर महनत का अनुबह होता है, तो हमें चेक करना चाहिए, कि हमारा जो मार्ग है, हमारी जो जीवन चल हैं, कि अब महनत का ना बंद करके, एक सहेज योगी जीवन का अनुबह करो, और उसके लिए बुही विदिया है, संकलप में द्रंता रखो, और स्रीमत को सिधा ही पालन करते चलो, जो स्रीमत की रेका है, उस पर चलते चलो, और इसी आधार पर हम देख सकते हैं, कि हमारा भविष्य जो प्रालब्ध है? वो क्या होने वाली है? कि तीन धर्म इस्थाड़न हो रहे हैं, कोई ब्रामात्मा कहते हैं कि अल्बेले भी महनत नहीं महसूस करते हैं, लेकिन वह है उल्टि बांत, उसका फिर भविष्य नहीं बनता है, बाप समान प्राप्ति का नहीं करते हैं, बकि जन्म से अलबे ले, बस खाया, पिया और अपनी पवित्र जीवन बिताई, नियम प्रमाण चलने वाले लेकिन धारणा को जीवन में लाने वाले नहीं, उनका भी यहां नेमी नात के रूप में गायन होता है, तो कहीं सिर्फ नेमी नात भी हैं, योग मे क्लास में आएंगे सबसे पहले, लेकिन पाया क्या, कहेंगे हां सुन लिया, आगे बढ़ना बढ़ाना, वह लक्ष नहीं होगा, सुन लिया, मजा आगया, ठीक है, आया गया, चला खाया, ऐसे को कहेंगे नेमी नात जो रेगुलर पंचुल समय पर मुल्ली में पहुंच जाते हैं, लेकिन वो उमंग उसा खुद भी रहें, दूसरा का भी उमंग उसा बढ़ाएं, कुछ और नमीनता करें नहीं, जैसे हैं वैसे ही चल रहें, नियम का पूरा पालन करते हैं, ब्रह्मचरी में भी रहते हैं, काटबान भी सुद थि, रीगुलर भी हैं, लेकिन जो उमंग उसा है, जो दूसरों की सेवा हो तो अइसे लगे कि हम तो उड़ रहे हैं, चल रहे हैं, ऐसी जीवन का भी नही शुद नहीं करते हैं, जैसे हैं ठीक है, मौझ में है, खुस है, परमात्म कय productivity उ जा पहर निकल उमंग उस सामे रहो, सदा आगे बढ़ो और दूसरों को बढ़ाओ नियमी नात नहीं बनो नए तो गायन तो नियमी नात का भी है मारे दिलवाड़ा मंदिर के अंदर एक मुर्ती के उपर नियमी नात भी लिका हुआ है उनका भी गायन है तो परमात्मा कहते हैं नियम का पालन किया उसका गायन तो हो जाएगा लेकिन आपका जो पद है उस पद का आधार है सदा जीवन में चर्थी कला हो, आगे आगे बढ़ने का अनुभा हो इसने जहां हैं वहीं ठहरे हुए हैं तो ठहरे पानी के अंदर तो बद्बू हो जाती है इसलिए सदा आगे बढ़ना चाहिए आगे बढ़ते हैं और परमात्मा में से कहते हैं कि ब्रम्भा बाप की यही जन्म के पहले दिन की आशा थी कौन सी? सदा यह फखर और नशा रहा कि मैं भी बाप समान जरूर बनूँगा आदी के ब्रम्भा के बोल याद है आ रहा हूं समा रहा हूं यही सदा नशे के बोल जन्म के संकल पुरवाणी में रहे तो यही आदी के बोल अब कारे समाप्तकर जो लक्षे रखा है उसी लक्षे रूप में समा गए से बोल रही थे और लास्ट में क्या देखा बाप समान व्यक्त के बंधन को कैसे छोड़ा साप के समान पुरानी खाल छोड़ दीना और कितने में खेल हुआ घडियों का ही खेल हुआ ना इसको कहा जाता है बाप समान व्यक्त भाव को भी सहज छोड नश्टो मोहा स्मृती स्वरूप ये ब्रह्मा बाबा के जीवन का प्रेक्टिकल अनुभो था जिस दिन सिव बाबा मिले निश्चे हुआ उस दिन यही संकल्ब था कि मैं आपके पास आ रहा हूं आपके समान बन रहा हूं और उसी लक्ष को लेकर के बाबा आगे बढ़ते थे पता नहीं था कि मैं उनके समान बन जाओंगा लेकिन जैसे वो भावी बनी हुई थी वही संकल्ब उनको कीच रहा था और उसी अनुसार पुरसार्थ करते करते जब वो संपन बने कर्मातीत बने 18 जन्वरी को जब यह भौतिक दी का त्याक किया तो ऐसे ही गए जैसे मैं समा रहा हूं उनके समान बन गया हूं एक सेकेंड में जैसे कुछ घड़ियों का ही खेल हूं जरा भी कोई तकलीफ नहीं हुई जैसे साप अपनी केचवे खाल को छोड़ता है ऐसे ही सरी रूपी देश को छोड़ करके बिल्कुल आत्मा बाबा में समा गई समान बन गई तो जो पहला लक्ष आदी का था उसी का ही प्रत्यक चरूप अंत समय में उन्होंने करके दिखाया सब के बीच में होते हुए नश्टमोहा कोई भी व्यक्त भाव नहीं व्यक्त भाव नहीं कोई ने खीचा अपनी तरफ नहीं सेकेंड में आत्मा और करके उनके समान बन गई श्री बाबा के समा गई तो परमात्मा क से कहते हैं कि यह संकल्प भी उठा, मैं जा रहा हूँ, क्या हो रहा है, बच्चे सामने हैं लेकिन देखते भी नहीं देखा, सिर्फ लाइट माइट समानता की दृष्टी देते, उड़ता पंची उड़ गया, ऐसे ही अनुभव कियाना, कितनी सहज उड़ान हुई, जो वाला उड़ गया, इसको कहा जाता है, आदी में यही बोल, और अंत में वहस्वरूप हो गया, ऐसे ही फॉलो फादर, ब्रमा भाबा ने प्रेक्टिकल करके दिखाया, सदा एक ही लक्ष रखा, कि मुझे जाना है, समान बनना है, और उसी पुरसारत के आधार से अंत समय मे सब बच्चे सामने हैं, सब कुछ है, इन कहीं कोई खिचाओ नहीं, कोई आकरसन नहीं, ऐसे सहज रिती से बाबा उड़ करके बाबा के पाच चले गए, ब्रमा बाबा इस बहुत तिक देख को त्याक करके उस लाइट के सरे में पहुँच गए, शिव बाबा के समान बन ग करें और फुल पास विद ओनर हों, बैस अब सपश्टी करण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवागत, ओम शांती, दर्श को आज इश्वरिये महावाक्यों में हमने समझा कि फुल पास होने के लिए हमें परिक्षाओं के समय साथी व साक्षी पन की स्थिती में स्थित पर महनत मुक्त बनना है, तर्श को आज के महावाक्यों से समबंधित, यदि आपके मन में कोई प्रेश्न है, तो आप हमें इमेल कर सकते हैं, हमारा इमेल आइडी है अगले अपिसोड में एक और अव्यक्तवाणी के साथ, आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त, हुम शान्ति मुख्यसार, परिक्षाईं तो सब के सामने आती हैं, लेकिन साक्षी और साथी बन की स्मृति स्वरूप द्वारा फुल पास होना वर मजबूरी से पास होना, इसमें अंतर हो जाता है बड़ी परिक्षा को छोटा समझना और छोटी बात को बढ़ा समझना इसमें अंतर हो जाता है मेहनत से मुख्यों होने के लिए दिन संकल्प और श्रीमत के आधार पर हर संकल्प और कर्म करते चलो शक्तिशाली आत्मा विग्न विनाशक होगी और जो विग्न विनाशक होगी बही पाप के दिल तक्त नशीन होगे इस श्रंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज इश्वरिय विश्व विद्यार लेके सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए गौडलीवूर स्टूडियो से संपर्क करें नमस्कार आदाव सश्यकाल मित्रों स्वागत है आप सभी का समाधान कालिक्रब में कैसे हैं आप सब निश्यत रूप से बहुत ही खुश होंगे आनन्दित होंगे और समाधान स्वरूप होंगे ऐसी हम कामना करते हैं हर बार मैं एक नई चीज से शिरुवात करता हूँ जो प्रेरख हो जो हमारी जीवन को अच्छाई की ओर ले चले उत्सा की ओर ले चले उच्छाईयों की ओर ले चले सकारात्मक्ता की ओर ले चले तो आज एक किसान की बासे शिरुवात कर रहा हूं मैंत्रों एक किसान मक्के की खेती किया करता था और हर बार ही जो प्रतियोगीता हुआ करती थी उनके गाउं की लेवल पे उसमें वो प्रत्वमिस्थान प्राप्त किया करता था एक बार एक जर्नलिस्ट उनके पास पहुँचा और बोला कि हर बार आप फर्स्ट प्राइज वीन करते हैं क्या कारण है तो उसने कहा कारण क्या है मैं तो अपने फसल पे बहुत अच्छी तरह ध्यान देता हूँ बल्कि मैं तो यह करता हूँ कि मेरी जो सबसे बेस्ट क्वालिटी की बीज है उसी तुम्हें अपने परोसियों को भी देता हूँ तो जर्नलिस्ट को बड़ा अश्यर ही हुआ कि आपकी जो बेस्ट क्वालिटी के बीज हैं जिसके कारण आप फर्स्ट प्राइज वीइन करते हैं वो आप अपने परोसियों को भी देते हैं आमतोर पे तो ऐसा होता है कि व्यक्ति अपने बेस्ट चीज को अपने पास रखता है ताकि वो ही फर्स्ट प्राइज वीइन करता रहे तो उस किसान ने मुस्कुराते हुए कहा कि आप शायर नहीं जानते कि जब हम मक्य के खेती करते हैं तो पौधा जब बड़ा होता है तो बड़े होने के पश्ट जब हवा चलती है तो इसके जो पराकण है वो उड़ करके दूसरे खेतों में भी जाते हैं यदि मेरे जो पडोसी जो किसान है उनके पास लो क्वालिटी का वीज होगा लो क्वालिटी का पाउदा होगा तो उनके पराकट मेरे खेत में आएंगे और पर शाठ मेरी क्वालिटी जो होगी वो डाउन हो जाएगी क्योंकि जो प्रक्रिया यह सिखाती है हमें कि आसपास के लोगों की खेती भी यदि अच्छी होगी तो मेरी खेती भी अच्छी होगी एक सुन्दर सी सीख जुनरलिस्ट ले करके गया और हम सब के लिए भी बहुत सुन्दर सीख है मित्रों कई बार हम सोचते हैं कि मैं ही केवल अच्छा-च्छा करता रहूं और मेरे पास ही सारी अच्छी चीज़ें रहें लेकिन जब तक हमारे पडोसियों के पास हमारी आसपास में अच्छाइयां नहीं होंगी तब तक वो अच्छी चीज़ जो हमारे पास है वो भी हमें सुकून नहीं देगी इसलिए यदि हम सुखी रहना चाहते हैं तो यह ज़रूरी है कि हमारे आसपास के लोग भी सुखी रहें यदि हम शांत रहना चाहते हैं तो यह आवश्यक है हमारी पडोसी और आसपास के लोग भी शांत रहें यदि हम progress करना चाहते हैं तो ये भी ज़रूरी है कि हमारे आसपास के लोग भी progress करते रहे हैं और यदि हम इसमें सहायक बनते हैं यदि हम कुछ देते हैं उनको तो ये एक प्रक्रिया है कर्म का एक सिध्धान्त है कि यदि हम अच्छी चीज़ देते हैं तो return होके हमें भी प्राप्त होता है तो कितनी सुन्दर सीख किसान ने दी थी जो हमें भी अपनी जीवन मिलाना है अपनी तक ही अच्छाईयों को, शान्ती को, सुकून को सिमित नहीं रखना है इसे बाटना है औरों को भी देना है एस सुन्दर बात किसान आज के समधान की शुरुबात करते हैं ब्रता जी का स्वागत करते हैं प्रता जी बहुत-बहुत स्वागत है प्रता जी आप भी एक किसान परिवार से हैं पो पेक सुन्दर सिसी एक किसान ने हमें दे है जो जीवन से जुड़ी हूई है। आज किसानों में बहुत करके अच्छी भावना हे रहती है और ये भी बहुत अच्छी विग्ना था। इसका सुन्दर एक ज्यान था। कि पराग हमारे खेतों से उनकी तरफ जाए तो उनसे भी अच्छे हमारे खेतों में आए जिए नॉर्माली संसार में जब यक्ति सफल होता है तो दूसरों को इर्षा हो जाती है और हमें बहुत अच्छी चीज लोगों को सुनाय करते हैं कि तुमारे एक फ्रेंड है तुमारा और उसका बच्छपन से बहुत प्यार रहा है लेकिन अब बहुत प्रोग्रेस कर रहा है तो तुम्हें उसके इर्षा होने लगी है अब देखिए इर्षा किस से हो रही है इस तो यही चीज हमें सीखनी है तो यही चीज हमें सीखनी है कि हमारे चार ओर सुखी लोग होंगे हम सच मुझ बहुत सुखी हो जाएंगे नहीं तो कहीं न गए उनके दुखों के वाइब्रेशन्स हमारे सुख को भी वाधित करते ही रहेंगे यह बिलकुल सत्य है हम देख सकते हैं इसको अपने जीवन में चार ओर अनुभव कर सकते हैं तो हम यह चाहें हमारी आंतरिक भावना हो सब का विकास हो सब सुखी रहें सब बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करें सब धनवान बन जाएं तो बहुत अच्छा रहेगा जी यह सोच की कितना अच्छा लगता है ब्राताजी और वैसे भी पडोसियों के में यदी लाई हो रही हो बहुता शांती हो तो हम अपने घर में शांती से नहीं बैठ पाते हम भी बेचायन हो जाते हैं कितना शोर शराभा क्यों हो रहा है और जब उनको मदद करेंग इतने शित्रूप से हमें उनके वादरीशन और उनका सहीयोग भी प्राप्त होगा अई बैठ जी इसी सुन्दर विचार के साथ कि हम सब सुखी हो पहला मेल मैं ले रहा हो जो हमें नेपाल से आया है बैठ जी डॉक्टर अर्चना पोखरेल जी लिख रही है और ये कहती है रिस्पेक्टेड भायजी I have a few questions from BKs here in Nepal We have witnessed and experienced natural disasters like major earthquakes तो first question नी कह रही है ब्रदर जी Most of us just remembered Shiva Baba and called out Baba Baba continuously without soul consciousness What happens to the soul who leaves body just calling out Baba without soul consciousness Does Baba come to protect us if we just call out Baba Baba? नहीं देखिए ये तो भगती हो जाएगी कि बाबा-बाबा कहने से बाबा आ जाएगा और हम soul conscious भी ना बने वो हमें protect कर देगा सबसे जादा protect करते हैं मनुस को उसके पुन्य कर्म और यदि किसी मनुस के पाप कर्म बहुत बढ़े हुए हो ना उसे पैसा प्रोटेक्शन चाहिए तो अगर हम भगवान की प्रोटेक्शन चाहते क्योंकि नेपाल में बहुत बड़े भूकर कर दी आ चुकी है और बहुत लव उससे पीडित हो चुके है वह ऐसे गटना होती जिनमें सरकार भी क्या करें जिनमें पैसा भी क्या करें दवायां भी क् अगर हमें भगवान से प्रोटेक्शन चाहिए तो हमें लंबे काल की स्वलकॉंसियसनेस के साथ योग युक्त होना भी परमावश्चक है और उसके साथ का अनुभव करें उससे हमारा नाता इतना गनिश्थ हो जाए जैसे मां और बच्चे मानलो एक मां को छोटे बच्च मां को बहुत कहरी नीद आ रही है चोटा बच्चा रोने लगता है उसे भूक लगी है अज वो जल्दी सो गया ता उसने कुछ खाया नहीं लेकि मां को भी नीद आ रही है अब मां क्या करेगी वच्चा दस साल का है मां उसके लिए भोजन बनाएगी जिए बच्चे को पे बच्चो का बाप पर अधिकार होता है बाप की संपत्ती पर भी अधिकार होता है भगवान पर भी हम अपना अधिकार फील करेंगे और भी हम पर जे जे तो फिर जब उसे वुलाएंगे तो आजाए तो आजाए तो अधिकार के अभ्याज की आवश्यकता है क्योंकि एक बार बताजी आपके मुक्सी मैंने सुना था कि परमात्मा नहीं कहा है कि जब भी तुम मुझे पुकारोगे कि ओ बाबा मेरे प्यारे बा नहीं करने जिसको पुकार नहीं कहते है आवान उसके याद करते हैं रहवान करते हैं कि आजाओ वो तो आएगा लेकिन हम उसे पैचान पाएं या नहीं हम उसे शुक्स्म्रूप से अनुभव कर पाएं नहीं कि इस को भी तो तो भी तो हमें उनुभव करना पड़ेगा नाई कि उसने वेजा है और उसकी मदद को हमसे भीकार करें लोग ये करता है हमें तो भगवान को याद करना उसको हमने बुलाया वो आएगा तुम कहां से आगे बीच में वो ये बूल जाते हैं तो इसके लिए अपनी स्थितिका आप शुक्सम होना लंबेकाल का अभ्यास होना अवश्चक है वो तो हमारा परंपिता है हमारा यदि उससे कम प्यार भी हो तो भी उसका कर्तव है ना अपने बच्चों की मदद करना उनकी पालना करना उने परिशानियों से मुक्त करना वो तो करता है लेकिन इपेंड़ आद हम के इसको किपना ह मदद को पितना लेपाती हैं कि ली बात वही आजाती है कि हम आध्यात्म के अच्छी सुख्ष्मता को अनुभाव करें लंबिक आलतक जा क़ी उतल्चा करें कि some of us were scared and worried for our family and children they did not even call out to Baba during the quake but remembered Baba only afterwards what may be the reason what would happen to them if they die कि ये ऐसा है कि लंबे समय तक जिसने जिसको याद किया है जो जिस पे dependent रहे है जिसकी और जिसने देखा है उन्तिम समय में वो उसे ही याद करेंगे ये तो बहुत ही बड़ी चीज है कि मृत्यूं के समय किसी को परंपिता की याद आए उसका मन उससे लग जाए ये इतना सहज काम नहीं है क्यों सहज नहीं है क्योंकि जब मनुसकी मृत्यूं का समय समीप आता है तो उसकी बुद्धी बहुत clean or clear हो जाती है अपने सुना होग बहुत लोग कहते हैं, कि मैं तो उसे पहले आज सारा दिन ये व्यक्ति इतना फ्रेस और इतना हेल्डी हो गया, कि हमने सोचाता है तो ठीक हो गया, वास्तर में उसका ब्रेन, उसकी बुद्धी बहुत क्लीन हो जाती है, तो उसमें जो कुई लंबे काल से भरा है, वो एक्ट याद आएगा ही नहीं, उसकी समर्थी रहेगी नहीं, इसलिए बावा बावा करना तो ठीक है, और दूसरों को भी उसको याद दिलाना चाहिए, दिलाते भी है, बग्ति में भी याद दिलाते हैं, लोग गीता सुनाना सुरू कर देते हैं, भागवत सुनाते हैं, लेकिन गीता उसको सुना ही तो जा रही होगी, पर वो उसके अंदर जाएगी नहीं, उसको उसका पाप इतनी forcefully effect करेगा, कि मृत्यू के समय उसको वही याद रहेगा, इसलिए लंबे समय से इन अभ्यासों की बहुत जरूरत है, जी, मतलब ब्रते जी, जैसे फिर मानली जी ये उस समय मर गए, याद नहीं आई, आप ये कह रहे हैं कि बाद में याद आई खेर, वो तो याद आ ही जाता है, लेकिन यदि बिना याद के ही मृत्यू हो गई, तो फिर उनकी गति क्या होगी? जो उनकी अंतिम स्थिती थी, जिसकी याद में वो मर गए, उसके अनुसार उनकी गति मृत्यू होगा, मानलो किसी का किसी से वासनात मत प्यार बहुत था, अब वो वासना इमर जो गई, वो उनको याद कर रहे, तो दुर गति को प्राप्त होगी, क्योंकि वासनाओं में तो वो वासने उनको गर्व में भी बहुत सजाएं देंगी, और हो सकता है उनको लंबे समय तक देहे भी न मिले, क्योंकि तुरंत देहे मिलना, यहां से आत्मा छोड़े और वहां गर्व में जाए, यह पुन्यात्माओं को इप्राप्त होता है, अन्यात्माओं को जाती है, जी जी, मतलब इने हमें समाप्त करने की आवश्यक्ता है और आध्यात्मा ही इसमें मदद करेगा, तीसरा प्रशनी यह कर रही है ब्रताजी की बाबा हैस्पोकन थ्री वर्शन्स इन मुर्गली फॉर महा विनाश, फर्स्ट बन इस यह पहली बाद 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 ब मुर्शनी है, आटेसरी बार कह रही है बाबाद मेद इस चीजरें रही है, प्रिस स्दूट उत्रे कि अम पहली अ की विनाफ्यर्ट फ्र वहली है, फ्र्सूरी रही है। लेकिन भाबा इल च्रवाक्या है, विल्ची सम्मितृघ वीक्रली बाद रही है, सभी चीजही संग के फ्लाइट से भी रद्ध हो रही हूं तो आएंगे कैसे तो वो टच तो करेगा और वो ऐसी भी टचिंग देगा कि तुम इस स्थान पर पहुच जाओ मानलो डैम तूट गया है और पानी तो बढ़ता ही आ रहा है तो वो टच करेगा तुम ये कर लो लेकिन इसके लिए परमावश्चक है कि वो उसकी टचिंग को कैच कर सके अब उपर से इंट्यूशन्स आ रही है और हम इस चिंता में हैं कि पानी आया और मरे मेरे बच्चे ब जो वो बता रहा है तो बिलकुल कैच नहीं कर पाएंगे और उनको कोई सुरक्षा प्राप्त नहीं होगी लेकिन इन्होंने लंबा समय योग अभ्यास किया है और एक बहुत इंपोर्टेंट और सुक्सम चीज है जो ग्यानी आत्में समझ सकती हैं जो इस दहे के मालिक बन है वोई संपोर्ण प्रकृति के भी मालिक बन जाएंगे क्योंकि लंबा काल उनके योगव्यास के द्वारा प्योर वाइब्रेशन्स उन्होंने प्रकृती को दिये हैं तो प्रकृत जैसे उनकी बहुत थैंक्फूल होगी तो विनासकाल में प्रकृति उनको मदद करेगी प्रोटेक्ट करेगी, अगर लोगों को पानी पीने को नहीं मिल रहा है, उनको मिलेगा, अगर लोगों को अन नहीं मिल रहा है, उनको मिलेगा, यह सब होता रहेगा, इसलिए स्थिति लंबा काल से बनाना, अपनी बुद्धी को किलियर रखना, इसमें डिस्टरबेंस नहीं उसकी बातों को सुन भी सके, ये बहुत लंबे काल से योग अभव्यास की ज़रूरत है ईसमें और हमें बहुत अच्छे सोल इसकी प्रैक्टिस की ज़रूरत है, लेकिन जो बिल्ली के बद्चों की बात है, जो उनने की है, देखे वह विनास काल की बात है, घठना तो ये है क इरनाकस्यप प्रदाद को बहुत थंग करता था, क्योंकि वो इरनाकस्यप को भगवान मानता नहीं था, वो कहते हैं भगवान तो विष्णू है, यह तुम कहां से भगवान हुए मनुस्यप, आज भी लोग एहम ब्रहम असमी कह देते हैं, मैं यह ब्रहम हूँ, तो वो भी जिनका हुकाम है, वो हाथ जोड़े भगवान का ध्यान कर रहे हैं, उन्हें पूचा क्यों, कहां गल्टी से एक बटके में विल्ली के पांच बच्चे भी रह गए हैं, अब वो तो मर जाएंगे, बहुत बड़ा पाप हो जाएगा हमारा, हम से गल्ती हो गई, हम भगवान से प्रातना कर रहे हैं, कि वो विल्ली के बच्चे मरें नहीं, कुछ चमतकार हो जाए, तो जब आग बुझ ही और घड़े वड़े सब हटाएगे, तो वो घड़ा कच्छा निकला, और विल्ली के बच्चे को दफान कर रहे थे, आनन बना रहे थे, तो तब रदाद को पत चला पर मातम सक्ती क्या है, तो यही बातियां की है, कि विनास काल में चार और आग लग जाएगी विनास की, लेकिन भगवान के बच्चे, जो उसके प्यार मिमागन रहे होंगे, जिनोंने योग युक्त होकर अस्ट सक्तियों से अपना सरंगार किया होगा, उनको ये विन कस्त भी नहीं होगा विनास काल में, वो सत्युक के सेन, ब्रमलोक के सेन, परमातमा के साक्सातकार, और देवी देवताओं के साक्सातकार करने में मगन रहेंगे, तो ये कार ये इस तरह होगा, बिलकुल, लेकिन हमें योग युक्त रहने की, और उनके प्यार में मगन रहन और उनकी आग्याओं पे चलते रहने की आश्यागता है बिलकुल कोई ये सोचे के हम तो सिर बाबा के बच्चे बन गए बच्च ये हमें हो जाएगा वो नहीं होगा हमें इसके लिए अच्छी साथ जाओं की अच्छी होगा है प्रता जी गली बात ये पूछ रही है इसलिए ये भूल जाएं के यहां सब आजाएंगे मैं तो हमेशा ये कहता हूं कि जहां आप हैं वहीं योग-युक्त रहें श्रेश्टिस्थिति में रहें वहीं बाबाब आपके साथ जाएंगे साथ रहेगा सिव बाबा और वहीं मदुवन होगा आप अपने कर्तव्यों को छोड़ कर यहां भागाएं यह संभव भी नहीं है मावच्चों को छोड़ कर कैसे भागेगी वो तो भाग भी नहीं सकती उसकी मोहम अमतार उसकी करता उसको आने नहीं देंगे इसलिए जहां को की एक सुंदर रिसर्च के बारे में यहां जिक्र करूंगा वग्यानिको को साध्रशिया के थे या जापान के उन्हें एक थीम दी गई कि जब यह भूकम पादी और त्रासदियादी होती हैं तब जो होली प्लेशिज हैं संसार में वो सुरक्षित रहते हैं मंदीर मर्ष यत्तीर थादी बहुत सुरक्षित रहते हैं पीछे उत्तरा खंड में भी देखा था के बड़े पथर ने आके धाराव को वदल दिया और मंदीर सुरक्षित रहा तो उनको का गया कि इसका पता करो यह क्यों होता है तो उन्हें नहीं नों जो रिसर्च की उन वापिस कर रहे हैं उन्हें वापिस बेज रहे हैं इसलिए इन इस्थानों पर विनास नहीं होता तो जब से मैंने सुनी गई वरस हो गए मैं हमेसा सब को कहता हूं और खुद भी तैयारी करता हूं कि हमारे वाइबरेसंस इतने पावरफुल हो जाएं वो इतने दूर तक कि हमारे चार और के लोग भी प्रोटेक्ट हो जाएं तो ये कारी ये सब को विनासकाल में करना होगा पलायन करना भाग जाना इसकी आवश्चक्ता में ये तो ऐसे भी कायरता होगी अपने करतव ये को छोड़ कर मनुसको कभी भागना में जाएं तो बहुत संदर रहेंगे क दूसरों को भी हम सुरक्षा प्रदान करें अंतिमबाद ब्रता जी ये कह रही है कि प्लीज गाइडर्स एंड गेवस टेक्निक्स पर हाव तो बिकम फियरलेस एंड फेस दा महाविनाश सेंस तेके ये तो बहुत बड़ी चीज है महाविनाश के से इनको देखना उसमें अ आत्मा न मर्ती न जलती न उसको डूबया जा सकता आत्मा अमर है दही छूटेगा आत्मा अज और अामर अविनासी है मृत्यों सबकी होगी रोज हो रही है हम मृत्यों को स्विकार भी करेंगी और मैं आत्मा हूँ और बिनास काल में हमें स्विकार करना होगा अब सब के वापिस जाने का समय है सब की नत्ति होगी इसलिए भे समाप्त हो जाएगा इससे दूसरा जिनोंने लंबे काल मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ और सर्व शक्तिवान मेरे साथ है ये अभ्यास किया होगा वो निर्भे रहेंगे बिलकुल बिलकुल पता जी क्या ऐसी समय पे जब बहुत सारी लोग मतलब चीक रहे हैं करार रहे हैं तो उस समय योगा ब्यास के सांट सांट भी कुछ ऐसा किया जा सकता है कि उन लोगों को भी राहत मिले और सहज रूप से वो भी देगा त्याग कर सहे हैं. उन चीजों से प्रभावित ना होकर अपनी योग-युक्ति स्थिति के द्वारा उने गुद्वाइब्रेशन से देंगे तो उनको भी देच हो ना बहुत रिलेक्स होगा सहज होगा जैसे वस्त्र उतार के और हम चले तो हमें बहुत लंबे समय से सक्सी होने की और सबको के साथ साथ हमारे सभी दर्शकों के लिए भी बहुत ज्यादा ये लापदायक होगा आज के संदर प्रकाश के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मित्रों कहते हैं कि आया है सोजाएगा राजा रंक फकेर जो भी आया है यहां पे उसे एक ना एक दिन तो जाना ही है फिर भी हमारी कामना रहती है कि जब जाएं तो सुख पुर्वक जाएं किसी प्रकार की तकलीफ ना हो और जब महाविनाश की बात आती है या फिर प्रले की बात आती है या कहीं बड़े अर्थक्वेक सुनामी आदी की बात आती है तो बहुत सारे लोग असमे हैं काल के गाल में समा जाते हैं ऐसे में ये प्रशन उठना लाजमी है कि कैसे उनकी सुरक्षा हो सकती है या कैसे वो सहज रूफ से, यदि उन्हें देह का त्याग भी करना है तो करें, आज सुदर प्रकाश हमें प्राप्त हुआ है मित्रों, मुझे लगता है, यदि इश्वर का साथ है, तो हमारे लिए सब कुछ सहज हो जाता है, क्योंकि इश्वर हमारे पिता हैं, और उनके इस सितियों के लिए तयार हो जाते हैं, बलकि हमारी आसपास के लोगों को भी हम इसके लिए तयार कर पाते हैं, तो खेर, मौत में तो, मौत के गाल में हम सब को समाना है, वो तो अंतिम बात है, लेकिन जब तक जीवन है मित्रों, तो शुरवात जहां से मैंने की थी, दूसरों क को सुख़ देते हुए दूसरों को खुषी देते हुए हम जियें, क्योंकि जब हमारी आसपास के लोग, चारो तरफ के लोग, खुष होंगे, शांत होंगे, आननदित होंगे, तो हमारा जीवन भी खुषाल होगा, तो खुषी, शांती, आनन यह बाढते चलें ताकि जीवन खुशहाल रहे, आनंद से परिपोर्ण रहे अपना ख्याल रखियेगा, खल्पुनाब से मुलाकात होगी नमस्कार सारा ये जहां, कहता है ये समाधान, समाधान, समाधान ओम शान्ती आपके सवाल, दादी जी के जवाब इस कारेक्रम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है आज पुनहा अपने साथ हमारे परमश्रद है, दादी जी आपका बहुत-बहुत-बहुत स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है दादी जी, आज हम सब के बीच में आप से यही एक सवाल पूछना चाहते हैं कि एक बार आपका कारेक्रम था फिलिंग ग्रेट परन्तु आज परिस्थितियां ऐसी है और उन परिस्थितियों में फिलिंग ग्रेट कैसे हो सकता है अगर कैसे कहें गहने, तो मुष्कु है लगेए। यही बार इस दिल सची बात है और सब के सामने लगे हैं वो जब कोई संकोच की बात है यही थोरा सुख्ञ बार इस बारी कांशना देने की निच्चर है बाद कर दो बाद है दादी, बाद कॉंशेसनेस ही हमें लो कर देता है, और सोल कॉंशेसनेस हमारे मूड को अपलिफ कर देता है, और फिलिंग ग्रेट मैसुस कर आता है, feeling greater, nature, विश्वास, आतम विश्वास, भगवान में विश्वास, नेच्टरल है, समझेंगे, तो ये गलत होरी बात है, सुख्यम, गलत हो नहीं है, ऐसा ख्याल आया है, नहीं है, इसा ख्याल आया है, नहीं है, नहीं हैं, भी में झाद हो मन में बंढ़द नहीं हैं, आया हीं, एक भी में आया थी और्म होरी इंसाओ, तो ये घम आ नहीं होग ना होगे थो जलका मेंुएता, वर बाड़े कॉंऩियेता था, तो निष्च बुद्धी विनेशनती, निष्च बुद्धी विजयनती, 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 निष्च बुद्धी विज और नहीं बात है। आज लोगों चोटी चोटी बातों में फीलिघाती है। और इसलिए... जैसे बेवी बुद्धी एप रिश्याज़ में, इक बेवी बुद्धी रहाटे है। यह बेवी बुद्धीज कर दोगरा है। इज बुद्धी सर्णाएद आजाता है। यह है कौन कहां स्याही है, बेभी बुद्धी माना इम्मेचुरिटी कहेंगे ना, इम्मेचुरिटी जब आ जाती है तो फिर अच्छा फिल करना उनको आता नहीं है, लेकिन दादी जी चारो और इतना नेगेटिव है बातावरन, आज लोगों की सोच में भी इतनी नेगेट इतना इतना चारो अपर है, फोलकंशक और बादी कंश़। देखो, आपको शुना ओंगा, दिखाऊंगा, मैं तीन बार ओम शांती कहते हूं। पहला ओम शांती मैं कोन हूं। तो नसाशषद है। मैं कोन हूं। मेरा कोन है। वह सवरसक्त जगान परमात्मान। तो परमात्मान बोलो, अल्ला बोलो, इस्वर बोलो, जो कुछ बोलो, तो परमात्मा मेरा है। तो संबंध में जो, वो मेरा पन्ने, दे का संबंध नहीं है। इस्वर इस्वर बोलो, जो कुछ बोलो, तो परमात्मा मेरा है। परमात्मा मेरा है। ये तो है के विचारो का प्रभाव फिलिंग्स के उपर जाता है। विचारो अगर खुरू कि यान लंबे चारे, तो बंधनी, कन तोर नी कर सकते हैं। अब विचारो क्यों करें। जो राइट बात है। विवेक कहता है। क्योंके मुख्यyवारा-सू، विवेक भी है ने, तो अविवेक नाourse से नही पने विश्वास नहीं है, विवेक नहीं है, तो है रिवेक्य तब्सक्राब से नहीं है, बोल झाल में रहिए्टोरा नहीं हैॉजोर से नहीं हिसा है। जिर निर्ट शब्द भी निकलेगा, राइ्ट सोच भी नहीं होंगी, और दिष्टी कोन देखने का भी नजरिया उनका नेगेटिव ही हो जाता है, नेगेटिव नेगेटिव ही हो जाता है। कहीं शहरों में शिवाकियत जानना हुआ होगा। पहले मिझे खुद थोड़ा मैं इन लोग किसे बात करेंगी। मैं तो अंगिल सुझ जानती नहीं हो। तो पहले मैंने आत्म श्राश है, इस्व मिश्राश है अच्छा होगा। तो आपकी तो ये शुब भावना थे ना सबका भला होगा। और दूसरा इश्वर पर नेश्चा ही थे लेकिन आज लोगों का ना दूसरों के प्रती अच्छी भावना है और ना इश्वर पर विश्वास है। इसलिए वह बहुत लोग फिल करने लगते हैं। अब दुन्या लोकी बात काती हैं मैं म्यद्चारी केहती है। कभी भी आत्म मिश्वास नही होता है। छूल में इस्थूल में मान-शान की इछा भावता है। आट अग शुच्छ का करो। ना मेरा मान-शान की इछा होने से नहीं होगा। तो आत्म विश्वास में परमात्म भी शक्ति भर जाती है, और परमात्म विश्वास होने से आत्म में भर जाती है, लेकिन दादी आज दिखावे की दुनिया है, तो लोग सोचते हैं, कि हमारा मान शान होंगा, तो लोगों को पता चलेगा, और नहीं मिलता है, तो फिर फिल स्वच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् लेकिन तौमान में रहने के लिए, क्या अभ्यास करना चाहिए व्यक्ती को? क्योंकि मन्सु को उपरब्र का जो मान्शानन भॉत है उसकी इच्छा बहुत है इच्छा मात्ना अवेद्या हो मैं तो ये अंद गुफ्त, सच्चाए और प्रेम, वो विश्वासर करके लोकिकर दुन्या वाली है, कोई भी है, तो विष्वास्वास भिलना है, तो अच्छा होता है, पर शुरू परकार करने के पहले ही, ठीक होगा, ख्याल लाया है तुम गया, अच्छा होगा, नहीं होगा ये अनेक प्रकार के दाउट्स के संकलब जो आ जाते हैं? अधिया रांग जाता है। यह लांग हो जाता है। यह नीचे हमें गिराता है। सबीड आप अधिया संच्रेवी निशिंडवी नश्यंती। मेन भगवान विश्वाता है। कि अधनी बात है। दोनों में निष्ये हो गए मेरा बज्द मेरा भगवान विष्वास है, पर सु संहे आते हैं, मैं क्या बता हूँ मुझे उस घरी निष्ये है अपन में नहीं होता है। पता नहीं भगवान मदद करेगा, नहीं करेगा, कैसे होगा, क्या होगा, ऐसे ख्यालर, वास्ता में बहुत है, कभी भी इस मुद्धी को अडूल, अच्छल, इस्थर बने नहीं देंगा, सही बात है, अडूल, अच्छल, इस्थर, और इसलिए हिलते हैं अंदर में, तक वैसे आजू के कारण भी, याद तो ऐसे होता है, पर जब ऐसे रूरियां करेंगे न, नहीं करेंगा, शक्ती आजाती है, तुक्य मेहने साथ, मैं करें उच्छा बेंद तो बहुत उच्छा रहे, मैं क्यास को जाब देंगी, यह ख्याल आवी न, तो मैं यहां बैठ भी बैठ भी नहीं सके, सही बात है, अचल, अडोल, स्थिर्ता, यह बुद्धी के अंदर लाने के लिए बहुत पावर चाहिए दादी, एक मनन, दूसरे चिंतन, तिसरे मन्थन, मन में कोई बायत आई, चिंतन कुछ और कर रहे, तो उसको तो यूसी नहीं किया, सही बात है, तो कि मनन में आई लुद रहे, चिंतन में पा जेए, तो ज़ाते हैं, तो ज़ाएं मन्थन, मन्थन और इस जदी निखा निकलाते हैं, तो इसका मतलब यह हुआ कि ग्यान है, जैसे हम रू-रूहान करते हैं, तो जैसे हाथों है इलना बंद हो जाताा, इसका मतलब यह तो नौलेज में बुद्धी अगर रमन करेंगी तो ही स्थिरता आएगी मेरी बेन? मैं बहुत करके जब ही कुछ बोलेंगी लोगों को एजी होए बाई जब पराई वो होती है चाह सब जखे होती है तो बहुत होए तो हमारे पराई में झाह सब्जेक्टंस यान, यूग, दान, शीव शीव शीवफ चाहता है जरी शीवफ नहीं है अ, यूजए ज logrा पराई शीवफ जह पराई? शीवफ जह टेनों कर दोझाव मनेनों कर दो होए भुफ टेकत नहीं है ज्यआ जिए कर थाल विगनों मिरा कौन है? बहुत किसा रहован से बढ़ृण है, Shani सकती प्याती है और समानी की शक्ति, समछ इनक शक्ति- अर्टोटी काम करती है इस वाङ्कीका उता है? और उत फड़ू झोटी अंगली है, सही बात है मजलाटू सयोग बहुत होता है ये विज्जी बना देते है, ये विज्डम है, ये एक इस्वर है, ये याद है, ये विज्डम है, मन अज्ञान है, ये धार्ना है, और ये सेवा है, सायोग देना, ये चुता सा ज्ञान, मैं कौन मेरा कौन, मैं यहाँ मेरा यहाँ, तो क्या होता है, ये बले मुटी है, यहा तो इस्ष्ट बाकरा दादी आज एक नई सीक्रेट जानने को मिला कि हमारी चारो अंग्लियों के अंदर ही ज्यान योग धार्ना और सेवा और चारो सब्जेक्ट अगर है तो दृड़ता आ जाती है आज जाती नहीं आज अंदर यंदर नेच्टर पगवाने मन शरूप में एचे हात भी ऐसा पाँ विए रिए सा र्यार सवा जोट रहे हां आचा लाद्यगा हाने एक तो बाहता काम चाम करेंगा पाँ पाम करेंगा है घा रखन होगा में पातलु एंख कि सुनना, मुक कह वोलना पलम से बक्या भूल मुख भम हमा फिजा था है, यह तो रह उन्दो केछान ऐड माहत्व है और की उन्दों म". यह जाए होग है. ज़ उन्दों लख्याए है Cब शर शर्म काई. जब शर्म केऊ कर्मेंद्यां का जो राजा बनता है, मालिक बनता है, तो कर्मेंद्यां कोई ऐसा अलबेला या सुस्तिन नहीं भिषाएंगा दादी आपको इसलिए शायद लेडी आफ विजडम कहते हैं, क्योंकि आपके पास जो विजडम है, अनुभव का खान है, और यही आज हर एक को ब गवार में विष्वाथ हैं, मुझे बच्पन से लेकर क मुझे चालता तो बाबा, आप ऐस्ता मुझे बनाओ व। राजयद्या है, तो यह आत्परमिशवात की यही पास करने हैं, सही बात है। हर परिस्थिती को पास करने के लिए यह इए डिगरी चाहिए आत्म विश्वास, आत्म विश्वास ही नहीं, भगवान में विश्वास नहीं तो व्यक्ति एक न एक दिन तूट जाता है। जैसे अभी में कुछ कहती हूँ, आप ऐसे शायते हैं, तो मुझे विश्वास होता है, जो अच्छा नाया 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 भगो, आप निकलेगा, तो सुपय करेंगा। यह हर गा देना मुझे रगा चाये नहीं, हम आप कहा हम पहले विश्वासे बात करो। ज़िया खंधोर्त, की काशिश्वास होता है, एक दूसरे में विश्वास。 आज घर परिवार जो तूट रहे हैं उसका मूल कारण यही है, आज कै लोगों को परिवार में भी एक दूसरे में विश्वास नहीं रहा? झग, मैंने देखा ए अज है, अज सारी लाइफ, नहीं तर नहीं हमारे प्री एक से इक सब्सक्राइप है, चाह किरेंप रिल लुगा हैंगी, तो तर देप बना ते लुगा हैंगी जिए मीजद अधिन कास्पवन कि अज़ेंगे, तो दादीने में रों में मैं शार्च्पवन के अचिएंगी यह तरफ बात है, तोरा गंबीता भी हो है, तोरा गंबीता भी होता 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 है, तोरा आपने कहा दोरी ने समाया जैसे आपने कहा दादी ने समाया दादी ने कहा आपने समाया तो इसी लिए आज ये संस्था भी इतनी आगे बढ़ती जा रही है और हम लोगों को भी फक्र है कि हमारे बड़े इतने गंबीर्ता और अंडस्टेंडिंग वाले हैं लेकिन आज एक छोटा परिवार होता है, तो भी उसमें यह अंदस्टेंडिंग नहीं आती है। छोटा है यह बरा है। सुख्यम है। सुनो, हमको जब पर्मात्मा बाप से, आत्मा का ज्यान मिला। आत्मा क्या है। मन बुद्धी, संस्कार, मन बुद्धी प्रेजन समय, पूरकार, कोई ऐसार ने कर्म करें, तो भी कर्म कि लाजाएं। अंदस्टेंडिंग न बनने का कारण एगो क्लेश बहुत है। एगो आ जाता है व्यक्ति को देव भीमान आ जाता है। मन तुम हदें बहुता है। कोच्छ करके बगवान की शक्ति दें, हमको पुद्धी को चोटे चोटे हदमे ने अखना है। पुद्धी हदमे, पांततो से पार। पांतता है आकास्वा योगन जर्पात्तृ एक चाहिएवर्ण के बैसे पांततों का रहा हैं विवे रहा हम धहा हुआ है कि नहीं पांततों का भी आयूनियों का अश्कारह है अटरू tempting तरूस्बान तरूस्थल वाद में इश्वर साथ है तो आगे से आगे बढ़ना है। अबने तीन बाते बाते नेश्टल लाइफ हो। सची दिर पर साइब राजी। ये। में दिर सची है ना? ये। तो भग्वान राजी है। ये। क्या करेगा काजी। ये। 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 इनल एफन एम वे किल अवह बेखिक उड़ी पर इनली वेश, सायो चाहिए ज़ाएंगा उपको होजाएंगा विश्वात मेरती हैंख विश्वात और थाल या गया बनना धर बनाया है छ़्वार दाध जी बहत बहत थैंक्स है त आज आप हम सभी के बीच में आये, स्टूडियो में, और इतनी अच्छी बाते आपने शेयर किया, और इसी लिए मैं आपका भी बहुत थैंक्स करती हूँ, आज हम सभी ने बहुत सुंदर इंस्पिरेशन्स दादी से प्राप्त किये, कि सच मुझ फीलिंग ग्रेट तभी हो सकता है, क और सम्मान देना है हर एक को, क्योंकि आज व्यक्ति सम्मान में नहीं रहता है, यानि आत्म विश्वास की कमी हो जाती है, भगवान में विश्वास नहीं, आपस में एक दूसरे के प्रती हमारी भावनावयें सम्मान वाली नहीं होती है, तब व्यक्ति फीलिंग ग्रेट यह कैसे अनुभो कर सकता है। दुनिया में परिस्थितियां तो अनेक आती है। नेगेटिव विचार सोचने के बजाए, किस तरह हम अपने मन को शशक करें, पॉजिटिव बनाएं, ताकि हर समय वो उमंग उत्सा हमारा बना रहें, और हर पल व्यक्ति अपने जीवन के अंदर फिलिंग ग्रेट ये मैसूस था बनाएं रख सकता है। सचमुझ जीवन जीने की कला यही हमें सिखाती है, कि परिस्थितियां किसके सामने नहीं आती है, बाते किसके सामने नहीं आती है, लेकिन फिर भी अपने उमंग उत्सा को कमना होने देना, और हर पल बाते आते हुए भी, एक ऐसा निश्चई, विश्वास और जोश, साथ ही दादी जी ने लास्ट में हम सभी को तीन स्लोगन्स दिये, सच्चे दिल पर साहब राजी, सच्चाई सफाई हो हमारे अंदर, दूसरा स्लोगन दिया, हिम्मत ये बच्चे तो मदद ये परमात्मा, यानि हिम्मत से हर पल आगे बढ़ना चाहिए, और तीसरा नियत साफ मुराद हासिल, नियत में अगर खोट आ गई, तो कभी मुराद हासिल नहीं होती है, नियत को हमेशा स्वच रखे, साफ रखे, तो जीवन के अंदर हर पल आगे बढ़ने का अनुभ़ो कर सकते हैं, इनी शब्दों के साथ फिर से मिलेंगे आप सभी के साथ में, इसी शोपर ओम शांती. जीवन के साथ उन्हा है, जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले जैसे वो चाहे वैसे इसको सभाले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले जीवन की नईया जीवन की नईया तन का नगर्व की जै ये तो विनाशी है तू तो है चेतन आत्मा जोती अविनाशी है जोती सागर पिता को दिल में बसा ले राहों में भर जाएंगे तेरे उजा ले तेरे उजा ले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले जीवन की नईयाशी है पग पग पे मिलता है प्रभू का इशारा इसके सहारे कर दे स्वाहा तू सारा अंबर के सारे तारे आचल में सजा ले मन के सरोबर में तू कमल खिला ले जीवन की नईया कर दे प्रभू के हवाले प्रभू के हवाले दाता की देन कर दे दाता को अर पड़ मेरा मेरा ना कर तू हो जा समर पन तूफा के तोड धेरे भव से निकाले दे दे पतवार काहे चिन्ता को पाले जीवन की नईया कर दे प्रभू के हवाले जैसे वो चाहे वैसे इसको समभाले जीवन की नईया कर दे प्रभू के हवाले जीवन की नईया कर दे प्रभू के हवाले प्रभू के हवाले जीवन की नईया कर दे प्रभू के हवाले प्रभू के हवाले जीवन की नईया कर दे दे शाओ तो प्रभू के जीवन का दे दे लूँख जीवन की नईया कर दे दे दो जीवन की शाओ जाओ कर दो कर दो निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी नेना में बर प्रीतम को सोजा तू आत्मारा निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी चान सीतारों से दूर चले सब की आदो को भूल चले आंबर के सुख पाने को सोए बाबा के साए तले ख्याल में इक बाबा हो सोजा तू आत्मारा निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी जिसतन से होकर न्यारे सोजाओ बाबा के प्यारे याद के जूलों में जूले बाबा की दुनिया में खोजारे निन्दिया के साथ हो बाबा निन्दिया के साथ हो बाबा सोजा तू आत्मारा निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आत सुहानी नैना में भर प्रीतम को नैना में भर प्रीतम को सोजा तू आत्मारा निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आत सुहानी आउम शांते जैसे जीवन का आदी और अंत दोनों महत्वपोन हैं वैसे ये दिन का आदी और अंत भी अती महत्वपोन हैं क्योंकि आज के दिन का अंत कल के दिन की आदी का आधार है इसलिए जब हम दिन के अंतिम प्रहर में सोने के लिए जाते हैं तो बहुत जरूरी है कि हम अपने मन के संकल्पों को शांत कर एक साउंट स्लीप ले ताकि जब हम सुबह उठें तो तन और मन दोनों रिफ्रेश हो कोई आलस से ना हो अनेक प्रकार के संकल्प और विकल्प ना हो ठकावट ना हो तो आएए आज हम एक सुख़द नीद के लिए मेडिटीट करते हैं चाहे तो अपने कमरे की लाइट्स आफ कर सकते हैं अपने बेट पर बिलकुल रिलाक्स होकर लेट चाहें अपने बोटी के हर एक ओर्गेन को रिलाक्स करें पैरो के पंजे को रिलाक्स एक तमहलका छोड़े पैरो को एक तमहलका रिलाक्स शरीर के मत्थे भाग को स्टमेक किटनीस लीवर रिलाक्स एक यहरी सांस ले और चोड़े लंग्स रिलाक्स दोनों कंधे रिलाक्स एक तमलोज छोड़े हाथों को रिलाक्स करें बिलकुल रिलाक्स गर्धन को रिलाक्स करें अपने चैरे की मसल्स को रिलाक्स करें मुख को नासिका को कानों को रिलाक्स आइस रिलाक्स सारे शरीर की मसल्स एक तम रिलाक्स धीना चोग दें अब देखें क्या मेरे मन के संकल्प रिलाक्स हैं अपने मन के संकल्पों को चेक करें क्या चल रहा है कोई व्यक्ती कुछ बाते कोई काम किसी के द्वारा बोले गए शब्द किसी के द्वारा किये गए कर्म पिछली बाते आने वाला भविश्य के अपने मन में चलने वाले अनेक संकल्पों और विकल्पों को दिखें और सोचें कैन संकल्पों की इस समय जरूरत है कैन के बारे में इस समय सोचने से कोई समाधान निकल सकता है जुना मैं अपनी सारी जिम्मेवारी मन के सारे बोच जीवन की अनिश्चितता अनेक प्रकार के भाए उस दुख हरता सुख करता विगनवे नाशक परमात्मा के हवाले करतों फील करें मेरे ठीक उपर स्वयम परम जोती परम पिता परमात्मा श्वबाबा अपनी प्यार भरी के रने मेरे उपर बरसा रहे है अब इन सारे व्यर्थ संकल्पों विकल्पों अनिक बातों को विजुलाइज करें कि मैं एक छोटे से बॉक्स में डाल कर उसे पैक करके परमात्मा को दे रही हो हाज से और अभी से सारी पोच सारी समस्याएं मैंने आपके हावाले कर दी है परमात्मा अपनी किरणों के माध्यम से जिसे मेरे सिर पर हाथ रख रहे है और कह रहे है बच्चे तुम चिंता मत करो मैं बैठा हूँ तुम्हारी हर समस्या का समधान मेरे पास है तुम निश्चंत रहो मन को एकतम रिलाक्स कर ले फील करे जिसे खुद भगवान की गोद में मेरा सिर है और बहुत प्यार से वो मेरे मस्तक को सहला रहे है मुझे प्यार कर रहे है फील करते जाएं और प्रमात्मा की कोदी में सो जाएं धिरे धिरे इस गीत के साथ अपने अवजे तनवन को शक्ति शानी बनाने ओ शात जाएं लोगवास में लोगवास में बिश्राम के लिए मुक्त दगन को जाए अपने करंपिता की पावन गोद में हम इस चिंद सोजाए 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 मिशा की बिश्राम के लिए मुक्त दगन को जाए अपने करंपिता की पावन गोद में हम इस चिंद सोजाए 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 आओ समेटे दिन घर के कर्मों का विस्ता इश्वर का धन्यवात करे हुँ चले संपर्गों के पाव सिथ का जुलाओ सिथ दुन की लिव्राओ बाबा का संग पाजाए पाजाए सोजाए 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 हुआ हुआ शिव मा की गोती में आओ हम सोचाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में आओ हम सोचाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में सपन में क्या देखा हमने सुन्दर एक में हैं परिया नाचे जूमे गाएं कहे साथ चल मैं चली हूड के बवन में प्रभु मिलन हो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में आओ हम सोचाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में उड़ते उड़ते देखा हमने बाबा थे वहाँ बोले पास आओ हमारे प्यार है यहाँ उड़ते उड़ते देखा हमने बाबा थे वहाँ बोले पास आओ हमारे प्यार है यहाँ बाबा का प्यार पाके बाबा का प्यार पाके आओ एक हो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए शिव मा की गोदी में आओ हम सो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए शिव मों की गोदी में आओ हम सो जाए प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाए दिन भर की ठकान के बाद अब मैं रात्री विश्राम की तैयारी कर रही हूँ मैं बाबा का आवान करती हूँ बाबा आप मेरी छत्र छाया बन मुझ पर छा जाओ अपने बिस्तर के चारों और मैं बाबा की उपस्थिती अनुभव करती हूँ बाबा के प्रकाश की किर्णे छत्र छाया के रूप में मेरी चारों और छा रही है इस छत्र छाया के नीचे मैं भूवत और भविश्य के विचारों से मुक्त हो जाती हूँ और एक दम हलकी होकर बाबा की गोद में गहरी नीद में सो जाती हूँ प्रकाश के विचारों से मुक्त हो जाती हूँ कि विचारों से मुक्त हूँ मुक्त हूँ कि विचारों से मुक्त है झाल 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 मिशा के देला में बिश्राम के लिए मुक्ते ददन को जाए अपने परंपिता की पावन गोद में हमने इस चिंद सो जाए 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 का मंत्र गुझे चलती सासों में परमशाति आनंद उपजे मेरी आथों में बाबा की आदों में प्यारी से बातों में मिखे पच्छे खो जाए खो जाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए आओ सुनिटे दिन धर के करमों का विस्ता इश्वर का धन्यवात करे हम चले संपर्भों के पार सिख का जुला सेत गुण की राए बाबा का सुर पाजाए पाजाए सो जाए सो जाए सो जाए जाए सो जाए बाए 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 दिप्य है उनको दुला और मा की निठी मंता है परम्पिता का प्यार हाथ रखे दरगानी अनभव हो रुहाने सत्य उत्रखात पाजाए पाजाए सो जाए सो जाए सो जाए निशा की बेला में विश्राम केले मुक्त गदन को जाए अपने परम्पिता की पावन गोग में हमने इस चिंत सो जाए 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 ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ आया है मन यहां भरके उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान है जादू की नगरी तेरा आसमान ये जादू की नगरी तेरा आसमान यहां संग में तेरे मैं नुकता आए मूर वतन से तुम्हारे न जाना है दूर हो रहा है अनुभव हो रहा है अनुभव हो रहा है यहां सत्यस्वामान ये जमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ ओ ओ आया है मन यहां भरके उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान सब रूहे यहां पर अमुल्ड रतन सब रूहे यहां पर अमुल्ड रतन निरंतर प्रकाषत यह तेरा वतन मैं भी हूँ यहां पर मैं भी हूँ यहां पर तेरे ही समान ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ आया है मन यहां भरके उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान मन का जादू की नगरी तेरा आसमान मन का यह मौन यहां कितना है प्यारा मन का यह मौन यहां कितना है प्यारा साया है मुझ पर यहां हर दम तुम्हारा मैं तो यहां पर आनंत शक्तिवान यह चमकील दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ आया है मन यहां भर के उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान आसमान तेरा आसमान है जादू की नगरी तेरा आसमान है यह रहार झाल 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 आल झाल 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 आल झाल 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 मन झाल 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 हर झाल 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 मन झाल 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 आल आल झाल झाल आल झाल आल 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 पन्चेंद्रियका छोड़्डे बंधन तन्मन सीतु हो जा समर्पन पन्चेन्रिय का छोड़ दे बंधन तन्मन सीतु हो जा समर्पन दिव्य जो दिल में देह धारण कर बाबा की पास जा हो के मगन प्रेम की डोर में मोपी पी रोके कर ले सचा श्रिंगार उड़ जा प्यारे वतन में नीले अंबर के उस पार नीले अंबर के उस पार पंची ले कर ले प्रेम के अंबर के आव पार नीले बन के फरिष्टा बाबा से मिलना देना संदेशित हमारा बन के फरिष्टा बाबा से मिलना देना संदेशित हमारा याद प्यार हम सब का देना लावतन का नजारा सची लगन से बन जा बाबा के सची लगन से बन जा बाबा के दूगले काहार उड़ जा प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार पंचीरे अंबर के लगन से बन जा बन जा बन जा बन जा बन जा बन जाए ओ बाबा तुम मात पिता हो तुम ही हो जग के तारन हार दुख हरता तुम सुख करता हो गुणों के भंडार हम सब बचे गाते हैं तेरी महिमा अपरंपार उड़ जा प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार निले अंबर के उस पार पंचीरे उड़ जा प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार निले अंबर के उस पार हो निले अंबर के उस पार निले अंबर के उस पार निले आप द्रिष्टी यूही दे ते रह बाबा आप द्रिष्टी यूही दे ते रह बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के नापल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिष्टी यूही दे ते रह बाबा हो गए अपनी ठाल ये मैना बाबा कुची रुहानी नजरों से पालिया है मुझे ठा जो पाना ये आवाज निकले अंतर से आप शक्ती यूही भरते रहो बाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाओं आप दिष्टी यूही ले दे रहो बाबा शुक्रिया आप का लाक बाबा आपने हम को लिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब बुछ गई है अपनी नजरों में हम को बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो बाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाओं आप दिश्टी यूही दे दे रहो बाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे प्रीत की डोरी ऐसी है बांधी आप से दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं सिह के मूती से भर जाओं आप दिश्टी यूही में ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल की ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं कि वरी इन लहरों को दामन में ऴरीय सागर में भर जाओं इन इन लूँ दिए cela में और में मभर जाओं कि अ Nepन्रूं कर दो कर दो कर दो आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भरके जाते सब यहां से जोली तेरे प्यार की आज मी देते हो बाबा पालना साकार की आज मी देते हो बाबा पालना साकार की बच्चों के उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां अजयत कहां कोई ना अंतर खाया है तुम से पाई ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने शिव निराकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज बाबा पालना साकार की साधना और शिक्षा वही है मधुबन की हर रीत वरी सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारे प्रीत वरी तुम से ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशिया सारे संसार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की सीवा में सैदां साथ का अनुभग सबको कराते रहते हो अफ्यक्त रूप से भी बाबा परदान देते रहते हो बस उंधरा पे गूंज रही महिमा तेरे उपकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की घर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की हम उड़के चले जाएं हम उड़के चले जाएं प्यारे से वतन में प्यारे से वतन में उस मीखे से वतन में अव्यक्त वतन में हम उड़के चले जाएं उस प्यारे से वतन में उस मीखे से वतन में झालना में उस डालना फिए झालन में उस मीखें प्यारे से वतन पूदी आएं पर फिन ऐे। नहींक सै एलना पालना उसा भी जाएं जाना है वहां हमको जहां बापर दाता ने हो जाना है वहां हमको जहां बापर दाता है बनना है संपूरन हो किया बापा से वाना है जो बापा से किया था वो वादा निभाएंगे हम उड़के चले जाएं हो हम उड़के चले जाएं उसे प्यारे से वतं में हो उसे नीखे से वतं में प्यारे से वतं में हो जाएंगे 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 ये देह ना यादाए देह धारी ना यादाए हो ये देह ना यादाए देह धारी ना यादाए ये पतित पुरानी से हो दुनिया भी ना यादाए यादाए तो बस अपना गोवतं ही यादाए हम उड़के चले जाएंगे उस प्यारे से वतं में कोस मी के से वतं में कोस में खाने जाएंगे यादा यादाए कर दो कर दो ये दुनिया विकारी है इस दुनिया से क्या विकारी है वो नगरी हमारी है हमको है वहा रहना हम ज्यान से सजधज के उस नगरी में जाएंगे हम उड़के चले जाएंगे हम उड़के चले जाएंगे प्यारे से वतन में होस मीठे से वतन में क्या जाएंगो नगरी हमारी थी आएंगे चले बतन में है ठहर हुए बाबा अमारे लिये हो बतन में है ठहर हुए बाबा हमारे लिये कर रहे है इंतदार भर ले जाने के लिये आकारी बन करके हम बतन में जाएंगे हम उड़के चले जाएं उस प्यारे से वतन में उस प्यारे से वतन में उस मीठे से वतन में हो अव्यात वतन में उस प्यारे से वतन में आकारी बतन में उस प्यारे से वतन में उस प्यारे से वतन में कि ऑख ज़ग बतन में उस प्यारे से वतन में, जह रखंगे जाएंगे कि ओना आएंगे डिया कि ऑलन में हूब बाबा तेरे हम रहे यही जिन्दगी का सार है बाबा तेरे हम रहे यही जिन्दगी का सार है इस बरे संसार में तेरा प्यार ही आधार है बाबा तेरे हम रहे प्राणों में बस तु है बापा और ना दूजा कोई प्राणों में बस तु है बापा और ना दूजा कोई स्वर जो तुमने दे दिया है कानों में गुंजा वही स्वर जो तुमने दे दिया है कानों में गुंजा वही बाबा तु ही एक जिस पर पर्चों का अधिकार है बाबा तु ही एक जिस पर पर्चों का अधिकार है बाबा तेरे हम रहे हमने ढूंडा आप जैसा बाबा कोई ना मिला हमने ढूंडा आप जैसा बाबा कोई ना मिला जिसको अपना कह सके ऐसा ही तेशी ना मिला हमको बाबा ना मिला तुझ में अपनी बस्ति देखी तु ही बस संसार है पापा तेरे हम रहे अपना प्यारा करके हम को जग से न्यारा कर दिया जो न तुनिया दे सकी बाबा वो तुने दे दिया जो न तुनिया दे सकी बाबा वो तुने दे दिया ये रिदय गाता है प्रति पल पस तेरा उपकार है बाबा तेरे हम रहे यही सिंदगी का सार है इस बरे संसार में तेरा प्यार ही आधार है बाबा तेरे हम रहे हम सभी अत्माई कितने भग्यवान है जब सारा संसार सोया हुआ है हम चले हैं प्रभु मिलं करने इस वर ये सुख पाने अपनी जोली वरदानों से भरने मैं चमकते हुई मनी भ्रकुटी की कुटिया में विराज़ान मैं तेजस्वी आत्माँ प्रकुटी की कुटिया में प्रकुटी की कुटिया में कुटी की कुटी का विराज़ान और अदिवादेल के प्रकूल की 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 प्रकुटी दोक्री आत्माठाच विराज़ान रुप्राज़ान खाल श्रॉप्रद्शवी आत्माद मैं स्वराज दिखारी प्रकुटी सेंगासन पर विराजमान मैं आत्मा स्यान्त स्वरूप मुझसे चारों और संती की किरने फैल रही है मैं शान्त हूँ बहुत शान्त इस देहे से अलग पूरी तरह डिटेच यह लहे जैसे की है ही नहीं मैं शुक्स्वरूप हो मैं संपूर्ण सुखी हूँ बाबा आपको पकर मैं बहुत सुखी हूई मैं अट्माँ परम पवित्र हूँ मुझसे चार वोर पवित्रता की सफेद केरने फैल रही हैं मैं संपूर्ण पवित्र हूँ मैं संपूर्ण पवित्र हूँ मैं संपूर्ण पवित्रता का सुर्य हूँ मैं संपूर्ण पवित्रता का सुर्ण पवित्रता का सुखी हूँ कि मास्टर सर्व शक्तिवान हूं मुझसे जारो और शक्तियों की गिरने फैल रही है अब मैं आत्मा इस देश से निकल कर उपर की ओग चलते हूं तेजस्वी किरने चार और फैलाते हुए मैं जा रही हूं अपने घर की और पांच दे श्यंति धाम ये मेरा घर चारो और यहां अपार शांती है मैं अपनी मूल इस्थिती में हूं मुक तोर संपुर्ण हूं श्यंति धाम की समस्थ श्यंति मुझ में समा रही है डीप साइलेंस अबाते हैं उपर हैं श्यान्ती के सागर्शिवाबा उनसे निकली हुई श्यान्ती की तरंगे मुझ पर पड़ रही है परमात्मुश्यान्ती मुझ में समा रही है बाल रही है बाल रही है कर दोते हुआ है कर दो कर दो सामने है ज्यान सूरिये मैं उनकी किर्णों के नीचे मैं कर दो यहां से मैं आत्मा वापिस आती हूँ और मैंने प्रवेश कर लिया अपनी इस देहे में पुने मस्तक सिंगासन पर मैं मस्तर सर्व शक्तिवान और में यहान् प्रवेश कर दो कर दो कर दो बाबा का आहवान करते हैं है सर्व शक्तिवान हम आपके प्यारे बच्चे आपका अहवान कर रहे हैं अपना धान छोड कर हमारी छत्र छाया बन जाओ सर्व शक्तिवान हमारा निवंत्रन सुनकर अपनी तेजस्वी किरने चार ओर फैलाते उपहे नीचे उतरने लगे धीरे धीरे नीचे आ रहे हैं आगे हमारे सिर के ऊपर नीचे मैं सिर्शक्ति मास्टर सर्व शक्तिवान और सिर के ऊपर सर्व शक्तिवान छत्र छाया कि अपर तेफ हैं आप जाए आप आप झाल कि अपरे और टाया आप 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 झाल झाल सर्विशक्तिवान सिर के उपर बेहब की छत्र छाया उनकी शक्तियों की किरने मुझ में समा कर जारो और फैल रही हैं झाल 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 यहां से अब हम चलते हैं पहले जनम में अत्मा मैं उड़ चली देव लोक में यह मेरा पहला जनम देव स्वरूप सिर्पर्डवलताज कंचन काया मैं सरवन संपन्न संपन्न निर्विकारी चारो ओर प्रकर्ती का अतुल दिये संदर दिये दूर दूर तक चमकते हुए सोने हीरो के महल चहोर विच्रन करते देव गाण हवाओं में भी सुगन्त सुक्स्यांती पवित्रता और संपन्तास युक्त संसार मैं वेश्वराज अधिकारी सिंघासन पर विराजमान पज्यस्वरूप में मैं वेग्ण विनास गडेंस या सिवसक्ती अस्त वुजाधारी देवी मंदिर में इस्थित सामने खडे हजारों भक्त गुन्गान कर रहे हैं हे देवी तुमा सुर्संघारी नी हो विद्यादाय नी हो भाग्य विधाता हो सिद्धी दाता हो सबके मनों कामनाई फोन करने वादी हो प्रप्राज विद्धेश स्थित हे देव, आप्वेग्न विनासको, सिद्धी विनायको, विद्यापती हो, सामने खड़े हजारो भक्त, हमारे स्वरूप का दिदार कर रहे हैं, मस्तक से लाइट निकलती है, सभी भगतों पर पड़ रही है, जैजैकार कर रहे हैं, झाल कर रहे हैं, झाल कर रहे हैं, प्राम्मन स्वरूप इस अंसार में सबस्य अधिक भाग्यवान इस वर ये सुखों से योग्त पर्मात्म प्रेम मेलीन पर्मात्म पालना में पलने वाली आत्मा स्रेष्ट फरिष्टा स्यमक्ति हुई मनी प्रकास की काया में विराजमान स्यमक्ति conteúdo ओका आत्रैम्म प्राम्म प्राम्मन मन्यवा प्रिष्टा मैं लगाओ स्यायं एं जग्वा्व मननुट के मता लोनी अंग्ति कायस्ति है मैं पवित तरता का फरिष्टा हो धरती से उपर संसार से पूर्णतया डिटेच परप्धाम में पवित तरता के सागर बाबा परिष्टा बाल उनकी पवित्र खिरने सफेद किरने मुझ परपड़ रही है उपर से पवित्र किरनों की जैसे की बरसाथ हो रही है किरने मुझ परपड़ रही है उनकी परपड़ रही है उनकी बरसाथ है किरने मुझ परपड़ रही है परपड़ रहाम झाल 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 अब मैं फरिष्टा उड़ चला सुक्स मलोक में आकास के उपर झाल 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 ये फरिष्टां के दुनिया चारो ओ सफेद प्रकास सामने भाप दादा ब्रह्मा बाबा के अंग अंग से प्रकास फैल रहा है उनके मस्तक में ज्ञान सूरिये शिवावा चमक रहे हैं झाल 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 बावाद रस्ती दे रहे हैं अब सारी संसार को द्रश्टी दे ग्लोब को द्रश्टी दे अब स्काइब यह भी दिनल रहे हैं अब स्काइब में अब अब्रीद प्रश्टी दे रहे हैं यह है बजार भुजाओं की छत्र छाया मेरे सिर के उपर लगा दी है सिर कर अपना हाथ रखा उनके हाथ से शक्तियों के वाइब्रेशन्स मुझ में समाने लगे मस्तक बर्दिलक लगाया और वर्दान दिये बच्चे सदा सुखी भाव माया जीत भाव विजयी भाव स्रेश्त योगी भाव सफलता मोर्त भाव द्रश्टी दे रहे हैं पुने सिर पर हाथ रख कर बोले बच्चे तुम साधारन नहीं हो मेरे द्वारा चुनी हुई महानात्मा हो तुम्हारा जन्म ही महानकारियों के लिए हुआ है तुम इस रश्टी के स्रंगार हो जहान के नोर हो मैंने तुम्हे अपनी सारी शक्तियां ब्रदान की हैं तुम मास्टर सर्व शक्तिवान हो माया से और समस्याओं से बहुत अधिक शक्ति शाली हो मैंने तुम्हे वर्दान दे दिया है तुम विधन विनासक हो जहां भी तुम्हारे कदम पड़ेंगे वहां सभी के विधन नस्ठ हो जाएंगे तुम्हारी दर्ष्टी दुसरों को विधनों से मुक्त करेंगे तुम विजय रतन हो तुम तो माला के ऐसे मन के हो जिन्हें इस्मरन करके भगत भी समस्याओं से मुक्त हो रहे हैं तुम पवित्रता की देवी हो पवित्रता के फरिष्टे हो प्रकर्ती के मालिक हो यह प्रकर्ती तुम्हारे वाइब्रेशन्स की वैसे ही इंतजार करती है जैसे प्यासा मनुष्य पानी का तुम वही हो जिनकी मंदिरों में बूजा हो रही है तुम विश्व कल्यान कारी हो सब के पूर्वज हो बाप समान हो बचे तुम साधारन नहीं हो बहुत माहन हो दर्ष्टी दे रहे हैं मुस्क्रा रहे हैं बाबा को सचे मन से सुक्रिया करेंगे हे प्रानेश्वर हे खुदा दोस्त आपको पाकर हम धन्य धन्य हो गए आपने हमें अपार सुख दिये आप आए स्वरक की बादसाही सोगात में लाए आपने हमें ज्ञान का तीश्र नेत्र दिया जीवन की यात्रा पर हम अकेले थे आप हमारे साथी बन गए आपने हमें जीना सिखा दिया शक्तियों और वर्दानों से हमारी पालना की आपको कोटी कोटी बार शुक्रिया बाबा मुस्क्रा रहे हैं द्रस्टी दे रहे हैं और सामने से जान सुर्य की किरने मुझ पर पड़ रही हैं ओम सेंदी हम खड़ इस जान संदी किया वादा रहे हैं या वादा रहे हैं बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भगतों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भगतों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई उनको दरश दिखाओ अब कुछ तरस तो खाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चों वतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर बस्वपना देकर बादा हर इतनी बाया जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर बस्वपना देकर बादा हर इतनी बाया मेरे समान बलकर तुम भी वादा निभाओ तुम भी वादा निभाओ बाबा बुला रहे है बच्चो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ अब में आओ मैं पास में तुम्हारे आता रहूँगा कब तक, इंतजार में बतन में करता रहूँगा कब तक मैं पास में तुम्हारे आता रहूँगा कब तक, इंतजार में बतन में करता रहूँगा कब तक अब देर ना लगाओ, आओ वतन सजाओ, आओ वतन सजाओ बाबा बुला रहे हैं, बच्छों वतन में आओ, अब मुझे को ना बुलाओ, तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं, बच्छों वतन में आओ, अब मुझे को ना बुलाओ, तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भर की जाती सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की बच्चों के उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां अयत कहां कोई ना अंतर खाया है तुम से पाई द्रिष्टी हमने द्रिष्टी हमने द्रिष्टी हमने शिव निराकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की साधना और शिक्षा वही है मधुबन की हर रीत वरी सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारी प्रीत करी तुमसे ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशियां सारे संसार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज में बेते हो बाबा पालना साकार की सीवा में सैदां साथ का अनुभर सबको कराते रहते हो अफ्यक्त रूप से भी बाबा परतान देते रहते हो बस उन्धरा पे गूंज रही गूंज रही गूंज रही महिमा तेरे उपकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की अज भी रही देते हो हम खुश नसीव कितने प्रभु का मिला सहारा हम खुश नसीव कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हम खुश नसीव कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीव कितने प्रभु का मिला सहारा हर रोज वो सवेरे आकर हमें जगाता मेर लाड लो उठो कह बड़ प्यार से उथाता हर रोज वो सवेरे आकर हमें जगाता मेर लाड लो उठो कह बड़ प्यार से उठाता क्या सोते जगते हर पल देखूं वही नजारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने है प्रभु का मिला सहारा सद ज्यान के लुटाएं हम पर वो ही रे मोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती सद ज्यान के लुटाएं हम पर वो ही रे मोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती हम हर कदम पे देता शिक्षाओं का इशारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभ का मिला सहारा नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई जनम जनम की सुन्दर तकदीर है बनाई नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई जनम जनम की सुन्दर तकदीर है बनाई भांगन में मन के मेरे जननत को है उतारा हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम खुश नसीब का जनम नसीब कितने प्रभु का मिला नसीब का जनम रहा हम खुश नसीब का जनम उनम तारों से सजे गगन जैसे पूलों से सजे चमन जैसे खुश बू से सजे पवन जैसे तुम से सजे जीवन ऐसे मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा प्यारे बाबा तारों से सजे गगन जैसे हूलों से सचे चमन जैसे खुशबू से सचे पवन जैसे तुम से सचे जीवन ऐसे मेरे बाबा, मेरे बाबा मेरे बाबा, प्यारे बाबा सत भावों सिखी आश्रिंगा दिया देव्य गुणों का हार ओ सत भावों सिखी आश्रिंगार दिया देव्य गुणों का हार दिल दख्त प्रिहुए सवार पाय ताज तिलक उपहार मन महके मधवन जैसे तुलसी से सजी आंगन जैसे खुशबू से सजी पवन जैसे तुम से सजी जीवन जैसे मेरे बाबा प्यारे बाबा शिव बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा जहरी पे चमक है रुहानी आखों में लिखी है कहानी ओ जहरी पे चमक है रुहानी आखों में लिखी है कहानी और मन में है भीत पुरानी और दिल में छवी है सुहानी मस्तक पे सजी चंदन जैसे हाथों में सजी कंगन जैसे खुशबू से सजी पवन जैसे तुम से सजी जीवन ऐसे मेरे बाबा प्यारे बाबा शीव बाबा मीठे बाबा मेरे बाबा शीव बाबा शीव बाबा शीव बाबा ग्यान से जीवन दान दिया यू कहे विधान दिया पाबर कावर दान दिया सेवा से है कल्यान किया है गंका पावन जैसे सागर में है रतन जैसे खुश्बू से सजे पवन जैसे तुम से सजे जीवन ऐसे मेरी बाबा मेरी बाबा शीव बाबा प्यारी बाबा मेरी बाबा प्यारी बाबा शीव बाबा मेरी बाबा मस्तक सिंहासन पे हम आत्माए राजन बने और शासन चलाए करमेंद्रिया कर्मचारी हमारी ब्रिकुटी बीच दरबार अपना सजाए मस्तक सिंहासन पे हम आत्माए राजन बने और शासन चलाए करे मंत्रणां मिलके मन मंत्री से समाचार पूछे सजगसंत्री से बड़ सावधानी से इस राजधानी को माया की छाया से पल पल बचाए मस्तक सिंहासन पे हम आत्माए राजन बने और शासन चलाए करमेंद्रिया कर्मचारी हमारी ब्रिकुटी बीच दरबार अपना सजाए है बुधी का मुंसिफ बड़ा न्यायकारी मैं राजा भिराजी सुखी जनता सारी मैं राजा भिराजी सुखी जनता सारी सुसंसकारों की जो सेना सजग हो तो दुरबुण के दुश्मन से धोखा नखाए मस्तक सिंगासन पे हम आत्माए राजन बने और शासन चलाए करमें द्रियां करमचारी हमारी रिकुटी बीच दर्वार अपना सजाए खुदा दोस्त की हम पे है चत्र चाया के खोया हुआ राज फिर से दिलाया उपकार उसने की ये हम पे इतने के आभार धरती गगन मिलके गाए मस्तक सिंगासन पे हम आत्माए राजन बने और शासन चलाए करमें द्रियां करमचारी हमारी रिकुटी बीच दर्वार अपना सजाए करमें आत्माए करमें आत्माए करमें आत्माए आत्माए करमें आत्माए कर दो कर दो भगवान तुम्हारा ज्यान सिमर कर मन वेहद हर शाता है आनंद मगन आतम पंची आनंद मगन आतम पंची अंबर में कहीं खो जाता है भगवान तुम्हारा ज्यान सिमर कर ये परम ज्यान अब तक न पढ़ा ना लिखा गया है किताबों में भगवान पढ़ाएंगे सम्मुक सोचा ना देखा खावों में प्रभु मिलन का ये प्यारा अनुभव प्रभु मिलन का ये प्यारा अनुभव शब्दों में कहा नहीं जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर प्रभु मिलन का ये प्यारा अनुभ कि लहर लहराती है मुरले की नीथी तानों में ये इंद्र धनुष के रंगों से भरती है उमंगे फ्राणों में तन सीहर सीहर मन मचल मचल हर पल तेरे गुण गाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर अनमोल वचन ये मधुर कथन पावन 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 दें मन भावन है विश्वास चमकता जीवन में मन आंगन में सुख सावन है आखों में लाखों चमन खिले खुश्बू से जहां भर जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर मन वे हद हर शाता है आनन्द मगन आतम पंचि आनन्द मगन आतम पंचि अंबर में कहें खो जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर आनन्द में आनन्द में आप ड्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाऊं सुख सागर में गहरे उतर जाऊं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाऊं आप ड्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा हो गए अपनी हाल ये नैना बाबा अपती रुहानी नजरों से पालिया है मुझे था जो पाना ये आबाज निकले अंतर से आप शक्तियों ही भरते रहो बाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाऊं आप द्रिष्टी यूही ले दे रहो बाबा शुक्रिया आपका लाख बाबा आपने हमको दिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब बुझ गई है अपनी नजरों में हमको बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो बाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाऊं आप दिश्टी यूही दे दे रहो बाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे प्रीत की डोरी ऐसी है बांधी आप से दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते रहो बाबा प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं स्मेह के मूती से भर जाऊं मैं स्मेह के मूती से भर जाऊं आप दिष्टी यूही में ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाऊं सुख सागर में गहरे उतर जाऊं हूँ पल की ना पल भर बंद मेरी हूँ पल की ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाऊं सुख सागर में गहरे उतर जाऊं इन लहरों को दामन में भर जाऊं मस्तक सिंहासन पे हम आता है राजन बने और शासन चलाएं कर्मेंद्रिया कर्मचारी हमारी ब्रिकुटी बीच दरबार अपना सजाएं मस्तक सिंहासन पे हम आतमाएं राजन बने और शासन चलाएं करे मंत्रणां मिलके मन मंत्री से समाचार पूछे सजगसंत्री से बड़ी सावधानी से इस राजधानी को माया की छाया से पल पल बचाएं मस्तक सिंहासन पे हम आतमाएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया करमचारी हमारी प्रिकोटी बीच दरबार अपना सजाएं है बुधी का मन सिफ बड़ा न्यायकारी मैं राजा भिराजी सुखी जनता सारी सुसंसकारों की जो सेना सजग हो तो दुरबुण के दुश्मन से धोखा नखाएं मस्तक सिंहासन पे हम आतमाएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया करमचारी हमारी प्रिकोटी बीच दरबार अपना सजाएं खुदा दोस्त की हम पे है छत्र चाया के खोया हुआ राज फिर से दिलाया उककार उसने कि ये हम पे इतने के आभार धरती गगन मिलके गाएं मस्तक सिंहासन पे हम आतमाएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया तरब चारे हमारी प्रिकोटी बीच दरबार अपना सजाएं यही है तमन्ना यही है तमन्ना बने बाबा तुमसा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आएं यही है तमन्ना बने बाबा तुमसा यही है तमन्ना बने बाबा तुमसा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आएं हमें तो अतन की बहुत याद लाएं हमें तो अतन की बहुत याद लाएं अतन की बाबा तुमसा अतन की बहुत लाएं किस काम की है पुरानी ये दुनिया बड़ी प्यार है वो निराकारी दुनिया विदे ही बनेंगे प्रभू संचलेंगे परम शातिया आनंद अनुभा करेंगे देखो इशारों से कोई बुलाएं हमें तो अतन की बहुत याद लाएं हमें तो अतन की बहुत याद लाएं मुद्दत हैं गुज़ सरी बिछडे वतन को मिला क्या यहां पर लगा करके मन को यह तुमने बताया हुआ खेल पूरा जगत का इनाटक रहा न अधूरा यहां की नशे कोई अब जी को भाएं हमें तो वतन की बहुत याद लाएं हमें तो वतन की बहुत याद लाएं करता हुआ यह तो वतन की बहुत यह तुमने जी को भाएं हमें वतन के बहुत अब जी को एंगत क्या जी को बहुत वाएं यादों में बाबा तेरे मन मगन हो बूला हो संसा बूला ये तन हो तभी पुष्प वर्शा हो गूंजे पधाई उड़ो प्राण मेरे चलो ले विदाई परिष्टों की मैं है फिल है आखे पिछाए हमें तो वतन की बहुत याद आए यही है तमन्ना बने बाब तुमसा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए हमें तो वतन की बहुत याद आए हमें तो वतन की बहुत याद आए हमें तो वतन की बहुत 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 आए नई सुबह की नई किरन चलो रे पंची पार गगन बिखरा करके किरन किरन बुला रहा है वो प्राण धन नई सुबह की नई किरन नहीं देह ना देह कमान ना तो दुनिया का है ध्यान आए प्रभु में दुनिया का है ध्यान आए प्रभु में खो जाए हो जाए हम एक समान महा मिलन की लगी लगन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन दूर जगत से बहत ही दूर अपना बतन निराला है अपना बतन निराला है है अनंत आव्यक्त यहां फैला दिव्यव जाला है प्यास मुझे सुख मिला सधन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन मन ही मन में मुलाकाती हो रही है मीठी बाती बरम जोती से जाती की स्निह भरी ये बरसाती बरस रहा है सुख सावन आओ कर ले प्रभु मिलन आओ कर ले प्रभु मिलन करम शान्ति पाए विश्रा संकल्पो को प्रभु मिलन प्रमानंद समाया है कितना प्यारा शान्ति था अंतर मन बन कया सुमन आओ कर ले प्रभु मिलन नई सुबह की नई किरन चलो रे पंची पार गगन बिखरा करके किरन किरन सुला रहा है ओ प्राणधन आओ कर ले प्रभु मिलन झाम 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 झाल अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड़ लो जागो अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड़ लो जागो आखे आखोलो शिव शिव बालो बच्चों आलस त्याज़। अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड़ लो जागो मुरली के स्वर मदुर मिले हैं मदु बन के भी फूल खिले हैं धरती जागी अंबर जागा धरती जागी अंबर जागा तुम भी लाड़ लो जागो मेरे लाड़ लो जागो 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 अम्रित रस घोले डाल डाल पर पंची बोले कानों में अम्रित रस घोले प्रभु मिलन का यही समय है प्रभु मिलन का यही समय है ब्रम मोहुर्ट है जागो मेरे लाड़ लो जागो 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 खोवत है सोवत है सो खोवत है जागत है सो पावत है बाबा की प्यारी वाने सुन बाबा की मिठी वाने सुन प्यारे बच्छों जागो मेरे लाड लो जागो अमरित बेला शुर्ट पवन है मेरे लाड लो जागो अक्या खोलो शिव शिव बालो बच्छों आलत त्यागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए दिल खाना ता जुडा जब से बन के बाबा आपके हम कितने धनवान हुए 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 सुख मिला शक्ती मिली मिली है लाखाओ खुशिया सुख मिला शक्ती मिली मिली है लाखाओ खुशिया जैसे हो तागुलों से गुर्शन योही सजी हमारी दुनिया नजरों से तेरी नजर मिली तो हम कितने निहाल हूँ बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हूए बनी हसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए बनी हसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए हाथों के बदली लकीरे आपसे हम मिलन मनाए तेरी रंग में रंग कर बाबा हम कितने महान हूँ बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हूए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हूए देता नाता जुडा जब से हरवां से अंजान हूए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हूए बन के बाबा आपके हां कितने धनवान दोए करता है जिल में सितार बन कर उड़के वतन में जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर उड़के वतन में जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर उड़के वतन में जाए मिजभाल से निकल कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गली हो मिजभाल से निकल कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गली हो सजी आत्मा सजनियां सजी आत्मा सजनियां यही गार गात जाए आये परंपितासे मंगर मिलन बनाये जिल में सितारे बन कर आत्मा सजनिया गली हो नीले गगन के उपर त्यारा वतन यही है मेह फिल रूहा निमनिया ये जगमगा रही है नीले गगन के उपर त्यारा वतन यही है मेह फिल रूहा निमनिया ये जगमगा रही है आनन्द सिंधु में हम आनन्द सिंधु में हम गहरे समाते जाए आए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितारे बन करे आनन्द सिंधु में हम आनन्द सिंधु में हम खिल रूही है अब्यत है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतींतिय सुख चिर शांति प्रेम वाला अब्यत है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतींतिय सुख चिर शांति प्रेम वाला परमात्म स्मीह आचल से दूर कैसे जाए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितारे बनकर उड़के वतन में जाए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितारे बनकर झाला आए अला आए याला ओझे श। झाला झुदोदोदोदोदोदोदोदोदोदो नियर वाला परम्पिता अतींति इश्वर से जब प्रीत लगाए बन जाए वो गुलवाँ इश्वर से जब प्रीत लगाए बन जाए वो गुलवाँ उच विचार शुब कर्मों से जग में बनता सबसे महाँ इश्वर से जब प्रीत लगाए बन जाए वो गुलवाँ बन जाए वो गुलवाँ इश्वर से जब प्रीत लगाए वो गुलवाँ इश्वर से जब प्रीत लगाए वो गुलवाँ शीतल ग्रिश्टी नम्र जीवन से सबको वो सुख देता है शीतल ग्रिश्टी नम्र जीवन से सबको वो सुख देता है जैसे बर से ज़र ज़र बादल दिल से दुआए लुटाता है निर्मल चिंतन निस्वार्त भाव से निर्मल चिंतन निस्वार्त भाव से सुंदर रचता अपना जहान सुंदर रचता अपना जहान इश्वर से जो प्रीत लगाएं बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान रचता अपना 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 तो यहित रचता अपना भाव गवान जैसे धार से पथर पिगले कश्टो को सहे कर खुद को बदले जैसे धार से पथर पिगले कश्टो को सहे कर खुद को बदले द्रिणता की वो मूरत बन कर चलता विश्व कल्यान पथ पर उसकी भावना बांटे करुणा उसकी भावना बांटे करुणा स्नेह शितलता उसकी शान इश्वर से जो प्रीत लगाएं बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान बन जाए वो फरिश्टों जैसी चाल है उसकी व्यवहार से वो व्यव्यदरपन स्नेह की खुश वो सबको देता उश्प जैसा उसका मन उसकी महीमा ये जग गाता कहलाता वो चरित्रवान इश्वर से जो प्रीत लगाएं बन जाए वो गुनवान इश्वर से जो प्रीत लगाएं बन जाए वो गुनवान उच विचार शुब कर्मों से जग में बनता सबसी महां इश्वर से जो प्रीत लगाएं बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान होग से जो प्रीत बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुन खीवजा मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये प्रभू मिलने की मस्त पवन है मेह का चमन है बेला है मंगल मिलने की मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये प्रभू मिलने की बादर की छाउं से तारों के गाउं से पार चला जाउं जग की हवाउं से छोड़ के पीछे नील गगन को ये खड़ी है प्रभू मिलने की मन पंची प्रभू मिलने की आ, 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 आ भूले के सारे जग का कर्शन तोड़ के छूठे देह का बंधन तोड़ के जूठे देह का वन्धन उड़ जा फ्रेम के पंख लगाकर दिल में लगन अब मिलने की मन पंछे मैं आजी आजी आजा है करदा पंटम उड़क दोड़ में घा उड़ङक सुख में आप हम खो जाए परम पिता से आनंद पाए परम पिता से आनंद पाए रभू मिलन के परम सुखों से करिया खिलती है दन मन की मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये तभू मिलने की मस्त पवन है मेह का चमन है बेला है मंगल मिलने की मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये प्रभू मिलने की मन पंची तू प्रभू मिलने की हाँ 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 आए हाँ चले फरिष्टे संगम युग के शिव से मिलन मनाने वरदानों से भरकर जोली जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के शिव से मिलन मनाने वरदानों से भरकर जोली जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के शिव से मिलन मनाने शिव तेंड मन के शेंदे की अ.. अधिकारी सजे गुणों से आज शिर्थे शक्ती के अधिकारी सजे गुणों से आज सुख बन साए हर प्राणी में दिलों पर करते राज सुख बन साए हर प्राणी में दिलों पर करते राज चले पहन के दिव्या गहने हर बल को हर शाने वरदारों से भर कर शोले जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगन युग के हा सकते पार्णी करते राणी अब बल पर करते राणी इंद्रिय सुख में जूमें हर दुख से हो दूर चलते जाए वो मर्ज को गुणों से हो भरबूर चलते जाए वो मर्ज को गुणों से हो भरबूर कमल समार बने इस जग में शिव के वो परवाने बरदारों से घर कर छोली जरजन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगाम युग के जाए लो खरिष्टे संगी आनल आनल आल और। पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखानी आए है शिव योग सिखानी आए है शिव पावन और योगी बनने का शुब संदे साल आए है शिव शुब संदे साल आए है शिव पर्म किता शिव पर्म धाम से योग सिखानी आए है शिव योग सिखानी आए है देह नहीं हो बिंडू सचेतन तुम अविनाशी आत्मा हो पर्म सत गुरू पर्म पिता में पर्म सत गुरू पर्म पिता में जानो मुझ पर्मात्मा को राज योग से जनम जनम के पाप मिटाने आए है शिव पाप मिटाने आए है शिव पाप मिटाने आए है योग सिखाने आए है शिव योग सिखाने आए है जीवन कमल समान बनाओ आत्माओं की जोती जगाओ पर्म पिता से योग लगाओ पर्म पिता से योग लगाओ मनवानी शुद कर्म बनाओ श्री लखनी श्री नारायन पद सुख करवर सालाए है पर्म पिता शिव पर्म दाम से योग सिखाने आए है शिव योग सिखाने आए है कर्मों की तुम गति को जानो चौरा सीखे चक्र पहचानो कर्मों की तुम गति को जानो चौरा सीखे चक्र पहचानो हम सो सो हम राज को जानो तुम खुद देव के सच ये मानो शिव बनाते कर्म के प्रामन देव बनाने आए है शिव देव बनाने आए है पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखाने आए है शिव योग सिखाने आए है पावन और योगी बनने का शुब संदे साल आए है शिव शुब संदे साल आए है कर्म पिता शिव कर्म धाम से योग सिखाने आए है शिव योग सिखाने आए है एक ही अर्मान है जिन्दगी हो खुशनुमा इस जगत के वास पे हम बने अब रहनुमा हम बने अब रहनुमा एक ही अर्मान है एक ही अर्मान है एक ही अर्मान है मन बनी मधुबन हमारा मेह के जग हे उपवन सारा कर दे पावन सबका जीवन जो बहे गंगा की धारा कर दे शीतल कपते और को बन के चेतन चंद्रमान किस जगत के वास पे हम बने अब रहनुमा हम बने अब रहनुमा प्यार भर करके है दैवे प्यास हर मन की बुझाए जोती जीवन की जगा कर ग्यान का दीपक जलाए देख करके कर्म अपने खुश हो प्रभु परमात्मान इस जगत के वास पे हम बने अब रहनुमा हम बने अब रहनुमा सासों के सरगम से गूजे गीत बस भगवान का घड़कनों से शात निकले खुशियों के वरदान का अब रहनुमा खुशियों के वरदान का निक चिंतन से बजल दे ये जमी और आसमा इस जगत के वास पे हम बने अब रहनुमा हम बने अब रहनुमा एक ही अर्मान है जिंदगी हो खुशनुमा इस जगत के वास पे हम बने अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जग मगाते रहे सामने आप हों साथ में आप हों आप से हम मिलन यू मनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हुई खुश हाल है जिन्दगानी हो गए है सफल अपने हर पर स्नेह सागर में ऐसे समाएं मिट गई मन की है सारी हल चल यू ही वर्दानों का हाथ सिर पर रहे हम दुआओं से दामन सजाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे यू ही जगमगाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे ग्यान की जोती जीवन में जागी खेल लगने लगा जग का प्यारा रचता प्यारा है रचना भी प्यारी बिश्व लगता है घर अपना सारा शक्तियों से युशिंगार करते रहो स्वर्ग धर्ती के आंगन बसाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे ये संगम में आकर के मिलना अपने नयनों में हमको समाना अपनी नजरों से निहाल करना अपने जैसा ही हमको बनाना सिलसिला ये मिलन का युचलता रहे भाग के गीत हम गुन गुनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे सामने आप हो साथ में आप हो सामने आप हो साथ में आप हो आप से हम मिलन युँ मनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे सामने आप बरसता रहे जाप बरसता रहे स्नेह प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर दिल मेरा लगा ही रहता हर पल तेरी ओर हर पल तेरी ओर स्नेह प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर बांधी है जीवन डोर प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर ननों के दरपन में बाबा तुझ को सदा ही देखो क्या से क्या बनाते हो हर पल यही मैं सोचूं मन आंगन में अब तो बाबा मन आंगन में अब तो बाबा खुशियों के नाचे मूर स्लेह प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर बांधी है जीवन डोर जीवन डोर जीवन डोर तुमने ही चमकाया बाबा तकदीर का ये सितारा नाज करूँ मैं भाग पे अपने पाके तेरा सहारा तेरी निगाहों में हमने देखी स्वर्नीम युग की बोर स्वर्नीम युग की बोर स्नेह प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर बांधी है जीवन डोर स्वर्नीम युग की बांधी है जीवन युग की बांधी है जीवन डोर तेरी एक नजर में हम तो जन्मा का सुख पाएं तेरी ही मही मा के बाबा गीत सदा हम गाएं पाके अनोखा प्यार तेरा हम हो गए भाव विभोर स्नेह प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर दिल मेरा अलगा ही रहता हर पल तेरी ओर हर पल तेरी ओर स्नेह प्यार की तुझ से बाबा बांधी है जीवन डोर बांधी है जीवन डोर बांधी है जीवन डोर बांधी है जीवन डोर ला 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 जब मैं दिल की नली शुरुआत हो एक बाबा तिरा बस तिरा साथ हो सामनी देखे तुझको ये पहली नजर आखो ही आखों में दिल की बात हो जब नई दिन की नई शुरुआत हो आखों में दिल की नई शुरुआत हो हसे ऐसे मन मंदिर में ये मूरत बसे अब तो दिन राठ तेरी सूरत हसे सूरत हसे देख लूजी भरके देख लूजी भर यही जजबात हो एक बाबा तेरा मस तेख लूजी भरके